हेलो हेलो हेलो, क्या मेरी आवाज सबको आ रही है? Hello hello, Himesh Jambhulkar, then Somnath Waghmode, Somnath Waghmode, Himesh Jambhulkar, okay Somnath, okay भाई बाकी लोग किधर है? अपने UNIT TEST का प्रिपरेशन करना है, UNIT TEST का प्रिपरेशन करना है, बाकी लोग किधर है? ओके शैलेश शेंडे, हेलो, भाग्यश्री जगताप, हाँ भाई दिख रहा है, दिख रहा है <laughs> दिख रहा है, अपने लोग दिख रहे हैं अभी। हाँ मोइन शेख, हेलो बेटा, हेलो। <laughs> रायन शिंदे, आर्यन शिंदे, सुषमा पवार, यस। हाँ शुरू करना है UNIT TEST का प्रिपरेशन पूरा कंप्लीट करना है आपको। हम्म, सारे जो है ना रिवीजन अभी बहुत कुछ तो बहुत बार पढ़ा चुके हैं हम, है ना, जैसे लाइव क्लास में जो ऐप पर चल रहा है तो ऐप पे बहुत सारी चीजें, एक चैप्टर जो है बहुत, अ, तीन चार पार्ट में पढ़ाया गया है। उसके बाद लाइव लेक्चर में चैप्टर की जो एक्सरसाइज है उसको पूरा पढ़ाया गया है। अब उसके बाद समरी लेक्चर भी हुआ यूट्यूब के ऊपर। समरी लेक्चर के बाद में एमसीक्यू का एक सीरीज, एक एमसीक्यू का पूरा सीरीज भी चला बाकी सभी सब्जेक्ट का। ओके दीप्ति मेश्राम, हेलो बेटा, हेलो। पहले तो मुझे ये बताओ जो भी कंटेंट ऐप पर जा रहा है उसके बाद में वाईटी पे जो भी आपको मिल रहा है वो कैसा लग रहा है आपको कंटेंट, जरा बता दीजिए एक बार। और जो भी उसके अंदर आप चाहते हो कोई सजेशन अगर आप चाहते हो तो वो बता दीजिए, ताकि उसका है ना वैसा सजेशन जो भी आप बोलोगे वैसा हम लेके आएँगे आपके लिए। दीप्ति मेश्राम, ठीक है ना, हेलो बेटा, हेलो। बाकी सब लोगों को आपने बताया नहीं क्या आपके दोस्तों को, उनको भी थोड़ा बता दीजिएगा। UNIT TEST का पूरा प्रिपरेशन ले लेंगे हम। सोमनाथ वाघमोड़े, ओके रिजल्ट आ गया क्या? भाग्यश्री बायोलॉजी टॉपर, रिजल्ट कुछ ऐसा कोई सेपरेट तो टेस्ट हुआ नहीं भाई। हाँ Sheregar, you are excellent, you are excellent. पहले ही मुझे ये बताइए जो भी, हेलो बेटा हेलो, जो कंटेंट आपको यूट्यूब के ऊपर मिल रहा है, हाँ सुजल, यस बेटा हेलो, जो कंटेंट आपको यूट्यूब के ऊपर मिल रहा है उसके बाद में जो भी चीजें आपको बाकी मिल रही है, तो मुझे जरा ये बताइए कि उसमें कुछ आपको चाहिए क्या नया कुछ कंटेंट? जो देखो न्यूमेरिकल्स वगैरह सब कुछ पढ़ाए गए, एमसीक्यू आपके लिए गए। हाँ आज एमसीक्यू देखिए, एमसीक्यू भी कुछ ऐसे मैंने फिल इन द ब्लैंक वगैरह वो डाला हुआ है, आपकी रिवीजन के होनी चाहिए वो डायरेक्शन में हम सोचेंगे, राइट, उसके बारे में सोचना है।
हाँ हाँ, हम्म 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 हम्म, चलो शुरुआत करते हैं। क्लियर है ना? और बिल्कुल आपको जो आपके मन में आपको कोई ऐसा है, कोई आपके दिमाग में चल रहा है कि यार ऐसा चाहिए वैसा चाहिए, तो आप मुझे बता सकते हो। एकदम आप क्लियरली बताओ कोई चीज, हम वैसी चीज आपके लिए लेके आएंगे, कोई सब प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है ना? जैसा आप चाहते हो। <laughs> बस आप सिखाओ, बिल्कुल सिखाएंगे आपको। और स्ट्रैटेजी की वीडियो भी मैंने डाले हुए हैं, वो कैसा लगा आपको वीडियो जरा बताइए मुझे। स्ट्रैटेजी के वीडियो, बहुत सारे स्ट्रैटेजी के वीडियो भी अपलोड किए गए हैं, कल भी एक अपलोड हुआ था, शायद देखा होगा आपने। कितने लोगों ने कल कल का वीडियो देखा? कल का, हाँ, पोल, पोल आज देखिए, पोल ठीक है, हम पोल भी करवा देते हैं, पोल भी बना लेते हैं, मैं बता देता हूँ। हाँ लकी, हाँ मेरी बात, हाँ बोलो बेटा लकी, क्या बोलना चाहते हो? हाँ सुजल ने देखा हुआ है, ओके भाग्यश्री देखा है आपने, चलो thank you thank you. ठीक है ना। आप काही मराठी किंवा इथं काही प्रॉब्लेम असला तुम्हाला मराठी किंवा हिंदीमध्ये तो पण तुम्ही सांगू शकता। अवंतिका मैम पण आलेले आहेत। हाँ चलो, आ, हमारे साजिद सर भी है इधर। और सर पोल अगर लगा लगा दीजिए पोल, हाँ पोल एक्टिवेट किया है ना, ओके ठीक है, वो भी कर देते हैं। ओके निशिका शेरेगर, निशिका शेरेगर, ओके बेटा,
अंदर आने नहीं दूंगा मैं अब।
हाँ हाँ Nishika Sheregar, Sujal best strategy video है। Sushma Pawar, okay, black screen, एक मिनट एक मिनट, थोड़ा सा रुक जाइए, पोल भी लगा देते हैं आपके लिए। वॉइस आता वॉइस भी चल रहा है ना, थोड़ा पोल लगा देते हैं। हाँ पोल का मतलब कैसा होता है कि अगर हम यहाँ पे कोई क्वेश्चन आपको पूछ रहे हैं तो उस क्वेश्चन का आंसर आप देख सकते हो चैट बॉक्स में, आप जो भी टाइप करते हो ए बी सी डी, तो वो यहाँ पे काउंट किया जाता है और कौन किसने सबसे फर्स्ट आंसर दिया है वो भी चीज हमको यहाँ पे दिखती है, मेंशन होता है। और देखिए मैं ये बहुत, ये आपसे मैं डिमांड करूं कि मैं तुमको ये आदेश दूं, मैं तुमको ऑर्डर दूं, ये मेरा बड़ा कंफ्यूजन है, लेकिन मुझे बोलना ही पड़ेगा। देखिए UNIT TEST में आपने बोला है ग्रेविटेशन, ऐप पर जो चल रहा था मयूर सर ने पूछा था, तब क्या हुआ था, हमने पूछा था ग्रेविटेशन और इफेक्ट्स ऑफ इलेक्ट्रिक करंट, ये दोनों चैप्टर आपके आने वाले हैं, राइट, तुम्हारे UNIT TEST में, सही बात है ना। ग्रेविटेशन और इफेक्ट्स ऑफ इलेक्ट्रिक करंट पहले दो चैप्टर physics के वो आने वाले थे, और आपका बहुत बार वो चैप्टर पढ़ा के हो चुका है, न्यूमेरिकल भी हो चुके हैं। और मैं आपसे बोलना चाहता हूं कि भाई बिल्कुल किसी को कम मार्क्स नहीं मिलने चाहिए, क्योंकि तुम्हारे इंटरनल मार्क्स जो होते हैं UNIT TEST के ऊपर डिपेंड होते हैं, स्कूल से वो जाते हैं मार्क्स। तो मैं चाहता हूं आपको स्कूल में अच्छे मार्क्स मिले, स्कूल में आपको अच्छे मार्क्स मिले। मयूर समजलं का तुला मी काय म्हणतोय? तर मयूरकडे लकी और तुम्हारे यार तुम ओरिजिनल नाम लिखा करो यार, ऐसा मत किया करो तुम, ठीक है ना, क्योंकि हमको भी बहुत अच्छा लगता है कि हाँ हमारा जो स्टूडेंट है रवि Kapekar, Ravi Kapekar sir title class 12 का है, title class 12, title class 12 का कहाँ भी दिख रहा है आपको? कोई नहीं है, 10 का ही है भाई, ग्रेविटेशन 10th में ही है आपको। ओके हाँ, ओके टेस्टिंग भी हो चुका है। तो हाँ, ब्लैक एडिट्स, मयूर उकरडे, सुषमा पवार, ओके सुजल। हाँ तो मैं ये आपसे हक से ये डिमांड करता हूँ, ऑर्डर भी देता हूँ तुमको, ये तुमको जो समझना है समझो, सबके मार्क्स आउट ऑफ आने चाहिए साइंस 1 में जो भी हम पढ़ा रहे हैं। साइंस 1 में फिजिक्स और केमिस्ट्री का पार्ट है, फिजिक्स में एक भी अगर तुम्हारा मार्क्स कट गया ना तो मैं, और सब लोग अपने मम्मी को और पापा को तैयार रखो आज, क्योंकि मैं क्लास के बाद में सबसे बात करने वाला हूँ। सब अपने मम्मी पापा को बोलेंगे क्लास होने के बाद में सर से बात करनी है ऑनलाइन आकर के, और मैं उनसे कुछ क्वेश्चन पूछने वाला हूँ, उनको कुछ बताने वाला हूँ, क्योंकि आपको अच्छे मार्क्स मिलने चाहिए पेपर में, ना मेरा बहुत दिमाग खराब हो जाएगा भाई, तुम समझ लो, क्योंकि इतनी बार तुमको पढ़ा चुके हैं, इतनी बार सब कुछ पढ़ा चुके, डीपीपी, उसके बाद में चैप्टर, समरी, एमसीक्यूज, सारी चीजें, और चैप्टर के पीछे एक्सरसाइज पूरी तरह से आपको पढ़ाई गई है। हाँ शुभम, मेरा आज ही साइंस 1 का पेपर हो गया। हाँ ठीक है यार, अब सबका मैनेज नहीं कर सकते, ठीक है ना, अभी इस वीक में सबकी हो जाएँगे, ठीक है ना, ये या फिर अगले वीक में। हाँ 9 के लिए भी आएगी सीरीज, टेंशन मत लीजिए आप, पहले 10 का उसके बाद में 9 का भी आएगा। UNIT TEST हाँ बिल्कुल एक मार्क्स भी नहीं कम पड़ना चाहिए। अगर बी, अगर, अ, कितना है, 30 मार्क्स का है पेपर तुम्हारा, अच्छा मैंने देखा है कि 30 मार्क्स का पेपर आएगा और उसमें 15 अगर मार्क्स का फिजिक्स आने वाला है, तो मेरे को अगर ऐसा पता चला, मेरे को ऐसा पता चला कि भाई तुमको 15 में से 15 मार्क्स नहीं मिले, मैं बहुत, मैं नाम लेके बहुत यहाँ पे बेइज्जती करने वाला हूँ तुम्हारी, तुम ये बात ध्यान में रखना, ठीक है ना। तुमको भूषण सर याद रहेंगे फिर हमेशा के लिए, तो ठीक है ना, भले मैं कितना भी बुरा हो जाऊँ लेकिन मुझे तुम्हारे मार्क्स अच्छे चाहिए। समझ में आ रहा है सबको? हाँ के आर ट्यूटोरियल, उसके बाद में सु-, हाँ सुजल 100% आएँगे, ब्लैक अनीता पवार, सुजल, अनिल चौहान, लकी, है ना, बिल्कुल ही आने चाहिए, मैं आपसे, आपसे मांग सकता हूँ ये चीज, समझ में आ रहा है। और पप्पा को मम्मी को बता के रखो, चा-, क्लास के बाद में मैं उनसे बात करने वाला हूँ, मैं सबसे बात करने वाला हूँ क्लास पे, क्लास होने के बाद अपना लाइव जो है वो चलने के बाद में मैं सबसे बात करने वाला हूँ, ठीक है। शुरुआत करते हैं, कितने लोग आ गए अपने, आ गए क्या? 25 वॉचिंग, ओके। अनीता पवार सर मेरा मार्क्स भी आए, ओके हाँ ठीक है ना, तो मार्क्स आ गए तो पढ़ाना तो सब कुछ हो चुका था ना, रिवीजन, अब ये तो रिवीजन है, ठीक है ना। आ, अनिल काय, अनीता पवार तुला किती मिळाले मार्क्स, मग पूर्ण आउट मिळाले की नाही मिळाले? श्रेयांश प्रधान, क्या भाई श्रेयांश बहुत हंस रहा है तू? क्लियर कंसेप्ट सर, जल्दी स्टार्ट करो। हाँ ओके ठीक है ना, स्टार्ट करते हैं। मेरे को मार्क्स पूछना, जिनका पेपर हो गया जरा मार्क्स मुझे बताओ कि कितने मार्क्स मिले तुमको।
मार्क्स अगर तुमको अच्छे नहीं मिले तो ध्यान देना तुम, मैं मुझसे बुरा कोई होगा नहीं फिर, ठीक है ना। और लास्ट टाइम एक बार घर पे बता दो कि सर ने बोला है क्लास होने के बाद में सर सब, सब पेरेंट्स से बात करने वाले, घर पे एक बार बोल दो, बोल दो। नाइन का वीडियो कब, नाइन की वीडियो मेरा, मेरा, मेरा हर मंडे को वीडियो आता है, मेरा जो वीडियो आता है वो हर मंडे को आता है। श्रेयांश प्रधान, अनिल चौहान सर आ, कितनी देर तक चलेगा? अरे यार तुम ऐसा मत बोला करो, ठीक है ना। तुम अगर मिलते हो ना पहले तो बहुत सारे लाइव सेशन बहुत कम होते हैं वैसे भी, ठीक है ना, इसको हम बढ़ाना चाहते हो और तुम बोलते हो कि ऐसा मत बोलो कि तुम कब खत्म होगा, ऐसा मत बोला करो, तुम तो घर पे हो ना बैठे हुए, ऐसा मत बोला करो बिल्कुल। हाँ नहीं पावर फोर्टी आउट ऑफ फोर्टी, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। शुभम को ट्वेंटी आउट ऑफ ट्वेंटी मिल गया, बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया। ऐसे ही मार्क्स तुम्हारे मिलने चाहिए, ठीक है ना। और हम ये चाहते हैं भाई, ठीक है ना, हम तुम्हारे फैन हैं, राइट, हम तुम लोगों के फैन हैं। और मैं चाहता हूँ बड़े बड़े कॉलेज में, बड़े बड़े जगह पे आपको एंटर, ठीक है ना, आपको एंट्री मिले बड़े बड़े जगह पे, ऐसे एकदम जो फेमस है रिनोन कॉलेज है वहां पे आपका एडमिशन हो। जिस दिन आपका एडमिशन होगा भाई हम वहां पे खड़े रहेंगे आपका ऑटोग्राफ लेने के लिए। तो मैं खुद आप लोगों का फैन हूं। और इतने ऐप के ऊपर जो बच्चे हैं इतने बढ़िया सवाल पूछते हैं बच्चे, इतना बढ़िया सर, बट मार्क्स इतने जल्दी कैसे बताइए उनको? अरे बता दिए होंगे ना अभी, जैसे पेपर हुआ तो बता दिए होंगे, मतलब एक ऐसी कोई शीट नहीं बनी होगी लेकिन मार्क्स बता दिए हो। हाँ तो ठीक है ना, हम आप लोगों के बहुत बड़े फैन हैं। और मैंने देखा ऐप के ऊपर जो वीडियो जा रहा है बच्चे इतने अच्छे क्वेश्चन पूछते हैं, मेरे को बहुत मजा आ गया वो क्वेश्चन देख के, और मैं उनके आंसर भी दे रहा हूँ खुद, मैं उनके आंसर, सभी हमारे फैकल्टीज खुद खुद ही उसका आंसर दे रहे हैं। हाँ, my science one test is on twenty two August, तो बहुत बढ़िया है ना, ट्वेंटी टू अगस्त को है तो आपका प्रिविजन हो जाएगा। बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन पूछते हैं बच्चे ऐप के ऊपर, मेरे को बहुत मजा आता है। तो ऐसा ही आप आ, करते रहो, ऐसे सवाल पूछते रहो। यूट्यूब के ऊपर जो भी कंटेंट आता है उसके ऊपर आप सवाल पूछ सकते हो, टेलीग्राम के ऊपर, इंस्टाग्राम के ऊपर तुम ज्वाइन हो सकते हो, ठीक है ना। हमको पीडब्ल्यू से, मुझसे है ना, भूषण उज्जैनकर, जो भी हमारे फैकल्टी है सबसे तुम ज्वाइन हो सकते हो। आपको जो भी अगर कनेक्ट अगर आपको चाहिए, कुछ कोई नया कंटेंट आपको चाहिए तो आप उसके ऊपर भी हम आपको प्रोवाइड कर सकते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं, चलिए शुरुआत करते हैं। तो पहले ग्रेविटेशन का पार्ट थोड़ा थोड़ा रिवीजन, चलो फिल इन द ब्लैंक्स करना है आपको, यहाँ पे फटाफट फटाफट बताना है, ठीक है ना, फटाफट आपको बताना है भैया कि देखो मास, मास क्या होता है, क्या होता है मास आपका? मास आपका होता है मेजर ऑफ इनर्शिया होता है। मास आपका क्या होता है? मेजर ऑफ इनर्शिया होता है। तो जरा मुझे बताइए, test in school start from fifth of September, okay. चलिए मास मेजर ऑफ इनर्शिया होता है, मुझे यूनिट बताओ ये मास का, मास का यूनिट बताओ मुझे जरा फटाफट। सब लोग कमेंट करके बताएंगे, सब लोग कमेंट करके एक एक बताओ। पहले वाले कौन सा, पहले वाले का बताइए सब लोग। रवि कापेकर, मयूर उकरडे, फटाफट बताओ, फटाफट सब लोग कमेंट करो फटाफट, जल्दी जल्दी बताओ, बहुत सारा पार्ट कंप्लीट करना है।
ठीक है ना। फटाफट रिवीजन करनी है आपको, फटाफट आंसर देना। पहले वाले का कितना आएगा? भाग्यश्री, सोमनाथ, देन आर्यन शिंदे, हाँ ब्लैक एडिट्स, एक एक बताओ, सब कुछ नहीं, एक एक बताओ धीरे धीरे, क्योंकि बहुत सारा पार्ट आने वाला है अभी आगे आगे, नहीं तो गोंधळ पूर्ण गोंधळ नाही करायचं, एक एक सांगायचं आहे। ओके अनिल चौहान, ओके ठीक है बेटा, पहला हो गया, सबको आंसर आ रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं। ये थोड़ा सा घुमा फिरा के आ सकता है। यहाँ पे मास बोला तो मैंने आपको क्या पूछ लिया, मैंने आपको बोला कि यूनिट क्या है, यहाँ पे बोला किलोग्राम, तो ऐसा भी आ सकता है कि मास का यूनिट दिया होगा और मास क्या होता है ये पूछा जाएगा आपको, तो आप क्या बोलेंगे, आप बोलेंगे मेजर ऑफ इनर्शिया होता है, ऐसा भी हो सकता है, ठीक है ना। ऐसा भी हो सकता है कि आपको ऐसा बोला जाएगा कि मास का यूनिट अगर किलोग्राम होता है तो वो मास, मास को क्या बोला जाता है, मास को क्या बोला जाता है, तो आपको बताना है कि मेजर ऑफ इनर्शिया होता है वो, राइट। ओके चलो दूसरा वाला बताओ सब लोग कमेंट करके। वेट क्या होता है? वेट होता है जीरो एट द सेंटर, क्योंकि ग्रेविटी की value at the centre zero होती है तो वहां पे वेट भी जीरो हो जाएगा, क्योंकि वेट का फॉर्मूला, चलो बताओ फटाफट, दूसरे वाले का आंसर बताओ टाइप करके फटाफट, वेट का यूनिट क्या आएगा, सब लोग बताइए टाइप करके, सब लोग एक एक बताओ, ऐसा गड़बड़ मत करो, एक एक बताओ, एक एक चलने दो, ठीक है ना, थोड़ा रिवाइज होने दो उसको। मयूर, हाँ Mayur black edits, black edits भाई तेरा नाम लिखना, तू असं असं कशाला करतो, ब्लॅक एडिट्स तुझं नाव पाहिजे मला, मला माहिती तुझं पाहिजे नाव, राईट, नाव लिहून पाठव। अ, अहिल्या घुले रे Mayur, then black edits, black edits तुझं नाव सांगतो मी, आता चॅप्टर घेतच नाही पुढे, तेरा नाम बता भाई, तू तो हमेशा आता लेकिन नाम नहीं बताता, ये गलत बात है। ओके भाग्यश्री, सुषमा पवार, देन अहिल्या घुले, ओके ठीक है। दूसरे वाले का जो यूनिट होगा वो न्यूटन होगा, बहुत सही बात है, और जो वेट होगा वो zero at the centre of the earth, earth के सेंटर पे, अर्थ सेंटर ऑफ मास जो है, अर्थ के सेंटर ऑफ मास पे उसकी वैल्यू जीरो हो जाएगी, क्योंकि वहां पे जी की वैल्यू जो है जीरो है। हाँ तेजस, वो यार वो तेरा आईडी बदल दे तू, ब्लैक एडिट तेरा वो नाम बदलते, वो आईडी बदलते वहां पे तेजस लिख तू, ठीक है ना। हाँ ऐसे कुछ भी नाम मत लिखा करो। Remix gamer, mass same in the universe. चलो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी बताओ, depends on height, depends on इसका यूनिट बताओ सब लोग फटाफट, बराबर बताना, यहाँ पे गलती नहीं करनी है, यहाँ पे गलती करते हैं बहुत सारे लोग, फटाफट बताओ स्मॉल जी की वैल्यू क्या होती है, स्मॉल जी का यूनिट क्या होता है, जरा जल्दी बताओ फटाफट, जल्दी बताना है यूनिट क्या है। हाँ कुछ भी लिखते हो बराबर लिखो, स्लैश दिया ही नहीं, डिवाइड किया ही नहीं, अनीता पवार है ना, स्लैश दिया ही नहीं, डिवाइड किया ही नहीं, गलत हो जाएगा ना फिर एग्जाम में वो, है ना। फास्ट बताना है आंसर, लेकिन गलत भी नहीं बताना है। हाँ मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, बाकी लोग, बाकी लोगों को पता ही नहीं शायद, कुछ भी लिखते हैं। तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का यूनिट क्या है, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर आएगा, बहुत बढ़िया। ओके इसमें बहुत सारे चेंजेस करके तुमको बताता हूं मैं अभी। ओके तो थोड़ा ध्यान दीजिए, ठीक है ना। तो इसका डिपेंड्स ऑन हाई हो गया, अब लास्ट वाला आएगा इधर। हाँ चलो Aryan Shinde metre per second square, बहुत बढ़िया बेटा। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं ग्रेविटेशनल कांस्टेंट कैपिटल जी की वैल्यू, कैपिटल जी का यूनिट बताओ। अब यहाँ पे गड़बड़ होगी, यहाँ पे गड़बड़ होगी अभी, है ना। कैपिटल जी की वैल्यू यूनिट बताओ कैपिटल जी का। अर्जुन सर आ गए? अरे अर्जुन सर, अर्जुन सर, अरे हमारे अर्जुन सर बताए क्या बायोलॉजी केमिस्ट्री physics सबको, सबका पेपर दे सकते हैं सर। हर ज-, हर जो पेपर आता है ना तो मैं, अपने हमारे अर्जुन सर जो होते हैं वो पूरा पेपर सॉल्व करते हैं, बायोलॉजी का भी, फिजिक्स का भी, केमिस्ट्री का भी, मैथ्स का भी। वो सर का इंटरेस्ट एक अलग लेवल पे इंटरेस्ट है सर का, आ, सभी चीजों में। तो अर्जुन सर का बहुत बहुत स्वागत है लाइव सेशन में। तो ग्रेविटेशनल कांस्टेंट जी की वैल्यू, हाँ थोड़ा सा यहाँ पे कनिका पुरोहित, सबको प-, सबको आना चाहिए इसका आंसर, है ना। और कुछ स्मॉल एन, अरे स्मॉल एन मतलब क्या, न्यूट्रॉन थोड़ी है वो। ओके, थोड़ा सा कुछ लैग आ रहा है शायद, देख लीजिए। हाँ कुछ लोग है ना स्मॉल, आवाज साउंड, साउंड तो जा रही है सही तरीके। हाँ कुछ लोग है ना स्मॉल एन वहां पे लिख रहे हैं, स्मॉल, स्मॉल एन मतलब न्यूट्रॉन थोड़ी है वही, वो न्यूट्रॉन नहीं है वहां पे, स्मॉल एन मत लिखो उसको, कैपिटल एन लिखो, ठीक है ना। देखिए इसको जरा, इसको समझते हैं, इसको समझते हैं क्या है अपना ग्रेविटेशनल फोर्स का फॉर्मूला क्या है, capital G M one M two by R square हो गया अपना। तो यहाँ पे कैपिटल जी की वैल्यू देखो तुम जरा, कैपिटल जी की वैल्यू देखो, कैपिटल जी की वैल्यू क्या आएगी, F R square M one into M two, M one into M two आएगा, सही बात है। तो यहाँ पे देखो फोर्स का यूनिट न्यूटन, आर मतलब डिस्टेंस, डिस्टेंस मतलब मीटर, मीटर का square, M one into M two मतलब किलोग्राम का स्क्वायर आएगा, ठीक है ना। तो ऐसा आंसर आपका आना चाहिए, newton metre square upon KG square. Okay, सबका आंसर ये आना चाहिए। चलो इतना हो गया, आगे बढ़ते हैं। तो यहां पे आपका मीटर पर सेकंड स्क्वायर और यहां पे आएगा था newton metre square upon KG square. Answer आ चुका है। ये पूरा पहला जो क्वेश्चन था आपने बता दिया। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़े, चलो आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन ले क्या। हाँ मेरी आवाज आ रही है ना आपको?
एक मिनट के लिए बफर।
हाँ ठीक है, थोड़ा क्या हो रहा है, बफर हो रहा है, वन मिनट, थोड़ा सा वन मिनट का गैप अपने सेशन में, ठीक है ना, जो मैं, मैं बात कर रहा हूँ तो उसमें आ सकता है थोड़ा सा उसका, उसको टेक्निक आंसर फटाफट आना चाहिए एकदम, ऐसा बिल्कुल भी टाइम पास नहीं करना है, बिल्कुल भी वहां पे टाइम मैं तुमको दूंगा नहीं, आपको डायरेक्ट फटाफट आंसर देने हैं सभी क्वेश्चन के। थोड़ा सा ये साउंड जाता आएगा, बारिश शुरू हो गई है।
ओके ओके, स्टार्ट हो गया शायद बहुत सही तरीके से। और इसके बाद जो मैं आपको क्वेश्चन पूछने वाला हूँ, इसके बाद मैं आपको क्वेश्चन पूछने वाला हूँ वो थोड़े से डिफिकल्ट होने वाले हैं, तो आप तैयार हो जाइए। अब मुझे बताइए क्या सही से आवाज आ रही है? नेक्स्ट क्वेश्चन हम स्टार्ट करें। सोमनाथ वाघमोड़े, तेजस, सही से आवाज आ रही है सब? मुझे थोड़ा सा थंब बता दीजिए ताकि मैं नेक्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट कर सकूं। तभी सभी लोग थंब बता दीजिए। आज के सेशन में बहुत मजा आपको आएगा। यार ये गड़बड़ क्यों हो रही है, ये ऐसा नहीं होना चाहिए। श्रेयांश प्रधान, ओके, कनिका पुरोहित, बाकी सब लोग फटाफट थंब बताओ, इतना लेट मत करो, फटाफट जब बताइए, मैं आपको आगे लेके जाता हूँ। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे आपको मैं लेके जाता हूँ, फटाफट आपको आंसर बताने पूरे ग्रेविटेशन का, और दूसरा पार्ट जो है वो भी आपको बताना है, ठीक है ना। सोमनाथ, आर्यन, भाग्यश्री, मयूर, तेजस, प्रशांत, सुजल, ओके ठीक है, शुरुआत करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। रेडी सब लोग? अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर। अगला क्वेश्चन जो है थोड़ा सा आपको फिल इन द ब्लैंक यहाँ पे भरने हैं। फिल इन द ब्लैंक यहाँ पे आप इसको देख के डरना नहीं है, बहुत सारे पॉइंट मैंने लिखे हैं ताकि आप जो भी है मतलब आपको जो दिमाग में आए एग्जाम के टाइम पे आप उसको लिख सको। पहला पॉइंट देखो, mass is amount of matter contain in a body. कितना मैटर बॉडी के अंदर होता है, दैट वी कॉल्ड, है ना, that we called mass, amount of matter enclose in a body, contain in a body, इसको बोला जाएगा मास। तो देखिए वेट क्या है, वेट इज द ब्लैंक, यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक भरनी है आपको। Weight is the blank exerted on a body due to the gravitational pull of another body such as the earth, the sun and the moon. तो ब्लैंक में क्या भरना है ये लिख के बताइए मुझे, ब्लैंक में फटाफट बताइए कि यहाँ पे ब्लैंक में क्या लिखना है। ओके सही बात है ना, सोच के बताओ, सोच के बताओ, ऐसा मत बताओ एकदम से गड़बड़ी से। प्रशांत, हाँ सोच के बताना है। अनीता पवार, अहिल्या घुले, तेजस, मयूर, मनीषा पासवान, सही से बताओ, हाँ, ठीक है, सब लोग बता रहे हैं, सही है ना, सही है, सही है। मैं क्या बोल रहा हूँ, अनीता पवार, यस सही है। तो वेट क्या होता है, फोर्स होता है, जो फोर्स बॉडी के ऊपर एक्ट होता है बिकॉज ऑफ द प्लेनेट और द प्लेनेट और द सन और द मून और एनी सेलेस्टियल बॉडी। तो सेलेस्टियल बॉडी की वजह से जो बॉडी के ऊपर जो फोर्स एक्ट होता है दैट वी कॉल्ड वेट, है ना। वेट कोई ऐसा बहुत सेपरेट चीज नहीं है, weight is the force acting on a body due to the celestial bodies like earth, sun and moon. चलो ये हो गया। दूसरा वाला पॉइंट देखो, mass is an blank property of a body and weight is an blank property of a body. ये बताओ भाई, ये जिसने बताया ना, मैं, मैं तो उसका फैन हो जाऊंगा फिर। ये बताओ कि mass is an blank property, weight is an blank property. कौन सी प्रॉपर्टी होती है मास, कौन सी प्रॉपर्टी होती है बताओ। How we calculate mass of the object.
मास को बताएंगे ना, ये अभी इसमें पॉइंट आएगा, मास को कैसे हम कैलकुलेट करते हैं, बीम बैलेंस का यूज करके मास को कैलकुलेट करते हैं हम। ओके, बीम बैलेंस का यूज करके हम मास को कैलकुलेट करते हैं, ठीक है ना। जो आप खुद का जो वेट करते हो, एक्चुअली वो वेट भी नहीं होता, वो मास होता है। आप उसको बोलते हैं मेरा वजन, एक्चुअली वो वजन नहीं है, उसको अगर मराठी में बोला जाए त्याला आपण वस्तुमान म्हणतो, वस्तुमान। मग तुम्ही म्हणता माझं वजन साठ किलोग्राम आहे, सत्तर किलोग्राम आहे, ऍक्च्युली ते काय असतं, वस्तुमान म्हणजे मास असतं ते। त्याला तुम्ही जेव्हा जीनी मल्टीप्लाय करता तेव्हा ते वेट बनतं। ओके, यहाँ पे क्या आएगा, mass is an blank property and weight is an blank property. जो इसका सही आंसर बताएगा भाई मैं तो उसका फैन हो जाऊंगा। बताओ इसका सही आंसर आप में से कौन बता पाएगा? कनिका पुरोहित, सुषमा पवार, वैशाली इंगड़े। इंटरनल थोड़ा सा वैशाली इंगड़े का थोड़ा सा पास में आ चुका है, इसके, इसके जैसा ही है, इसलिए मैंने दोनों हटा दिए वहां पे, ठीक है ना। Never be zero, Sushma Pawar scalar quantity, Manisha Paswan matter, Anita Pawar. ये एक यार कोई एक पर्सन मेरे को बता दो, तुम 27 लोग हो, मुझे एक कोई पर्सन इसका सही आंसर बताओ। Mass is an blank property and weight is an blank property, बताओ। ठीक है, मैं आपको एक बताता हूं, आप दूस-, आपको दूसरा बताना है, ठीक है। सस्पेंस मैं तोड़ता हूं अभी इसका। देखिए मास क्या होता है, मास ये इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी होती है, इंट्रिंसिक प्रॉप-, इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी ना, इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी होती है मास, इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी होती है मास, समझ में आया आपको? इंट्रिंसिक, इंटरनल, ठीक है ना। ये बाहर की चीजों से, मास का बाहर की चीजों से कोई ये नहीं है, रिलेशन नहीं है, समझ में आ रहा है? मास का बाहर की चीजों से कोई मतलब नहीं है, मास इंटरनल प्रॉपर्टी है बॉडी की, खुद की प्रॉपर्टी इंटरनल है ना, इंट्रिंसिक बोला जाता है। आपने वैशाली को मैंने बोला था, वैशाली इंगले ने अभी जो आंसर बताया तो मैंने बोला, ब-, बताया था यहाँ पे कि जो इंटरनल जो आप बोल रहे हो तो वहां पे आप क्लोज जा चुके हो, ठीक है ना। अब श्रेयांश प्रधान, तो ये हाँ सुजल ने अभी बताया एक्सट्रिंसिक प्रॉपर्टी, एक्सट्रिंसिक ये जो है वो बाहर की चीजों के ऊपर डिपेंड करता है, तो ये एक्सट्रिंसिक प्रॉपर्टी हो चुकी है। मुझे बताओ कलर कौन सा यूज करूं मैं यहाँ पे जो आपको प्रॉपरली दिखे, कलर बताओ मुझे। ग्रीन कलर दिख रहा है क्या? ये होता है इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी, ये होता है एक्सट्रिंसिक प्रॉपर्टी, समझ में आ रहा है? कलर आपको दिख रहा है क्या? ये, ये कलर आपको दिख रहा है क्या? ये जो ग्रीन कलर मैंने आपको दिखा, ये दिख रहा है आपको? नहीं, स्क्रीनशॉट ले लो। Extrinsic property, intrinsic property, extrinsic property दोनों आपको लिखने हैं सर। हाँ सॉल्व एग्जाम्पल, ठीक है। अब देखो जो अब बच्चे ऐप पर है तो मैंने पूरा का पूरा जो चैप्टर के बीच की एक्सरसाइज पूरी की पूरी उनको समझाई है, पूरा का पूरा मैंने उसको सॉल्व करके दिया है। यहाँ पे जितना पॉसिबल होगा बेटा मैं आपको उतने बताने वाला हूँ। कुछ मैंने क्वेश्चन उठाए हैं और ये भी उसमें से ही एक है, अपने बुक में से ही है बेटा, ठीक है, जिसका भी क्वेश्चन है। ओके, तो इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी हो गई, एक्सट्रिंसिक प्रॉपर्टी हो गई, ठीक है, समझ में आया वैशाली इंगड़े? ओके, हाँ ग्रीन है ना, ग्रीन थोड़ा नहीं दिखता है ना, कलर बताओ यार तुम, ये थोड़ा सा ना मुझे लगता है कि आपको दिखता है कि नहीं दिखता है, दिख रहा है सबको कि मैं पिंक कलर यूज करूं आप? ओके, अहिल्या घुले आपको समझ में आ गया, चलो ओके, एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी। अब देखो third point, mass is the mass is the measure of inertia. इसके पहले भी अभी हुआ है, मास क्या है, मेजर ऑफ इनर्शिया होता है। ऑरेंज और लाइट ब्लू नहीं ना भाई, लाइट ब्लू तो ये बैकग्राउंड में ब्लू है ना, कैसे दिखेगा वो? ओके हाँ, पिंक ही यूज करते हैं तो थोड़ी देर के लिए। अब देखो यहाँ पे mass is the measure of inertia, inertia का मेजरमेंट है मास। अभी हमने पढ़ा कितना ज्यादा मास होगा उतना ज्यादा इनर्शिया होता है, ये बात आपको पता है। अब ये हो गया। अब weight is the measure of, बताओ, ठीक है ना, mass is the measure of inertia और वेट क्या है, weight is the measure of gravitational pull, gravitational pull, जो measure of gravitational pull, gravitational pull, जो भी ग्रेविटी इसके ऊपर एक्ट हो रही है उसका जो मेजरमेंट है वो आपको वेट बताएगा, right. Gravitational force, force acting on it, right, force acting on it due to the planet, तो हम उसने हमने उसको बोला ग्रेविटेशनल पुल, उसको बोल दिया हमने, राइट। हाँ राइट, आपका, आप सही जा रहे हो, वैसे आप सही, आपकी जो सोच है सही जा रहे हो, सोमनाथ वाघमोड़े सही आप सोच रहे हो, बराबर आप सोच रहे हो, ठीक है ना। Force applied on a body due to the earth, या फिर उसको ग्रेविटेशनल पुल अगर बोला तो एकदम सिंप्लीफाइड हो जाता है वो। ओके ठीक है, कोई बात नहीं। फोर्थ पॉइंट देखो, the mass of the body remains blank everywhere in the universe. चलो ये बताओ, ये बताओ क्या रहेगा यहाँ पे, वर्ड बताओ, वर्ड बताना है यहाँ पे, यहाँ पे वर्ड बताओ, वर्ड बताओ यहाँ पे कौन सा लेना है बताओ जरा। सेम, सेम और दूसरा एक वर्ड बताओ, सेम से रिलेटेड एक वर्ड बताओ, सेम मतलब एकदम ही सिंपल वर्ड हो गया, थोड़ा सा फिजिक्स वाला वर्ड बताओ भाई। हाँ भाग्यश्री जगताप, बहुत बढ़िया, भाग्यश्री जगताप, ये लड़की बहुत होशियार है, ये अच्छे मार्क्स लाएगी। और यार वो ऐप वाली किधर है अपने, वो नहीं आए क्या सब? Anita Pawar, very good very good, बहुत बढ़िया। मनीषा पासवान, तेजस, सुषमा पवार, तेजस, then Somnath Waghmode, okay बेटा बहुत बढ़िया है ना। यहाँ पे सेम लिखने के बजाय आप कांस्टेंट लिखो, थोड़ा मजा आएगा आपको, ठीक है ना। थोड़ा फील भी लेना है, ऐसा नहीं कि पढ़ रहे हो पढ़ रहे हो, मजा भी आना चाहिए पढ़ने में। तुम पढ़ रहे हो क्या मजा आएगा उसमें, थोड़ा सा दिमाग आपको लगाना है। The weight of the body depends on the local acceleration due to gravity where it is, ठीक है ना। वेट कैसे डिपेंड करता है, weight of the body depends on the local acceleration. अब जैसे आप, आप जिस एरिया में रहते हो तो वहां पे ज्योग्राफिकल कंडीशन कैसी है, वहां पे रेडियस ऑफ रेडियस, अर्थ की रेडियस कैसी है, तो डिपेंड करता है, तो वहां पे जी की वैल्यू बदल जाती है, वहां पे जी की वैल्यू क्या होती है, बदल जाती है वहां पे जी की वैल्यू। समझ में आ रही बात आपको? वहां पे जी की वैल्यू बदल जाती है। तो local acceleration due to gravity, कि पहाड़ों में गए तो वहां पे जी की वैल्यू अलग, किसी प्लेटू पे आए तो वहां पे जी की वैल्यू जी की वैल्यू अलग, कहीं कोस्टल एरिया में गए तो वहां पे जी की वैल्यू अलग, तो वहां हर जगह पे जी की वैल्यू अलग आएगी। उसके बाद में the mass of the body can not be zero. Mass, ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे बच्चे छोड़ देते हैं, ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है भैया। ये, ये तुम देखो सुजल, हाँ ठीक है ना सर, मैंने बताया था, हाँ ठीक है ना बेटा, अहिल्या घुले, ठीक है कोई बात नहीं बेटा, सही बात है, कोई बात नहीं है, टेंशन मत लो, ठीक है ना।
हाँ मास जो है यहाँ पे कैनॉट बी जीरो, ये कहीं पे जीरो नहीं हो सकता, राइट। ये, ये वर्ड भी सीरियसली मत लिया करो थोड़ा सा। <laughs> कुछ बच्चे सीरियसली ले लेते हैं ना। <laughs> चलो कोई बात नहीं, आ, ठीक है बेटा, अहिल्या घुले आपने बताया था, मैंने मान लिया, ठीक है, मैंने <laughs> मान लिया, ठीक है। तो mass of the body cannot be zero, mass कभी जीरो नहीं हो सकता, मास हमेशा कुछ ना कुछ तो उसकी वैल्यू रहेगी। लेकिन weight, weight of the body लिखो, यहाँ पे क्या लिखना है सही बताओ, वेट ऑफ द बॉडी यहाँ पे क्या लिखूं मैं बताओ जरा, जीरो एट द सेंटर, अरे यार हाँ zero at the centre, okay थोड़ा सा और बताओ, थोड़ा सा जनरल बताओ, जनरल यहाँ पे weight of, weight can be zero है सेंटर ऑफ द अर्थ, थोड़ा सा सही बताया ना, weight of the body can be zero, can be zero. अब आप बोलेंगे can be zero at the centre of the earth, ऐसा वहां पे कैन नहीं लगेगा, है ना, जीरो एट द सेंटर, लेकिन वेट जीरो हो सकता है, वेट जीरो हो सकता है, weight, weight can be zero, example centre of earth, at the centre of earth weight of the body is zero, okay कोई बात नहीं। क्या है भाई, वेरी वेरी क्या है, can be zero at the centre of the earth, can be zero, yes सही बात है। चलो ये हो गया, ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत सारे बच्चे लिखते नहीं है ये पॉइंट को, ये पॉइंट को तुम लिखो, ठीक है ना, छोड़ देते हैं, वो स्केलर क्वांटिटी लिखते हैं, यूनिट लिखते हैं, इनर्शिया लिखते हैं, और ये पॉइंट कभी लिखते नहीं। ये पॉइंट बहुत ही मतलब इंप्रेसिव लगता है, सामने वाला अगर चेक कर रहा है उसको बहुत मजा आएगा चेक करने में। कोई पर्सन अगर टीचर अगर चेक कर रहा है तो आप उसको बोलेंगे हाँ mass can not be zero but weight can be zero, ऐसा तुम लिखो तो सामने वाले को पढ़ने जो टीचर है उसको बहुत मजा आता है कि नहीं बच्चे ने थोड़ा सा कुछ अलग लिखा है, है ना। ऐसा बहुत ऐसा कोई हार्ड वर्क करने की जरूरत नहीं, थोड़ा सा स्मार्ट वर्क करो, बहुत मजा आएगा। देखो तो ऐसा unit of mass is kilogram, ठीक है ना, मास का यूनिट क्या होता है, किलोग्राम होता है, और इसका यूनिट क्या है, since the weight of the force, since weight is, weight is a force, its SI unit is newton. Newton भी आ गया, चलो कोई बात नहीं। चलो Parth Solanke and a newton of unit, बोले शैलेश शेंडे न्यूटन, चलो कोई बात नहीं बेटा, एकदम से तुम एकदम आग लग चुके हैं ना अभी तो, बहुत मजा आ रहा है शायद तुमको, मुझे ऐसा लगता है, तुमको देख के ऐसा लगता है, ठीक है ना। तो थोड़ा सा वो मयूर सर की तरह, जैसा हमारे मयूर सर हमेशा बोलते हैं, थोड़ा फायर इमोजी डाल दो, ठीक है, एकदम से आग लग चुकी है अभी, एकदम से सब लोग, अ, एक्साइटेड हो चुके। हम्म, हम्म, हम्म। ठीक है ना, ठीक है ना। आपके लिए एक कविता मुझे याद आ रही है अभी, मुझे तो लास्ट में बोलना था लेकिन अभी याद आ गई है तो मुझे बोलना पड़ेगा, ठीक है ना। बोल दूं क्या आपके लिए? भाई आप अगर डिमांड करोगे तो बोल दूंगा।
हाँ फरहान सर, फरहान सर क्या आप आ गए एकदम से, एकदम शायरी याद आ गई क्या? क्या एकदम से <laughs> आप जैसे आ गए एकदम से शायरी याद आ गई एकदम से, ये कौन सा कोइंसिडेंस है ये मुझे समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है ना। पर्वत के शिखर से, पर्वत के शिखर से समुद्र की लहर तक, पर्वत के शिखर से समुद्र की लहर तक हर जगह पे मेरी बात होगी। पर्वत के शिखर से समुद्र की लहर तक हर जगह पे हमारे स्टूडेंट की बात होगी। जब बिना सोए, जब बिना सोए हमारी सुबह होगी। तो पर्वत के शिखर से समुद्र की लहर तक हर जगह पे हमारे स्टूडेंट की बात होगी, जब बिना सोए हमारी सुबह होगी। फरहान सर को पूछना पड़ेगा सर कैसा लगा, कि सही है कि नहीं गलत है। <laughs> फरहान सर को पूछना पड़ेगा पहले, फरहान सर मयूर सर को पूछना पड़ेगा भाई सही है कि गलत। <laughs> सही है ना सर? मयूर सर भी बोल रहे हैं, मयूर सर नहीं, मयूर सर का रिप्लाई नहीं है, फरहान सर का रिप्लाई है। हाँ सर। <laughs> चलिए शुरुआत करते हैं, अगला पॉइंट, अगला क्वेश्चन लेते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना है इसमें, थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना है। Body said to be under free fall, ये एक डेफिनेशन है, आपको बराबर उसके अंदर वो वर्ड भरना है कि जो <laughs> वहां पे सही आपको एक सेंटेंस, सही आपको वर्ड वहां पे पुट करना है ताकि ये जो सेंटेंस है वो कैसा हो जाए, एकदम मीनिंगफुल हो जाए। विजय धुवेर, हाय बेटा। A body said to be under free fall when no other force except the blank acting on it. चलो यहाँ पे सही से बताओ कौन सा फोर्स एक्ट होगा, सब लोग कमेंट करके बताओ सही, वहां पे मीनिंगफुल सोच के बताना है, मीनिंगफुल वर्ड बताओ, ऐसा वर्ड बताओ ताकि ये पूरे सेंटेंस का मीनिंग हो सके तैयार, ऐसा कुछ का मीनिंग बन सके, इसलिए सही आपको आंसर बताना है। पहला वर्ड क्या है? A body said to be under free fall. कब बोला जाएगा free fall? When no other force except the blank force is acting on a body. कौन सा फोर्स बोलो? एकदम से बच्चे एकदम तैयार हो चुके, एकदम से तैयार हो गया है UNIT TEST के लिए, बहुत बढ़िया भाई, है ना। Except the gravitational force acting on, except the force due to gravity, except the force due to gravity, force due to gravity, except the force due to gravity acting on it. चलो ठीक है, समझ में आ गया सब लोगों को? <laughs> सब लोगों को समझ में आ गया। चलो मीनिंग बन गया भाई उसका। दूसरा बताओ, दूसरा बताओ, the acceleration with which, the acceleration with which an object moves toward the center of the earth during its free fall is called, ठीक है ना। The acceleration with which an object moves toward the center of the earth during its free fall is called, it is denoted by the g and it is constant, constant for every object falling on the earth surface. ये थोड़ा सा आपको डिफिकल्ट लग सकता है, लेकिन मुझे बताओ यहाँ पे आंसर, इसके बाद में मैं इसको एक्सप्लेन करता हूं।
थोड़ा सा यहाँ पे आपको गड़बड़ लग सकता है, थोड़ा सा यहाँ पे दिक्कत हो सकती है, लेकिन मैं आपको समझा दूँगा। लेकिन ट्राई करो तुम, ट्राई करो। Okay Shailesh Shende then Sujal, okay यार तुमको आ गया यार, <laughs> मुझे लगा नहीं आएगा। सर इसके नोट्स, नोट्स मिलेंगे क्या? नोट्स, नोट्स शायद मैं ट्राई करूँगा, इसके जो Class Notes है वो ऐप के ऊपर जाएँगे, ऐप के ऊपर तो जाएगा, वाईटी के ऊपर रहेगा कि नहीं मुझे एक बार देखना पड़ेगा, पूछना पड़ेगा, अगर डाल देंगे नहीं तो। को कैमरा में लाओ सर, फरहान सर को कैमरा में लाओ। ओके फरहान सर को, अब ये तो फरहान सर से पूछना पड़ेगा सर कैमरे में आना चाहते हैं कि नहीं, हम तो है यार लाइव पे, ठीक है ना। इसका आंसर तुम्हारा, तुम, तुम्हें आ गया बहुत सारे बच्चों को, बाकी सबको आंसर देना है। सुमित राठौड़, फरहान सर से पूछना पड़ेगा मुझे कि फरहान सर आना चाहते कि नहीं। ओके ठीक है ना, बाकी हम तो भाई तैयार, अगर दरवाजा खोल के सर को एंटर करवा देंगे यहाँ पे, कोई बात नहीं। हाँ तो देखिए ऐसा <laughs> ओके ठीक है, कोई बात नहीं, फरहान सर आपको कमेंट कर रहे हैं वैसे। देखो यहाँ पे acceleration due to gravity, the acceleration with which an object moves toward the center of the during its free fall is called acceleration due to gravity. लेकिन उसका मीनिंग समझ लो, मैं तुमको बताना चाहता हूँ कि इनका कहना यह है कि जब फ्री फॉल हो रहा है तो बॉडी का जब फ्री फॉल हो रहा है, बॉडी जब नीचे गिर रही है, तो ऐसा नहीं कि बॉडी ऐसी गिरेगी ऐसी गिरेगी, है ना, ऐसा नहीं है। मतलब देखिए एकदम यह, ये centre of earth, centre of mass of the, ठीक है ना, सेंटर ऑफ मास है अर्थ का, centre of mass of the earth है ये। तो कोई बॉडी अगर गिरती है तो उसकी डायरेक्शन कहाँ पे होती है, toward the centre of earth होती है। ऐसा नहीं कि मतलब साइड से गिरेंगे, ऐसा सेंटर टू सेंटर एक्ट होता है फोर्स। ओके, तो इनका कहीं ना वही कहना है कि जब फ्री फॉल हो रहा है तो फ्री फॉल अगर हो रहा है तो बॉडी कहाँ पे जा रही है, toward the centre of earth जा रही है। और यहाँ पे कोई भी अगर ऑब्जेक्ट हो तो अगर बॉडी यहाँ पे गिर रही है तो उसमें एक्सेलरेशन होगा, और जो एक्सेलरेशन होगा वो किसकी वजह से होगा, उसको क्या बोला जाएगा, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी बोला जाएगा उसको। और यहाँ पे दूसरी एक बात जो कही है, जो दूसरा सेंटेंस है, ये देखो क्या बोलता है, it is denoted by the small letter g, it is constant for every object falling on the earth surface. Falling on the earth, इसका मीनिंग समझ लो, मैं इसका आपको मीनिंग समझना बताना चाहता हूँ। It is constant for every object falling on the earth surface, ये समझ लो पहले तुम, ये तुम पहले समझ लो। इनका कहना क्या है कि देखो यहाँ पे एक बॉडी है जिसका मास कितना है, 100 किलोग्राम इसका मास है, दूसरी बॉडी इसका मास कितना है, 50 किलोग्राम है। तो ऐसा नहीं है कि 50 किलोग्राम की बॉडी के ऊपर एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की वैल्यू अलग होगी, ऐसा नहीं है, ठीक है ना, ऐसा नहीं है बिल्कुल भी। दोनों ही बॉडीज के ऊपर जो वैल्यू होती है एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी को कैसे होती है, सेम ही होती है, अलग अलग नहीं होती। ओके ठीक है, सबको समझ में आ गया? कमेंट करके बताओ, उसके बाद मैं अगला क्वेश्चन लेता हूँ। कमेंट करो। ये ऐसा उसका पूरा मीनिंग था उस क्वेश्चन का, और आपको फिल इन the blank आपने जो बताया वो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, हिमांशु बाकी सब लोगों ने बताया, सही बात है, आपका सही क्वेश्चन, आपने जो सही गेस किया है उसको, क्योंकि बहुत सारी हिंट वहाँ पे थी अवेलेबल। हाँ ओके, चलो चलो, हाँ आगे बढ़ते, आगे बढ़ते।
हाँ चलो आगे बढ़ते, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते बेटा। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोला गया है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन लेना है तो मिनिमम वेलोसिटी बताना है आपको आंसर, अभी बताना है आपको answer. Vaishali Ingle gravitational acceleration, okay acceleration उल्टा ठीक है, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन लिख सकते हो, कोई बात नहीं। यहाँ पे तो minimum velocity required to project an object to escape from the earth gravitational pull is known. क्या बोला जाएगा इसको, क्या बोला जाएगा, क्या बोला जाएगा जरा बताओ। एस्केप वेलोसिटी, बाकी लोग, अरे बाकी लोग बताओ ना यार, बाकी लोग है ना, दो तीन लोग है बहुत जल्दी कमेंट कर रहे हैं, ऐसा नहीं, थोड़ा सा बाकी लोग भी है ना थोड़ा सा एक्टिवेट हो जाओ, बाकी लोगों को भी आंसर देना है, फटाफट फटाफट आंसर देना है उसका। हाँ एस्केप वेलोसिटी सही बात है, एस्केप वेलोसिटी है, ठीक है ना। कुछ लोग तो एस्केप का स्पेलिंग भी गलत कर देते हैं, एस्केप वेलोसिटी और उसका यूनिट। अब देखो यहाँ पे क्या बोला है, यहाँ पे आएगा एस्केप वेलोसिटी, यहाँ पे आएगा एस्केप वेलोसिटी, ओके, यहाँ पे एस्केप वेलोसिटी आया, it is given by VE, तो वीई की वैल्यू बताओ, वी की वैल्यू बताओ कितनी है। सब लोग, एक दो लोगों ने बताया, सूरज सुजल ने बताया, बाकी लोग क्यों नहीं बताएँगे। देखो अरे फॉर्मूला बोला है, वैल्यू नहीं बोली है, कुछ भी लिखते हो, फॉर्मूला बताओ, फॉर्मूला लिखने अलग अलग कुछ भी लिख के आए हैं। एक सौ बारह पॉइंट, एक सौ बारह किलोमीटर पर सेकेंड। भाई श्रेयांश पॉइंट, तूने पॉइंट दिया ही नहीं उसमें, गलत <laughs> गलत पढ़ लिया। देखो इसके वेलोसिटी को कैसे करते हैं हम, इसके velocity one by two M V E square is equal to क्या लिखते हैं यहाँ पे, G M M upon R, ठीक है ना, ऐसा लिखते हैं G M M upon R. Earth के सरफेस से लॉन्च करना है तो क्या होगा कैंसिल, देखो जरा क्या कैंसिल होगा, मास मास हो जाएगा कैंसिल, बचेगा क्या, इसके वेलोसिटी का स्क्वायर इज इक्वल टू बचेगा two G M upon R बचेगा। तो इसके velocity is equal to under root of two G M upon R, two G M upon R बनेगा, राइट। तो ये इसका फॉर्मूला है और इसमें भी हम चेंजेस कर सकते हैं। इसमें चेंजेस क्या कर सकते हैं, अगर मैं यहाँ पे वैल्यू रखूं, स्मॉल जी की वैल्यू रखूं, small G is equal to G M upon R square, तो यहाँ पे जी एम की वैल्यू आएगी small G into R square आएगा, और यहाँ पे तो आप पुट करते हो तो ये वैल्यू क्या बनेगी, इसके वेलोसिटी की वैल्यू बनेगी under root of two G M की जगह पे क्या रखना है, यहाँ पे टू लिखो, यहाँ पे लिखो G R square divided by D divided by R, तो आर आर कैंसिल हो जाएगा, तो अंडर रूट क्या आएगा, V is equal to under root of two G R आएगा। ये सबको समझ में आ गई? ये बताओ जरा, उसके बाद आगे बढ़ता हूं मैं। ये फॉर्मूला कैसे आया समझ में आया सबको? हाँ, under root two G R, सही बात है। तो यहाँ पे जो सही आंसर आएगा तो यहाँ पे लिख सकते हो तुम under root two G R, two G into R, okay, ऐसा भी तुम लिख सकते हो, कोई बात नहीं। Radius of earth, motivational and finance guy, okay Sujal, ऐसा होता है, ऐसा ही होता है सर, सुजल सर।
ठीक है ना। चलो अगला क्वेश्चन, द फोर्स रिक्वायर, बताओ आंसर बताओ इसका, the force required to keep, अरे मैंने इसमें fill in the blank add किया ही नहीं। <laughs> तो force required to keep an object under circular motion is known as blank. यार यहाँ पे <laughs> this force always act toward the centre of the circular path, ठीक है ना सुजल भाई, सु, हाँ सुजल स्कूल में नहीं सिखाया था तो मुझे बताओ, ठीक है ये, ये मैंने डायरेक्ट सेंटेंस लिखा, तो मुझे ये बताओ तुम कि यहाँ पे अगर तुम मेरी जगह पे होते, अगर तुम मेरी जगह पे होते, तुम मुझे बताओ कि यहाँ पे तुम किस जगह पे मार्क करते, किस जगह पे तुम यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक रखते, ये मुझे बताओ तुम। हाँ ओके, सेंट्रीपिटल फोर्स, और क्या, और कुछ, ओके ठीक है, सेंट्रीपिटल फोर्स, हाँ ठीक है भाई। और बाकी लोग बताओ ना, बाकी लोग दो तीन लोग ही बताते हैं, बाकी लोग तो दिमाग चलाते ही नहीं। दिमाग चलाओ, एग्जाम में तुमको दिमाग चलाना है उधर। हाँ सेंट्रीपिटल फोर्स, और दूसरा बताओ ना, दूसरा, दूसरा बताओ, और, और तुम क्या यहाँ से गायब कर सकते थे जो एग्जाम में आ सकता है, सोचो जरा सा और मुझे बताओ कि यहाँ पे और क्या गायब हो सकता है। हाँ सही बात है, ये किसने बताया अभी एक बच्चे ने, हाँ श-, श्रेयांश प्रधान, श्रेयांश प्रधान वो उसका भी सही है, ठीक है ना। हाँ ठीक है ना, उसका कोई कहना है कि तुम ये भी गायब कर सकते थे, सर्कुलर मोशन भी तुम गायब कर सकते थे, ओके ये भी गायब हो सकता था, और उसके बाद ये भी गायब हो सकता था। देखो हाँ तेजस सेंटर, ओके ओके, ये अब देखो है ना, अब कैसा सोच रहे हो तुम, ये देखो Somnath Waghmode, then Bhagyashree, then Vaishali, circular path, okay. अब, अब कैसा तुम दिमाग चलाते हो, तुमको जब तक बोला नहीं जाता तुम कुछ करते नहीं, और उसके बाद में बोला जाएगा तो तुम कर सकते हो, मतलब तुम्हारे अंदर एबिलिटी है करने की, लेकिन तुम कैसा करते हो, बस सिंपल सिंपल चीजें करते हो, राइट। तो यहाँ पे तुम ऐसे भी कर सकते थे ना, toward the centre of the circular path, इसको भी तुम हटा सकते थे, इसको तुम हटा सकते थे, राइट। मतलब दो तीन इसमें फिल इन द ब्लैंक बन सकते थे, ठीक है ना। प्रशांत बांगड़े, यस, हाँ तेजस ने भी बताया ना, सब लोग प्रयास कर रहे हैं, बहुत अच्छा प्रयास कर रहे हो तुम, और मेरे को बहुत प्राउड फील होता है, बहुत अच्छे बच्चे हैं और पढ़ाई यार तुम करते हो। मतलब मुझे पहले ऐसा लगता था कि यार दो तीन ही लोग पढ़ाई करते हैं, लेकिन सब लोग पढ़ाई करते हैं, मतलब तुम्हारे अंदर वो है, अ, इच्छा है तुम्हारे अंदर की करने की। और वो घर पे एक बार बता दो कि क्लास होने के बाद में मैं सबके प-, मम-, मम्मी से पापा से बात करने वाला हूँ लाइव में, तो उनको बता दो क्लास होने के बाद तैयार रहो, मैं बात करने वाला हूँ उनसे। हाँ 95% लाने के लिए टीचर की तरह सोचना पड़ता है, सही बात है। ठीक है चलो आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं हम। अगला क्वेश्चन देखो, हाँ भाई बताओ, फिल इन द ब्लैंक आप लोग कंप्लीट करने हैं इसको। हाँ Vaishali Ingade, Firefox gaming, good evening, good evening बेटा, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग बोलो ही मत तुम, तुम गुड मॉर्निंग बोलो, ठीक है ना। जब जागो तब सवेरा, जब तुम काम करो भाई सवेरा है, रात के 10 बजे 12 बजे कितने बजे अपने कोई लेना देना नहीं है। तुम मेरे साथ, तुम हमारे साथ हो, हम तुम्हारे साथ में हैं, जब तक तुम और हम काम कर रहे हो तो हम सवेरा ही सवेरा है। गुड मॉर्निंग बोला करो। देखो पहला, the orbit of the planet are in the shape of blank having the sun at the one of one of the focus, one of the focus of the ellipse. बताओ। हाँ सही बात, आंसर आ गया भाई तुमको, है ना। पढ़ाई करते हो तुम, पढ़ाई करते हो, अच्छी पढ़ाई करते हो, है ना। इलिप्स, इलिप्टिकल पाथ परफॉर्म करता है, इलिप्टिकल पाथ परफॉर्म करता है। फोकस और फोकाई, देखो फोकस मतलब सिंगल हो गया, सिंगुलर फॉर्म में फोकस होता है, फोकाई मतलब प्लूरल हो गया वो। हम क्या बोलते हैं, वन ऑफ द फोकाई, दोनों में से एक, one of the two foci, दोनों में से एक, ऐसा बोला जाता है। और इन्होंने क्या बोला, इन्होंने ऐसा बोला कि having the sun at one, at one focus, having sun at one focus, ऐसा उन्होंने बोला है। फोकाई मतलब प्लूरल हो गया, फोकस मतलब सिंगुलर हो गया वो, ऐसा होता है ना। थोड़ा थोड़ा इंग्लिश भी हमको भी आता है, थोड़ा थोड़ा इंग्लिश <laughs> ठीक है ना। चलो बाकी लोगों से पढ़ाई करनी पड़ती है वरना आप मम्मी पापा को बता दोगे। हाँ भाई बताऊं, आज तो बताने वाला हूं मैं सबको, तुम बुला लो उनको, तैयार रखो तुम, मैं उनसे बात करने वाला हूँ। हाँ सेकेंड लॉ, सेकेंड लॉ आपको सबको लिखना है, सबको लिखना है सेकेंड लॉ। तुम इसको बहुत लेजीनेस करते हो यहाँ पे लिखने में, तो ये मैं अभी लिख, मैं भी लिखने, लिखने वाला हूँ, तुमको भी लिखना है। हाँ ये किसने लिखा भाई, कनिका पुरोहित। हाँ ये लड़की बहुत मेहनती है। देखो सेकेंड लॉ क्या बोलता है, the line joining, the line joining, the line joining the, the line joining the planet to the sun, to the sun sweeps out, sweeps out equal area, equal area, equal area in equal interval of time, in equal interval of time, interval, in equal interval of time. एकदम सही बात। बाकी सबको लिखना। वाह भाई मजा आ गया, मतलब आज तो आग लगी हुई है, है ना। UNIT TEST को तो <laughs> तोड़फोड़ कर दोगे तुम। हाँ इतना पड़ा हुआ है ग्रेविटेशन, इतने क्वेश्चन सॉल्व किए हैं, मतलब कोई प्रॉब्लेम नहीं है ना। तुम्ही म्हणजे खूप तयारी करतात, तुम्ही घरी खूप चांगली तयारी करताय तुम्ही घरी, है ना, एकदम ऐसा है ना, बहुत अच्छा लग रहा है, ऐसा ऐसा सॅटिस्फॅक्शनचं फिलिंग येत आहे। हाँ, सॅटिस्फॅक्शनचं फिलिंग येत आहे। सर्वांना मराठी कळते ना? मराठी कळते ना सर्वांना? देखो पुढचं आता आपण थर्ड लॉ, थर्ड लॉ मध्ये काहीतरी इथं गायब केलेलं आहे, तुम्हाला ते पूर्ण फिलअप करायचं आहे. तर the square of the periodic time of the planets are proportional to the blank of the their mean distances from the sun, है ना। बताओ भाई क्या लिखना है, इथं काय लिहायचं सांगा बरं। The square of the periodic times of the planets are proportional to the blank of their mean distances from the sun. Proportional to the क्या, अरे बाप रे बाप, ऐसा ये कैसा तोड़फोड़ आज भाई, तोड़फोड़ है तोड़फोड़। तो सब लोग ऐसे बैठे हुए हैं ना फायरिंग करने के लिए कि बस कुछ पूछने का काम ही नहीं है। क्वेश्चन दिखता है बच्चे फायरिंग करते हैं। ऐसा ही तुम्हारा जेडब्ल्यू का भी होना चाहिए। हाँ, मैं चाहता हूँ कि जेडब्ल्यू का भी हो, नीट का भी हो तुम्हारा। ये तो यार ये तो शुरुआत है सिर्फ, ये तो शुरुआत है। शैलेश शेंडे, सोमनाथ वाघमोड़े, है ना यार, तुम मेरे को बहुत अच्छा लग रहा है, मैं तुमको बता नहीं सकता, लेकिन क्या तुमको बताऊँ, मेरी अंदर की खुशी बहुत ज्यादा है आज, अलग लेवल पे, <laughs> अलग लेवल पे। मला खूप चांगलं वाटतंय की तुम्ही इतके मस्त आंसर दिया। सर मुझे क्या करना है पता नहीं है, क्या करना है? अरे अरे तुम छोड़ो पहले, तुम टेन का करो, उसके बाद में देखेंगे ना, 95% के ऊपर तुम्हारे आगे, उसके बाद में देखेंगे, उसके बाद में और एक लाइव सेशन लेंगे, उसमें बताएंगे किसको क्या करना है। तुम इंस्टाग्राम पे, टेलीग्राम पे हमसे कांटेक्ट करो, हम आपको उसमें भी आपको जानकारी देंगे। पीडब्ल्यू का टेलीग्राम चैनल की भी आने वाला है, ठीक है ना। आपको पीडब्ल्यू सेंटर पे तुम आ जाओ, सब लोग तुमको गाइड करेंगे, ठीक है ना। ऐसे ऐसे तुम्हारे सेशन रहेंगे, वहां पे अलग सर भी तुमको गाइड करने के लिए आ जाएंगे, लेकिन तुमको उस लेवल तक पहुंचना पड़ेगा। अगर आप चाहते हो कि अलग सर से बात करनी है <laughs> तो भाई तुमको उस लेवल तक पहुंचना भी पड़ेगा, ठीक है ना। सब लोग तुमको गाइडेंस करने के लिए तैयार है पीडब्ल्यू में, तुम बात करो बस, तुम एक बार वो टेन का हो जाए, तुमको तुम्हारे लिए सब कुछ अवेलेबल है पीडब्ल्यू में। A stone thrown vertically upward with the initial velocity u reaches a height h before coming down. हाँ, अब हो गया भाई न्यूमेरिकल शुरू, अब देखेंगे भाई किसने कितनी पढ़ाई की है, ठीक है ना। निशा कुलकर्णी, हाँ अपने पढ़ाया है तो आएगा। Thank you, thank you so much Somnath. Yes, चलो आगे बढ़ते बेटा, चलो चलो सॉल्व करो। अ स्टोन थ्रोन वर्टिकली अप, अब मजा आएगा ना, अब मजा आएगा ना बेड़ू। अब बताओ, अब आंसर बताओ, न्यूमेरिकल शुरू हो गया अभी तो, अब तक तो ऐसे ही चल रहा था अपना, अभी तो हाँ चलो। ये है ना लाइन कभी सीधी नहीं आती, इसका बहुत बड़ा झोल है।
हाँ चलो। A stone is thrown vertically upward with the initial velocity u reaches a height h before coming down. Show that the time taken to go up is same as the time taken to come down. चलो बराबर सॉल्व करना है। हाँ ठीक है, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, ऐसा कोई आवश्यकता नहीं है, ठीक है ना। चलो ये सॉल्व करना है आपको टी वन। हाँ राइट, बिल्कुल समझा दूंगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखो तो आपने क्या किया, यहाँ पे यहाँ से बॉल को प्रोजेक्ट किया अपवर्ड ऐसा इधर, तो ये आपकी इनिशियल वेलोसिटी है और यहाँ पे जाकर के आपकी जो फाइनल वेलोसिटी है वो जीरो हो जाएगी, क्योंकि जब आप लॉन्च करते हो, देखो आप फुटबॉल को किक करते हो तो फुटबॉल को किक करने के बाद में जब आप उसको किक करते हैं at that time it has a maximum value of the velocity, but as it started moving from, from the very first second the velocity started reducing. Okay, क्या होता है कि आपने यहां से लॉन्च किया, जब आपने लॉन्च किया, जब आपके हाथ से छूटा वो, तो उसकी वेलोसिटी मैक्सिमम होती है और उसके बाद में यहां पे पहुंचने के बाद उसकी वेलोसिटी जीरो हो जाती है, वहां पे रुकता है वो, वहां पे उसकी वेलोसिटी जीरो हो जाती है और उसके बाद में उसकी रिटर्न जर्नी स्टार्ट हो जाती है। यस, तो अभी हम क्या करेंगे, <clears throat> इनिशियल वेलोसिटी u है, मैक्सिमम हाइट, तो देखते हैं हम, अ, फाइनल वेलोसिटी है ना, तो h, तो क्या होगा, s is equal to, हम s is equal to U T plus half A T square, ये यूज कर सकते हैं क्या, या फिर हम फॉर्मूला यूज करेंगे। प्रूव करना है आपने को, जितना टाइम लगा ऊपर जाने के लिए उतना टाइम नीचे आने के लिए लगेगा। तो देखो फॉर्मूला मैं यूज करता हूँ, यहाँ पे मैं फॉर्मूला यूज करता हूँ, आपको भी सॉल्व करना है, वैसा दिमाग लगाओ, V square is equal to U square plus twice A S, ऐसा दिमाग लगाना है। उसके बाद में जो फाइनल वेलोसिटी है उसकी वैल्यू कितनी है भैया, जीरो। ध्यान दे रहे हो सब लोग, इधर ध्यान दो, न्यूमेरिकल्स में तुम है ना बहुत, अ, गड़बड़ करते हो। यहाँ पे देखो जीरो आपने लिखा, फाइनल वेलोसिटी आपकी जीरो हो गई, इनिशियल वेलोसिटी आपकी you square है और यहाँ पे टू आएगा। उसके बाद में देखो ए, ए की वैल्यू क्या आएगी आपकी माइनस जी, ठीक है ना, जी डाउनवर्ड एक्ट होता है तो यहाँ पे इसकी वैल्यू जी आ गई है। तो एस, एस की वैल्यू क्या आती है, एच, एस को कितना लेना है, एच लेना है, ठीक है ना। एस जो अपवर्ड जो मेजरमेंट किया जाता है उसको लिया जाता है पॉजिटिव, जो डाउनवर्ड होता है उसको लिया जाता है निगेटिव। ग्रेविटी हमेशा डाउनवर्ड एक्ट होती है। हाँ ठीक है, नाइन के लिए भी लाएंगे, बिल्कुल आपकी डिमांड कंप्लीट करेंगे, कोई बात नहीं। तो देखो <clears throat> यहाँ पे डाउनवर्ड जो एक्ट हो रहा है जी उसकी वैल्यू निगेटिव ले ली हमने, और जो हाइट है तो अपवर्ड है उसको हमने पॉजिटिव लिया। तो यहां से एक इक्वेशन बनेगा, इक्वेशन क्या बनेगा देखो जरा, आपकी, आपके लिए यू की वैल्यू निकलने वाली है। तो देखो टू, यहाँ पे क्या निकलेगा, U square is equal to बनेगा टू जी एच। तो आपकी यू की वैल्यू कितनी आई, under root two G H आ गया। चलो अब आपने को टाइम निकालना है, टाइम निकालो, अभी टाइम निकालो फटाफट फटाफट।
टाइम निकालो फटाफट फटाफट, टाइम निकालो। टाइम क्या है भैया? टाइम देखो v is equal to U plus A T, इससे निकलेगा टाइम। चलो टाइम निकालो फटाफट, टाइम निकालो। T की वैल्यू देखो, v की वैल्यू वैसे भी जीरो है, बचेगा क्या? बचेगा क्या? U माइनस जी टी बचेगा, u माइनस जी टी बचेगा। यूज करो तो यहाँ पे आएगा g t is equal to U आएगा, तो t is equal to आएगा u बाई जी। लेकिन u की वैल्यू पता है आपको, u की वैल्यू क्या है? U की वैल्यू है under root two g h upon g आएगा। Okay, under root two g h upon g आएगा। समझ में आ रहा है? हाँ, तो u की वैल्यू आ गई। ओके, तो इसको अंडर रूट अगर ले लेते हैं हम तो क्या बनेगा देखो जरा। तो टाइम t की वैल्यू, टाइम t की वैल्यू बनेगी टू जी एच, और ये जी स्क्वायर अंदर गया तो, अंदर गया तो जी स्क्वायर बनेगा वो, तो जी स्क्वायर बनेगा, तो ये पूरा क्या बनेगा under root two H upon G. तो ये टाइम बन गया आपका टू एच अपॉन जी। ये तो टाइम लगेगा ऊपर जाने के लिए। अभी अपने को देखना है कि नीचे आने के लिए कितना टाइम लगेगा। तो ये टी वन बन गया, टाइम ऑफ, इसको बोला जाता है टाइम ऑफ असेंट। ऊपर जाने के लिए टाइम जो लगा उसको बोला जाता है टाइम ऑफ असेंट। अब उसको नीचे आने के लिए कितना टाइम लगेगा वो भी देखेंगे हम फटाफट फटाफट। तो देखिए यहाँ पे पहुंच गया, अब यहाँ से यहाँ पे वेलोसिटी कितनी है, इनिशियल जीरो, अब आएगा नीचे, तो यहाँ पे जो उसकी फाइनल वेलोसिटी बनेगी वो बनेगी मैक्सिमम, है ना, मैक्सिमम बनेगी। तो डिस्टेंस कितना है देखो जरा, डिस्टेंस निकालना है आपको, तो इनिशियल यहाँ से इनिशियल वेलोसिटी अब जीरो लेनी पड़ेगी अपने को, और अपने को नीचे आना पड़ेगा। तो टाइम निकालना है, तो टाइम निकालने के लिए हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे क्या यूज कर सकते हैं हम, देखो v square is equal to U square plus twice A S. हाँ, इसका यूज किया जा सकता है क्या, देखो तो यहाँ पे इनिशियल वेलोसिटी कितनी हो गई जीरो, और यहाँ पे आएगा ट्वाइस जी एच, ये मैक्सिमम वैल्यू हो जाएगी, है ना। तो हम दूसरा कोई फॉर्मूला यूज करते हैं, दूसरा लेके देखते हैं। हम यहाँ पे फॉर्मूला यूज करते हैं S is equal to U T plus half A T square, इसको यूज करते हैं, ठीक है ना। तो एस की वैल्यू कितनी है, एस की वैल्यू कितनी है देखो जरा, एच, एस की वैल्यू कितनी है एच, और इनिशियल वेलोसिटी कितनी हो गई zero, minus one by two, G की वैल्यू हमेशा निगेटिव, इसलिए निगेटिव साइन, और टी स्क्वायर निकालना है। तो देखो क्या आएगा, तो एच की वैल्यू, अब देखो एच डाउनवर्ड मेजर करना है तो एच भी निगेटिव आएगा, जो डाउनवर्ड मेजर किया जाता है उसको एच निगेटिव आता है फिर। तो यहाँ पे आएगा H is equal to one by two G T square, तो आ गया फिर अपना आंसर। तो T square is equal to two H upon G, तो देयरफॉर टी की वैल्यू कितनी आएगी under root two H upon G, same to same, same to same आया। सबको समझ में आ रहा है क्या ये? पहले हमने क्या किया देखो, पहले हमने क्या किया, हेलो सुजल, प्रशांत, सब लोगों को समझ में आ रहा है? बहुत टाइम बोथ टाइम इज इक्वल, हाँ बोथ तरीके इक्वल है, time of ascent is equal to time of descent, दोनों चीजें कैसी है, इक्वल। कैसे आए देखो जरा, कैसे आए, एक बार तुमको बता देता हूं मैं। पहले हमने क्या किया, पहले हमने लिया देखो यहां से लॉन्च किया जाएगा, यहां तक पहुंचेगा, तो हमने पहले वेलोसिटी निकाल ली। पहले हमने क्या किया भावेश, पहले हमने वेलोसिटी निकाल ली। तो वेलोसिटी निकालने के बाद में हमने क्या किया, v square equal to U square plus twice S, तो you square की वैल्यू, ये फॉर्मूला यूज किया अपना थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन, इसको यूज किया और उसके बाद में यू की वैल्यू निकाली और v equal to U plus A T बनेगा, तो यहाँ पे ये zero, u minus G T, तो g t equal to U बन गया, तो t की वैल्यू u by जी, तो u की वैल्यू हमने ये रख दी यहाँ पे, डिवाइड बाय जी किया तो g को अंदर लिया तो जी स्क्वायर बनेगा, तो फाइनली t की वैल्यू कितनी है, under root two H, under root two H upon G, ये उसकी फाइनल वैल्यू आ गई है, under root two H upon G उसकी फाइनल वैल्यू आ गई। उसके बाद देखो तो ये हो गया टाइम ऑफ असेंट, इसको ये टी वन बोलेंगे, इसको टाइम ऑफ असेंट बोलेंगे। अब टाइम ऑफ डिसेंट देखो तो हमने क्या किया, यहाँ पे इनिशियल वेलोसिटी कितने ले ली हमने, यहाँ पे जीरो, यहां से नीचे आ रहा है, यहां से नीचे आ रहा है, तो हमने ये फॉर्मूला यूज किया s is equal to U T plus half A T square, हमने ये फॉर्मूला, अरे यार हाँ, हमने ये फॉर्मूला यहाँ पे लगाया, ये फॉर्मूला लगाया हमने यहाँ पे, और ये फॉर्मूला लगाया कि minus H zero one by two G T square, ऐसा फॉर्मूला लगाया। तो एच, तो ये पूरा डाउनवर्ड जो मेजरमेंट कर रहे हो तो निगेटिव आएगा, माइनस जी माइनस एच आएगा, यहाँ पे जी की value minus minus is equal to minus one by two G T square, S की value one by two G T square, तो टी स्क्वायर क्या बनेगा, टू एच अपॉन जी, तो T is equal to under root, under root of two G two H upon G, ठीक है ना। तो दोनों तरफ ये टी वन उधर टी टू इधर, तो दोनों टी वन टी टू की वैल्यू सेम आ गई, तो इसलिए जितना टाइम ऑफ असेंट होता है उतना टाइम ऑफ डिसेंट होता है। ओके ठीक है, आगे बढ़ते हैं। न्यूमेरिकल ऐसा मत करो, न्यूमेरिकल देखो, न्यूमेरिकल बहुत इंपॉर्टेंट है। ये तो शुरुआत हो गई टेंथ की, अगर जेडब्ल्यू का करोगे तो मैं एडवांस का तो आज ही मैं राजवंश सर का एक वीडियो देख रहा था, इतने डिफिकल्ट क्वेश्चन मुझे जाते हैं कि मतलब उसकी कोई लिमिट नहीं, उसकी कोई हद नहीं है। चलो ये हो गया भाई। अगला क्वेश्चन देखो, अब बहुत भारी भारी क्वेश्चन आने वाले हैं, थोड़े से न्यूमेरिकल्स आने वाले हैं, टेंशन लेने की जरूरत नहीं। पहले देखना है गिवन क्या है वो लिखना है, उसके बाद में सॉल्व करना है। पेन पेपर लेके बैठ जाओ सब लोग, सब लोग पेन पेपर लेके बैठ जाओ। पेन पेपर यहां से एक्चुअली शुरुआत हो रही है, जिसने एक्चुअली थोड़ी मेहनत की है तो यहां से दिखेगा भाई वो। धीरे धीरे मैं आपको आगे लेके जाना चाहता हूँ, धीरे धीरे मैं आपको आगे लेना चाहता हूँ। चलो आगे बढ़, चलो। If the value of g suddenly becomes twice its value, it will become two times more difficult to pull a heavy object along the, along the floor. Why? ऐसा क्यों होगा? ठीक है ना, चलो बताओ, बताओ थोड़ा सा आंसर बताओ मुझे, उसके बाद मैं सॉल्व करता हूं इसको। बताओ, ऐसा न्यूमेरिकल नहीं है लेकिन प्रूव करना है, न्यूमेरिकल नहीं है लेकिन प्रूव करना है। इनका कहना है कि जो वैल्यू देखिए, वेट की वैल्यू क्या होती है, let, let the mass be, let the mass be Let the mass be, the mass be small m, है ना, मास भी कितना, स्मॉल एम हमने मास ले लिया भाई, ठीक है ना। और acceleration due to gravity, acceleration due to gravity, acceleration due to gravity की वैल्यू कितनी है, ये है अपनी स्मॉल जी के बराबर। तो वेट कितना हो जाएगा, वेट इंक्रीज हो जाएगा, बहुत बढ़िया। तो वेट की वैल्यू क्या हो जाएगी, weight is equal to therefore weight is equal to M into G, ठीक है ना। ये हो गया इक्वेशन नंबर वन, ये हो गया equation number one. If we increase the weight, if we increase, increase the value of acceleration due to gravity, the value of, the value of acceleration due to gravity, acceleration due to gravity, ठीक है ना, by two times, by two times, ठीक है ना, या फिर टू टाइम्स, ठीक है ना, टू टाइम्स। अब क्या होगा देखो जरा कि नया वेट जो बनेगा, तो नया जो वेट बनेगा तो वेट बनेगा W dash is equal to M into two G, तो नया वेट बनेगा टू एम जी, मतलब डेफिनेटली डबल का वेट हो गया अभी पहले से, इसलिए ज्यादा फोर्स लगेगा उसको उठाने के लिए from the floor. Okay, prove करना था, कोई डिफिकल्ट नहीं था, लेकिन आपको ऐसे क्वेश्चन में थोड़ा लिखना पड़ेगा, ठीक है ना, प्रूव करना पड़ेगा। जैसे मैथ्स में आप थ्योरम प्रूव करते हो, वैसे यहाँ पे प्रूव करना पड़ेगा, है सिंपल सी बात, लेकिन प्रूव तो करना पड़ेगा भाई। चलो इतना हो गया, आगे बढ़ते। हम्म, ओए Shailesh, because G is directly proportional to the M. ए भाई शैलेश, जी मास को डिपेंड नहीं करता, जी स्मॉल एम के ऊपर डिपेंड नहीं करता, जी जी जो है मास ऑफ द प्लेनेट के ऊपर डिपेंड करता है। स्मॉल एम बहुत ज्यादा तुमने गलत लिखा है वो Shailesh, because G is directly proportional to the mass, ये सेंटेंस बहुत गलत हो गया वो। हाँ, because frictional force and the weight of the object double, then difficult to pull heavy object, सही बात है, क्योंकि वेट अगर बढ़ेगा तो नॉर्मल भी बढ़ेगा उसके ऊपर, अगर नॉर्मल, नॉर्मल उसका बढ़ेगा तो उसके ऊपर फ्रिक्शन भी बढ़ेगा। ओके, हाँ शैलेश को समझ में आ गया, वेट डिपेंड्स ऑन जी। हाँ वेट वैशाली का सही है अभी, हाँ तुमने करेक्शन कर लिया, G is directly proportional to M, बड़ा जी इज डायरेक्टली, अरे बड़ा जी कैसे यूज होता है कि जैसे कोई भी यूनिवर्स में कोई भी दो चीजें हैं और कैपिटल जी जो है वो कांस्टेंट रहता है भाई, कांस्टेंट है वो, ठीक है ना, वो कांस्टेंट है।
हम्म, चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखो क्या बोला है, explain why the value of G zero at the centre of the earth. Earth के सेंटर पे value of <clears throat> value of G zero क्यों है, ये आपको देखना है। हाँ न्यूमेरिकल वही ना, न्यूमेरिकल तुम सोचना पड़ेगा ना भाई, न्यूमेरिकल के ऊपर ऐसा एकदम थोड़ी आएगा, तुमको करना पड़ेगा न्यूमेरिकल थोड़ा सा, मुझे भी दिमाग लगाना पड़ता है, तुमको भी दिमाग लगाना पड़ता है। हाँ ऐसा आएगा, ठीक है ना। Explain why the value of G zero at the centre of the earth. ऐसा क्यों होता है, centre of the earth value of G zero क्यों होती है, ऐसा क्यों होता है? देखिए क्या बोला गया है यहाँ पे, तुम स्क्रीनशॉट इसका निकाल लो पहले, तुमको उस, तुमको समझाता हूँ मैं इसका, तुम स्क्रीनशॉट ले लो पहले, स्क्रीनशॉट ले लो, तुम इस पॉइंट को लिख सकते हो आपके एग्जाम में। स्क्रीनशॉट वाले इसका ले लो तुम, उसके बाद में तुमको बताता हूँ कैसा। ले लिया स्क्रीनशॉट इसका, ले लिया, मुझे बताओ, थंब मार्क करके बताओ, हो गया क्या भाई? प्रशांत क्या बोलना चाहता है? Because at centre mass of the earth also zero. Actually होता क्या है कि देखिए, जैसे देखिए आप यहां पे हो, आप यहां पे सेंटर के पे पहुंच गए अर्थ के। अब देखिए अर्थ का ये जो पार्ट है वो आपको अट्रैक्ट कर रहा है अपनी तरफ, लेकिन एट द सेम टाइम उसके अपोजिट जो पार्ट है वो भी आपको अट्रैक्ट कर रहा है एट द सेम टाइम। ये दोनों ही इक्वल फोर्स से आपको अट्रैक्ट करते हैं, इसलिए जब आप सेंटर पे जाते हो तो वहां कोई पर्टिकुलर फोर्स आपके ऊपर एक्ट होगा नहीं, तो आपका वेट वहां पे कुछ होगा नहीं, क्योंकि वहां पे जी ही होगा नहीं। यही यहां पे बोला गया है। क्या बोला गया देखो, the force due to any portion of the earth, क्या बोला गया है, the force due to any portion of the earth at the centre, at the centre will be cancel, will be cancel due to the portion opposite to it. ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है इसके अंदर की, ये इसके अंदर की लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या ना, सिंपल सी बात है। देखो आप यहां पे हो, समझो आप सेंटर पे पहुंच गए, तो ये जो एरिया है, ये जो एरिया है इसका वो आपको अट्रैक्ट कर रहा था, ये एरिया आपको अट्रैक्ट कर रहा था इसकी तरफ, ओके। लेकिन एट द सेम टाइम ये जो एरिया था इसके अपोजिट वो भी आपको अट्रैक्ट कर रहा था, दोनों ही एक दूसरे को नलीफाई कर देंगे। That's why the force due to earth at the centre is zero. ऐसी बात यहां पे हो जाती है। तो जो अपोजिट पार्ट होता है उसका, हाँ, but other forces like sun, sun G will be there. अरे अगर यहाँ पे आप हो प्लेनेट के ऊपर, राइट, अब उसके सेंटर पे तुम पहुँच गए तो उसका सेंटर आपका सेंटर तो एक ही हो गया ना, समझ में आ रहा है? तुम यहाँ पे पहुँच गए, तुम क्या बोल रहे हो? अ, फरीन शेख, क्वेश्चन आपका बहुत बढ़िया है sir, but other forces like sun G will be देखो देखो मैं यहाँ पे खड़ा हूँ तो मेरे बॉडी का सेंटर ऑफ मास है, जो अपना वर्टेब्रल कॉलम है, तो वर्टेब्रल कॉलम का जो एंड है वहाँ पे आप अपने बॉडी का क्या होता है, सेंटर ऑफ मास होता है। अब यहाँ पे जितनी चीजें हैं तो मैं उन चीजों को अट्रैक्ट कर रहा हूँ, उनके सेंटर ऑफ मास को अट्रैक्ट कर रहा हूँ। समझ में आ रहा है आपको? हाँ फरीन शेख, हाँ बात को समझ लो, क्वेश्चन बहुत बढ़िया है इनका कि मैं यहाँ पे खड़ा हूँ तो मेरा जो सेंटर ऑफ मास है बाकी चीजों के सेंटर ऑफ मास को अट्रैक्ट कर रहा है, लेकिन अगर मैं कोई यहाँ पे चेयर है तो उस चेयर को मैं उस मैं चेयर पे जाके बैठ जाऊँ तो उस चेयर और मैं दोनों मिलाकर के एक सिस्टम बन चुकी है। वो चेयर और मैं दोनों मिलाकर एक सिस्टम बन चुकी है, उन दोनों के सिस्टम का एक कोई सेंटर ऑफ मास का पॉइंट रहेगा। तो अगर मैं अर्थ के सेंटर पे चला गया तो मेरा सेंटर ऑफ मास और अर्थ का सेंटर ऑफ मास तो सेम ही हो गया ना, ठीक है ना। अब दोनों के ऊपर सन, जैसे सन की ग्रेविटी वहाँ पे, सन की जो अट्रैक्टिव फोर्स है वहाँ पे एक्ट होगी, तो जो अर्थ के ऊपर एक्ट हो रही है वो मेरे ऊपर भी एक्ट होगी एट द सेम टाइम। समझ में आ रहा है? ऐसी बात है। अरे तेजस, पूरी अर्थ यहाँ पे तुम चले गए ना, यहाँ पे, यहाँ पे जाने के बाद में <clears throat> अर्थ कुछ फोर्स नहीं लगा सकती, क्योंकि अर्थ के जो अपोजिट पोर्शन है वो ही आपको नलीफाई कर रहे हैं एक दूसरे के इफेक्ट को। फरीन शेख आपको समझ में आ गया बेटा? फरीन शेख आपको समझ में आ गया? We will get blast in the centre. अब वो बात अलग है, वहाँ पे लावा रहेगा वो बात अलग है। प्रैक्टिकल कर, प्रैक्टिकल हाँ ठीक है ना। चेयर अगर हम यहाँ पे चेयर कैसे, चेयर बहुत छोटी है ना, तो चेयर को उठा करके हम यहाँ पे लगा देते तो बात को समझ में आपको आ जाती है, वैसे कोई बात नहीं है, लेकिन आपको क्वेश्चन बहुत बढ़िया था उनका। चलो तो देखो अभी, हाँ तो ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है इसके अंदर का। Force due to any portion of the earth at the center will be cancelled due to the, due to the portion opposite to it. ठीक है ना। Force due to any portion of the earth will get cancelled by the, will get cancelled by the opposite portion of the earth. हम्म, हम्म। ठीक है ना। Force due to any portion of the earth at the center will get cancelled by the other portion of the earth. Yes, we know since mass. Okay, ये बात बाकी चीजें आपको पता है सब कुछ। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन ये कौन सा क्वेश्चन था भाई? हाँ, why the value of G at the centre. Okay, यहाँ पे थोड़ी गड़बड़ हो चुकी है, यहाँ से मुझे लगता है एक क्वेश्चन जो है गायब हो गया है। हाँ <clears throat> ओके, ये क्वेश्चन है वो लेट द, नहीं क्वेश्चन ही है यहाँ पे, मुझे लगा कि लेट है तो मुझे क्वेश्चन दिखा नहीं। ये क्वेश्चन है आपका। क्वेश्चन देखो क्या है, क्वेश्चन ये बोलता है let the period of revolution of star be T, ठीक है ना। The distance from the centre decreases, the acceleration due to gravity also decreases. हाँ, डेप्थ के साथ में ग्रेविटी कम होती जाएगी, हाइट के साथ में भी ग्रेविटी कम होती जाएगी। भावेश की बात सही है। Let the period of revolution of star be T. एक स्टार है जो सन के अराउंड घूम रहा है, उसका जो पीरियड ऑफ रिवोल्यूशन है कैपिटल टी है, राइट। उसके बाद में prove that if it is, prove that if it was at the distance of two R from the star its period of revolution will be, अगर जैसे उसका डिस्टेंस कितना था, उसका जो टाइम पीरियड था वो टी था, okay. If it was a distance of two R, prove that if it was at a distance of two R from the star, हाँ ओके, ये शायद यहाँ पे प्लेनेट चाहिए था, कुछ गलती हो गई यहाँ पे। Its period of revolution will be, okay. तो बात ऐसी है, एक तुमको समझा देता हूँ मैं, ये यहाँ पे क्या पूछना चाहते हैं ये तुमको पहले मैं समझा देता हूँ कि एक स्टार है जो सन के अराउंड घूम रहा है, एक स्टार है जो सन के अराउंड घूम रहा है, मतलब ये देखो ये हो गया आपका फोकस, यहाँ पे सन है आपका और यहाँ पे आपका है प्लेनेट। सही बात है बेटा, सही बात है तेजस, देख लो। अब यहाँ पे हुआ क्या कि ये जो डिस्टेंस है इनके बीच का, यहाँ पे जो डिस्टेंस है इनके बीच का ये डिस्टेंस है आर, और उसका जो टाइम पीरियड ऑफ रिवोल्यूशन है वो कैपिटल टी है, इनका कहना है। अब आ, इनका कहना है कि एक काम करो, आप इसके डिस्टेंस को डबल कर दो, आप डबल आप कर दो, मतलब ट्वाइस आर कर दो इसके डिस्टेंस को, इसके डिस्टेंस को ट्वाइस आर कर दो। तो अगर आप इसको ट्वाइस आर करोगे तो क्या होगा, इसके डिस्टेंस को आप ट्वाइस आर करेंगे तो टाइम की वैल्यू कितनी होगी ये आपको बताना है। जो टी डैश होगा वो कितना है वो आपको बताना है, ऐसा पूरा हिसाब है। ओके, इतना समझ में आ गया सबको? प्लेनेट घूमता है, हाँ प्लेनेट घूमता है भाई, सही बात है, प्लेनेट है सर, यस घूमता है। ओके, सात बज चुके हैं ना अपना, वैसे ठीक है, थोड़ा सा ब्रेक लेंगे बीच में, उसके बाद में आगे बढ़ते हैं, ग्रेविटेशन कंप्लीट करेंगे उसके बाद में आगे बढ़ते हैं। तो टी डैश लिया आपने, कोई बात नहीं। अब देखो इसको प्रूव करते हैं हम, इसको प्रूव करना है। देखो केपलर थर्ड लॉ क्या बोलता है, T square proportional to R cube. T square proportional to क्या होता है, आर क्यूब रहता है। हाँ वहां, अरे भाई देखो मैंने चेंज किया ना, यहाँ पे प्लेनेट घूम रहा है, उसका जो डिस्टेंस है वो आर है, उसका टाइम पीरियड टी है। तो इनका कहना है कि आप डिस्टेंस को बढ़ा दो, ट्वाइस आर कर दो और टाइम की वैल्यू बताओ कितनी है, ऐसा इन्होंने बताया अपने को। तो देखो T square proportional to R cube, ये केपलर का लॉ बोलता है अपने को। ओके, तो यहाँ पे कितना है, आर बोला था डिस्टेंस, तो T square proportional to R cube हो गया। अब करना क्या है कि चेंज करना है, तो हम बोलेंगे टाइम चेंज हो गया, टी वन हो गया, टी से कितना हो गया, टी वन हो गया।
ब्रेक नहीं ना भाई, ब्रेक तो लेना पड़ेगा ना, तुम थक जाओगे, मतलब तुम बोर हो जाओगे। T, T one square is equal to twice R का क्यूब होता है, तो ये कितना हो गया, एट आर क्यूब हो गया, डबल कर दिया डिस्टेंस तो ये टू आर क्यूब हो गया। अब देखो टी वन, हम क्या करेंगे, दोनों इक्वेशन को, इक्वेशन नंबर वन, ये है आपका इक्वेशन नंबर वन और ये है इक्वेशन नंबर टू, दोनों को क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। तो T one square upon T two square, okay, तो ऐसा लिया तो ये टी, चलो मैं आपको करके बताता हूँ यहाँ पे। हाँ देखो, तो टी डैश आपको निकालना है, टी डैश आपको निकालना है। तो पहला क्या बोलता है अपने को कि T, T square proportional to R cube है। पहला वाला कितना है, T square proportional to R cube लिया है आपने, और उसके बाद आपने क्या किया कि टी वन स्क्वायर आपको निकालना है और यहाँ पे टू are का, सॉरी यहाँ पे आर का क्यूब रहेगा, यहाँ पे रहेगा आर का क्यूब, यहाँ पे रहेगा टू are का क्यूब, ऐसे दो चीजें यहाँ पे रहेगी। फटाफट बताना है आपको। तो टू are मतलब ये टी वन स्क्वायर जो है उसकी वैल्यू आपको बतानी है। तो हमने क्या किया, दोनों को डिवाइड कर दिया, दोनों को डिवाइड कर दिया। देखो बताओ, हाँ बताओ जल्दी फटाफट क्या करना है, डिवाइड करना है दोनों को। हाँ देखो यहाँ पे आएगा टी स्क्वायर और यहाँ पे आएगा टी वन स्क्वायर, और यहाँ पे आए, क्या आने वाला है, टी स्क्वायर ना, ओके। या भी, या फिर ऐसा करते हैं, बड़ी वाली वैल्यू को ऊपर ले लेते हैं ताकि कैलकुलेशन में कोई प्रॉब्लम ना आए। तो T one square upon T square is equal to क्या आया आपका, इज इक्वल टू आया आपका eight R cube divided by R cube. ऐसी बात हो गई। देयरफॉर आगे क्या कर सकते हो आप, आगे क्या करोगे, T one square is equal to यहां पे रहेगा एट और यहां पे रहेगा टी का स्क्वायर, यहां पे रहेगा टी का स्क्वायर, ठीक है ऐसा। तो अभी स्क्वायर रूट ले लो दोनों तरफ, तो T one is equal to under root of eight into T, हो गया अपना आंसर आ गया। हाँ आ गया अपना आंसर, ठीक है, इतना आंसर अपना आ गया। चलो सबको समझ में आ रहा है ना, सबको समझ में आ रहा है, ठीक है ना। इतना तो भाई करना ही पड़ेगा, इतने क्वेश्चन तो सॉल्व करने ही पड़ेंगे, ठीक है ना। आप अभी तैयार नहीं हो, नहीं तो हमारा एक बहुत धीरे धीरे हमारा हर, हर साल ऐसा होता है, स्टार्टिंग में बच्चे जो होते हैं उनको थोड़ा सा डिफिकल्ट जाता है, बाद में बच्चे सात सात घंटे के आठ आठ घंटे के लेक्चर करते हैं। तो स्टार्टिंग में ऐसा ही होता है, बाद में मजा आता है। तुमको सॉल्व करना पड़ेगा मेरे साथ में, तब मजा आएगा। हाँ ठीक है ना, ये बहुत IMP question है, बहुत बार एग्जाम में आ चुका है, अच्छा इसको प्रिपेयर करके रखो। चलो ये हो गया। चलो नेक्स्ट पॉइंट है, an object takes five second to reach the ground from the height five metre on the planet, what is the value of g on the planet. ये तुमको बताना है भाई, ये तुमको बताना है। निखिल बाई, हाँ बाई खड़े, ओके मजा आ रहा है सुजल भाई, सुजल आज तो एकदम फॉर्म में है स्टार्टिंग से। सुजल, तेजस, बाकी इधर, बाकी लोग किधर गए? अरे बाकी लोग किधर गए? भाग्यश्री किधर है? उसके बाद में स्टार्टिंग में जो चमक रहे थे वो किधर है? <laughs> चमकने वाले सितारे किधर गए भाई? उनका ट्विंकलिंग स्टार स्टार्ट हो गया क्या? अंशी वर्मा, ट्विंकलिंग स्टार्ट हो गया क्या तुम्हारा? <laughs> वैशाली इंगड़े इधर ही है। <laughs> चलो ये ट्विंकलिंग स्टार मत बनो, है ना, कांस्टेंट लाइट देने वाले सन की तरह बनो तुम। टाइगर जिंदा है, <laughs> क्या बात है, बहुत बढ़िया, टाइगर जिंदा है, सही बात है। चलो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की वैल्यू बतानी है। भावेश शिंदे, बहुत बढ़िया। सोमनाथ है, है, ठीक है ना, साथ में रहो भाई, बहुत दूर चलना है, साथ में रहना बहुत आवश्यक है। तो इनका कहना है कि यहां से एक ऑब्जेक्ट गिरता है, नीचे पड़ता है, कितना हाइट है? पांच मीटर की हाइट है। कितना टाइम लगता है? टाइम लगता है पांच सेकंड लगते हैं, पांच सेकंड लगते हैं। इनका कहना है कि acceleration due to acceleration due to gravity की वैल्यू बताओ, तो ये बताना है आपको। तो कैसे बता सकते हैं? हाँ, क्या आएगा फॉर्मूला लिखो, S is equal to, S is equal to U T plus half A T square. S is equal to U T plus half A T square किया तो हाइट कितनी है? पांच मीटर, डाउनवर्ड है तो माइनस साइन लिखो। इनिशियल वेलोसिटी कितनी है? Zero plus one by two, G की वैल्यू कितनी है? माइनस जी, ये लिख, ये आपने को निकालना है। और टी स्क्वायर, टी की वैल्यू कितनी है? पांच सेकेंड, टी की वैल्यू कितनी है? हिमांशु निकाल भी लिया तुमने, बहुत बढ़िया। तो टी की वैल्यू फाइव का स्क्वायर, तो क्या आएगा देखो, माइनस फाइव आएगा यहाँ पे, therefore minus five is equal to one by two और माइनस माइनस हो जाएगा कैंसल, यहाँ पे आएगा जी और यहाँ पे आएगा ट्वेंटी फाइव, बहुत बढ़िया, यहाँ पे आएगा ट्वेंटी फाइव, तो माइनस माइनस हो जाएगा कैंसल, तो बचेगा क्या देखो जरा, माइनस माइनस हो जाएगा कैंसल, ठीक है ना, हम्म, माइनस माइनस हो गया कैंसल, तो क्या बचा, क्या बचा देखो जरा यहाँ पे कि five is equal to one by two into G और यहाँ पे ट्वेंटी फाइव। कंटिन्यू करो, कंटिन्यू करो, तो देयरफॉर, देयरफॉर जी की वैल्यू देखो जरा कि जी की वैल्यू जो आएगी वो आएगी दस, टेन बाय ट्वेंटी फाइव, ठीक है ना। अगर यहाँ पे हंड्रेड होता तो कितना आता भाई, पांच, अरे प्लस जी कैसे आएगा भाई, जी हमेशा डाउनवर्ड एक्ट होता है toward the centre of earth, G हमेशा निगेटिव रहेगा, जी हमेशा निगेटिव रहेगा। तो टेन बाय ट्वेंटी फाइव, अगर हंड्रेड होता तो फोर आता, तो यहाँ पे टेन है, टेन है ना, तो टेन बाय ट्वेंटी फाइव कितना आएगा, zero point four metre per second square.
और मैं आपको बोलना चाहता हूँ कि जो यथार्थ बैच अपनी है वाईटी के ऊपर, वहाँ पे मोशन जो चैप्टर है ना, उसमें मैंने एक्सेलरेशन के बारे में सब कुछ चीज़ें बताई है बहुत डिटेल में। आप उसको एक लेक्चर को देखो, बहुत बड़ा लेक्चर नहीं है, एक घंटे का लेक्चर है, उसको थोड़ा देखो, क्योंकि उसमें मैंने बहुत डिटेल में बताया कि ये negative sign, positive sign, acceleration, velocity, ये सब कुछ ये डिटेल में मैंने बताई है, ठीक है ना। सुमित राठौड़ क्या यार इतना लेट ऐसा रहता है क्या सुमित, इतना लेट यार तुम ऐसे कैसे कर सकते हो, ये गलत है। सेशन छह बजे स्टार्ट हुआ, वाईटी के ऊपर तुम देखते नहीं अपना, ठीक है ना, सब्सक्राइब करके रखो उसको, <laughs> नोटिफिकेशन आता रहेगा तुमको। चलो देखो भाई, the radius of planet A is half the radius of planet B. चलो फटाफट, how to remember units. देखो यूनिट्स, तुम एक काम करो, लिस्ट, क्वांटिटी की लिस्ट बनाओ और उनका चार्ट बना के रख दो दीवार के ऊपर, रोज पढ़ो उसको, आसानी से हो जाएगा वो। या फिर हमारे साथ में रहो, न्यूमेरिकल सॉल्व करते करते धीरे धीरे सब कुछ हो जाएगा। ओके चलो सॉल्व करते हैं इसको। क्या बोला गया है देखो कि the radius of planet A is half the radius of planet B. Okay, radius of planet A, radius of planet A is half the radius of planet B, है ना। गिवन जो है पहले लिखा जाता है, जो गिवन है पहले लिखा जाता है, तो पहले गिवन लिखो। हाँ पहले हमने गिवन लिखा, radius of planet A is half of the radius of planet B. हाँ ना सुमित यार ऐसा नहीं, नेक्स्ट टाइम अगर तू लेट आया तो तेरे ध्यान में रखना तू। हाँ Thakur ji good evening, good evening, है ना, वेरी वेरी गुड इवनिंग, है ना। <laughs> देखो तो radius of planet A is half the radius of planet B, radius of planet is half the radius of planet B. चलो अगला पॉइंट, अगला पॉइंट देखो, if the mass, mass of A is M, A का मास कितना है एम, ए का मास कितना है, mass of A, mass of A is equal to M, M लेना है आपको, बहुत बढ़िया। देखो what must be the mass of B so that the value of G on B is half that of the its value on A. तो देखो तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी जो बी की है, value of G on B is half of the value of G on A. ऐसा पूरा इक्वेशन, ऐसा पूरा आपका गणित है, ऐसा आपका पूरा गणित है, ठीक है ना। इसको सॉल्व करते हैं आगे, सॉल्व करो तो जी की वैल्यू बताओ कितनी होती है। जी की वैल्यू होती है जी एम, मतलब मास ऑफ बी, ये निकालना है आपको, और रेडियस ऑफ बी इसका स्क्वायर, इसका स्क्वायर लिया आपने। अगला पार्ट देखते हैं, इज इक्वल टू, यहाँ पे लिखो वन बाई टू, यहाँ पे G mass of A, mass of A. अब radius of A, radius of A कैसा है, आर बी बाय टू है, आर बी बाय टू, ऐसा पूरा हिसाब है, आर बी बाय टू।
ओके, ऐसा लिख सकते हैं। बाकी तुमने डायरेक्ट आंसर निकालना बहुत बड़ी अच्छी बात है। भावेश शिंदे, आपने आ, सही बात डायरेक्ट बताया आपने, एकदम एकदम सही बात है, बहुत बढ़िया, मजा आ गया, ठीक है ना। भावेश शिंदे, बहुत बढ़िया बेटा। इसको मैं कैसा है कि आ, एक बार उनको बता दूं कि तो बाद में तुम उसको कैलकुलेट कर सकते हो आसानी से। तो ये जी कैंसिल हो जाएगा और देखो बाकी क्या कैंसिल होगा, देखो जरा यहाँ पे क्या बचेगा, M B, mass of B बचेगा, उसके बाद में रेडियस ऑफ बी का स्क्वायर बचेगा, यहाँ पे वन बाय टू है, उसके बाद में यहाँ पे एम मास ऑफ ए है, और जो यहाँ पे देखो आर बी का square divided by four, divided by four, तो फोर ऊपर जा रहा है, फोर ऊपर जा रहा है, देखो जरा यहाँ पे there four का साइन, <clears throat> there four का साइन आया, थोड़ा सा तकलीफ होगी न्यूमेरिकल में, लेकिन कैसा सॉल्व करना पड़ता है। हाँ देखो यहाँ पे लिखा तो बचेगा क्या, देखो जरा कि M B upon R B का स्क्वायर, आर बी का स्क्वायर, तो यहाँ पे आएगा four M A, four M A upon two R B का स्क्वायर, बाकी सब कैंसिल कर दो, बचेगा तुम्हारा डायरेक्ट आंसर आने वाला है। R B square, R B square गया, राइट। <clears throat> तो M B is equal to mass of B, mass of B is equal to twice of mass of A, <clears throat> twice of mass of A, twice of mass of A. चलो ये हो गया भाई तुम्हारा कंप्लीट, हिसाब पूरा हो गया। मास ऑफ बी <clears throat> चलो हो गया, ठीक है ना। स्क्रीनशॉट ले लो, स्क्रीनशॉट ले लो सब लोग फटाफट इसका। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। हम्म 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 हो गया सबका स्क्रीनशॉट लेके, चलो आगे बढ़ते हैं। चलो ठीक है ना, आगे बढ़ते हैं। चलो अगला क्वेश्चन लेते हैं। हाँ अगला क्वेश्चन देखो, सॉल्व करो फटाफट और मुझे आंसर बताओ अभी। अभी ये टाइम पे आंसर बताना था। Mass and weight of an object on the earth are 5 kilogram and 49 49 newton respectively. What will be their values on the moon? Assume that the acceleration due to gravity on the moon is 1 by 6 of that on the earth. इसका तुम डायरेक्ट आंसर बता सकते हो वैसे। चलो <clears throat> बताओ फटाफट उसका आंसर, आंसर बताओ जरा सा, <clears throat> जरा सा नहीं पूरा आंसर बताओ। हाँ Sudarshan auto, mass will be same, mass will be same, सही बात, मास तो हो गया सेम, अब हो गई वेट की बात, ठीक है ना। तो मून पे Weight on moon is equal to mass into gravity on moon. तो मास कितना है उसका? पाँच किलोग्राम। और ग्रेविटी ऑन मून कि, किसके बराबर देखो जरा, तो one by six into gravity on earth, ठीक है ना। तो टेन ले लेते इसको हम, टेन लिया या फिर नाइन पॉइंट एट लेते हैं, चलो नाइन पॉइंट एट ही लिया है शायद, नाइन पॉइंट एट, ओके। तो कितना होगा देखो जरा ये, है ना, forty nine point five, forty nine point forty nine और डिवाइड बाय सिक्स, तो छः गुना, तो सेवन पॉइंट समथिंग आएगा, ठीक है ना। कितना आएगा? नहीं सिक्स एट, ठीक है ना, एट पॉइंट वन, चलो है ना, one four, eight point one six recurring आएगा, तो ये एट पॉइंट वन सेवन तुम इसको लिख सकते हो, ओके, एट पॉइंट, हाँ, या फिर एट पॉइंट सेवन, हाँ ठीक है, एट पॉइंट वन, एक बार बुक में देख लो क्या दिया गया है, शायद एट पॉइंट वन सिक्स है कि एट पॉइंट सेवन है, वो एट पॉइंट वन सिक्स ही होगा शायद, एट पॉइंट वन सिक्स एकदम करेक्ट आंसर, वो एट पॉइंट वन सिक्स है उसका, ओके करेक्ट आंसर। चलो ये भी हो गया अपना आंसर। तो ये न्यूटन आएगा, ये उसका वेट रहेगा मून के सरफेस के ऊपर। चलो ओके, <clears throat> क्या बोला गया नेक्स्ट क्वेश्चन देखो जरा, बताओ फटाफट। न्यूमेरिकल यार ग्रेविटेशन में न्यूमेरिकल रहे, क्योंकि चैप्टर जो है ना वो न्यूमेरिकल बेस्ड चैप्टर है पूरा। ओके थोड़ा सा न्यूमेरिकल करनी पड़ते हैं। देखो क्या बोला गया है, an object thrown vertically upward reaches a height of 500 meter. What was its, uh, initial velocity? How long will the object take to come back to the earth? Assume that g is equal to 10. चलो हाँ, पोल में एबीसीडी नहीं है इसके अंदर, तो पोल में कुछ नहीं आएगा, मुझे बताना पड़ेगा, फिर एबीसीडी मुझे करना पड़ेगा। ओके ठीक है ना, कोई बात नहीं। हाँ हाँ चलो, पानी श्रेयांश गेमिंग, ये भाई इसको सच में मेरी बहुत केयर है श्रेयांश को, एक ही बंदा है, एक ही पर्सन इसने बोला भाई सर पानी पी लो आप। And object thrown vertically upward reaches height of 500 metre, तो देखो यहाँ से यहाँ तक उसको हम पहुंचेंगे, पहुंचाएँगे h is equal to 500 metre तक जाएगा, ये बहुत सही बात है, ठीक है ना। What was it initial velocity, तो इनिशियल वेलोसिटी यू की वैल्यू कितनी है ये आपको निकालना है। ओके तो इनिशियल वेलोसिटी निकालनी है, करो फिर कैलकुलेट। तो v square is equal to U square plus twice A S, ऐसा लिखना पड़ेगा। तो करो कैलकुलेट, कैलकुलेट करो तो वी स्क्वायर, तो ये तो वैल्यू जीरो आ जाएगी, u square minus two, g की वैल्यू कितनी है टेन, माइनस टेन लेना पड़ेगा, और एस की वैल्यू कितनी है पाँच सौ, फाइव हंड्रेड। तो देखिए जरा, तो you square की वैल्यू कितनी आएगी, ठीक है, <clears throat> तो कितना मतलब हो गया है ना, तो u is equal to under root hundred, sorry, तो u square, तो u की वैल्यू कितनी आएगी, हंड्रेड आएगी, हंड्रेड, हंड्रेड मीटर पर सेकेंड, सही है। देखो हजार, हजार का दस गुना दस हजार, राइट, पाँच सौ इंटू टू हजार, हजार का दस गुना, ठीक है। चलो ये आ गया, मतलब इनिशियल वेलोसिटी इसकी हंड्रेड मीटर पर सेकंड हो गई। अब इनका कहना है कि how long will the object take to come back, मतलब जाने के लिए और आने के लिए टोटल टाइम कितना लगा वो आपको निकालना है। तो टाइम की वैल्यू पता है आपको, टाइम ऑफ असेंड कितना होता है, टाइम ऑफ असेंड होता है, टाइम ऑफ असेंड कितना होता है, you by जी होता है, टाइम ऑफ असेंड होता है you by जी। तो यू की वैल्यू कितनी है हंड्रेड और जी की वैल्यू कितनी है टेन, तो टाइम कितना लगेगा, टेन सेकेंड लगेगा जाने के लिए। तो टाइम ऑफ असेंड कितना है, टेन सेकेंड है, ठीक है ना। भावेश शिंदे, हाँ, जाने के लिए टेन सेकंड, आने के लिए टेन सेकंड, टोटल टाइम कितना होगा, time of flight, time of ascent plus time of descent, total मिला के दस और दस बीस, बीस सेकंड लगेंगे वापस आने के लिए लॉन्च होने के बाद, सही है ना यार। तुमको आ रहा है सब कुछ, है ना, तुमको सभी चीजें आती है, जैसे तुम बहुत ज्यादा पढ़ाई कर चुके हो, क्योंकि ऐप पे हुआ तीन चार बार, तीन चार लेक्चर में, उसके बाद में ऐप पे सारे जो क्वेश्चंस थे चैप्टर के वो भी हो गए, लाइव सेक्शन समरी हुआ, समरी का एमसीक्यू भी हुआ, ठीक है ना। मतलब तुम्हारा एकदम है ना मुखपाठ हो चुका है सब कुछ। श्रेयांश प्रधान, बहुत बहुत तुम एक्सपर्ट बन चुके हो, एक्सपर्ट बन चुके हो तुम। देखो हाँ, ग्रेविटेशन खत्म होने वाला नहीं है, लेकिन a ball falls off a table and reaches ground in one second, assuming that g is equal to 10 meter per second square, calculate the speed of reaching the ground and the height of the table. तो इनका कहना है कि ये टेबल से नीचे गिरा है ऑब्जेक्ट एक सेकंड में, एक सेकंड में नीचे गिरा है, तो यहां से छूटा और एकदम से नीचे गिर गया, एकदम से नीचे गिर गया वो। <laughs> ठीक है ना, देखो एकदम से नीचे गिर गया, तो कितने एक सेकंड में नीचे गिर गया, calculate speed on the reaching the ground and height of the table. तो हाइट भी निकालनी है आपको, और जी की वैल्यू कितनी दी हुई है, टेन मीटर पर सेकंड दी गई है। हाँ निकालो फिर, तो S is equal to U T plus half A T square लिया, तो कितना एच की वैल्यू निकालनी है, मतलब एच की वैल्यू निकालनी है, इनिशियल वेलोसिटी की वैल्यू वैसे भी जीरो है, यहाँ पे वन बाई टू और जी की वैल्यू कितनी टेन और टी कितना एक सेकेंड, तो कितना हुआ फिर पांच। और हाइट डाउनवर्ड तो मेजर करते हो तो हाइट भी निगेटिव आएगी और उसके बाद वो पॉजिटिव बन जाएगी, दोनों तरफ निगेटिव है तो पॉजिटिव बन गया, तो एच की वैल्यू कितनी आई दस मीटर, पांच मीटर आ गई, फाइव मीटर आ गई एच की वैल्यू, ठीक है ना। एच की वैल्यू कितनी आ गई पांच मीटर, बहुत सही है। सोहम बागुल है ना, वी माइनस टेन लिखा आपने, एच माइनस फाइव, ठीक है ना, इज इक्वल टू, ठीक है ना, लिखने में कंजूसी नहीं क्योंकि मार्क्स कम मिलेंगे फिर। हाँ ओके ओके <laughs> ओके ठीक है ना, कोई बात नहीं, आपके एक सर हमारे जैसा पढ़ाते हैं, ठीक है ना। चलो h is equal to five metre आ गया, speed on reaching the ground. तो देखो just before touching the just before touching the ground इसकी वेलोसिटी क्या है वो आपको निकालना है। तो देखो आपको निकालना है v is equal to u plus, v is equal to u plus a t लिखा, तो v की वैल्यू निकालनी है, इनिशियल वेलोसिटी कितनी है उसकी जीरो और g की वैल्यू ए की वैल्यू कितनी है माइनस जी, और यहाँ पे t कितना है वन, तो v is equal to minus, और वेलोसिटी डाउनवर्ड है ना तो वेलोसिटी की वैल्यू निगेटिव, यहाँ पे g कितना है टेन और वन, मतलब v की वैल्यू जो है वो टेन मीटर पर सेकेंड है, ठीक है ना। ये दोनों ही पॉजिटिव हो जाएंगे, माइनस माइनस प्लस हो जाएंगे, तो ये आएगी आपकी वेलोसिटी की वैल्यू। ये भी हो गया, चलो ये भी हो गया। किसी चीज को लाइट की स्पीड से भेजने के लिए क्या करना होगा? किसी चीज को, <clears throat> ठीक है ना, आप देखो तुम अगर थोड़ा सा इमेजिन करो तो एक कंसेप्ट है ट्वेल्थ के बुक में, साइक्लोट्रॉन, साइक्लोट्रॉन, यस साइक्लोट्रॉन एक कंसेप्ट है physics की बुक में टेंथ में, उसमें पार्टिकल को इनिश ऐसी वेलोसिटी दी जाती है, ठीक है ना, उसका अगर यूज करेंगे तो मिल जाएंगे उसके, मतलब इलेक्ट्रॉन को उसमें ट्रिगर किया जाता है, मैग्नेटिक फील्ड में रख के उसके ऊपर फोर्स एक्ट किया जाता है, तो वो ट्रैवल करता है बहुत ज़्यादा स्पीड से, मतलब not equal to the speed of light, लेकिन उसके आसपास पहुंच जाएगा वो। सर कल हमारा साइंस वन का पेपर है तो ठीक है ना, वही तो चल रहा है अपना। चलो इतना हो गया, चलो हो गया भाई, ग्रेविटेशन खत्म हो गया, तो ब्रेक ले ले पांच मिनट का, पांच मिनट का ब्रेक लेते हैं, उसके बाद फिर से स्टार्ट करते हैं। अब effects of electric current chapter चालू हो जाएगा आपका। सेकंड हाईएस्ट स्पीड किस चीज की है? देखो सेकंड हाईएस्ट चीज मतलब तुम जो तुम लाइट बोलते हो तो बहुत एक मैं बहुत बार ऐसा बोलता हूँ कि तुम तुम लाइट को लाइट मत बोलो, उसको रेडिएशन बोलो, क्योंकि तुम लाइट को तुम अलग कुछ हमने कंसिडर किया है, लाइक रेडिएशन है, जैसे एक्सरे है, गैमा रे है, अल्ट्रावायलेट है, इंफ्रारेड है, ओके, रेडियो रेडियो वेव्स है, माइक्रोवेव्स है, तो वो वेव्स है सभी, उसकी वेवलेंथ वेरी अलग अलग होती है, फ्रीक्वेंसी अलग अलग होती है, लेकिन हम क्या बोलते हैं, जिसको अपने को दिखता है हमने उसको लाइट बोल दिया भाई, तो लाइट रेडिएशन बोलो तुम, ठीक है ना। अब उसमें विजिबल लाइट को हम स्पेशल लाइट बोलते हैं, वो सभी रेडिएशन है गैमा से लेकर के। अब तुम ऐसा बोले कि हाँ अब ये सभी रेडिएशन है, राइट, वो तो सभी तरफ सभी आ रहे हैं ना अर्थ की तरफ, गैमा हो गया, एक्सरे हो गया, अल्ट्रावायलेट हो गया, यूवी, इंफ्रारेड हो गया, ये सभी रेडिएशन है, तो ये सभी ट्रैवल करते हैं लाइट की स्पीड से। समझ में आ रहा है? नहीं ना वैशाली मैम, ऐसा नहीं है, ब्रेक लेना पड़ता है। बाकी सारे बच्चे क्रिकेट लवर सर नाइन का लिए, नाइन के लिए एसएसटी मराठी में लाओ, ओके ठीक है। पोल होगा क्या? पोल देखते हैं ना, पोल करवाएँगे, ठीक है तुम्हारे लिए। ब्रेक ले ले पांच मिनट का, पांच दस मिनट का ब्रेक लेते हैं, उसके बाद में दूसरा chapter effects of electric current chapter पढ़ते हैं उसके बाद, ओके चलेगा ना? दस मिनट का ब्रेक ले लो, चलेगा? अब देखो, अरे श्रेयस भाई वॉल्यूम की स्पीड ज्यादा है कि वॉल्यूम, वॉल्यूम क्वांटिटी है, वॉल्यूम की स्पीड ज्यादा है क्या लाइट की? हाँ पानी पी लेता मैं, तुम ब्रेक लेना है क्या ये पहले तुम बताओ मुझे, ब्रेक लेना है, ब्रेक लेना है क्या पांच मिनट का, है ना? <laughs> पा, पांच दस मिनट का ब्रेक लेते हैं, हाँ पांच मिनट का ब्रेक लेते हैं, उसके बाद में फिर से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। पांच मिनट का ब्रेक ले लो, पांच मिनट का ब्रेक लेते हैं, क्योंकि तुम मजा नहीं आएगा फिर।
Hello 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 hello, चलो आ जाओ भाई। तेजस, अरे ब्रो, लकी कौन ब्रो, कैसे हो भाई, है ना? <laughs> क्या हो गया तुम्हारा? ठीक है ना, यहाँ पे है ना वार्तालाप में कहीं वर्बल वॉर तो नहीं हो गया? <laughs> वार्तालाप करते करते वर्बल वॉर की तरफ तो नहीं चले गए तुम? <clears throat> अच्छा चल रहा है ना? लास्ट टाइम तो ऐसा हुआ था, मैं एक लाइव लेक्चर ले रहा था और बच्चे अपने आप ही एकदम से, मैं थोड़ा सा पढ़ाया, एकदम से बच्चे शुरू हो गए, है ना, लड़ना शुरू कर देते हैं कभी कभी। क्या प्रधान, श्रेयांश प्रधान, हाय बेटा हाय। वैशाली इंगड़े ना, ये लड़की बहुत अब पढ़ाई करती है। हाँ, अथर्व होदगीर, यस, चलो, very very good evening, one second, very very good evening, okay ठीक है। हाँ भाई ठीक है, ठीक है ठाकुर जी, सही बात है आपकी, थैंक यू सो मच।
अभी और मजा आएगा, थोड़ा सा बीच में न्यूमेरिकल आ गए तो बच्चे डिस्टर्ब हो जाते हैं, लेकिन अभी फिर से और मजा आएगा आपको, टेंशन मत लीजिए आप। तेजस, हाँ काटड़, ओके ठीक है, चलो अगला पार्ट लेते हैं। चलो पहला, पहला क्वेश्चन बताना है आपको। पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि ऑड मैन आउट बताना है। तो ऑड मैन आउट देखो ये, तो fuse wire, bad conductor, rubber, rubber gloves and, uh, generator, इन चारों में से fuse wire, bad conductor, rubber gloves और जनरेटर को इसमें से अलग कौन है, अलग कौन है ये आपको बताना है। चलो बताओ कौन है, कौन है अलग इन एबीसीडी में से बताओ, एबीसीडी में से, एबीसीडी में से पोल स्टार्ट करते हैं, पोल स्टार्ट करते हैं। चलो हाँ चलो पोल स्टार्ट करते हैं। एबीसीडी में से बताओ कौन सा है, तो एबीसीडी बताओ कौन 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 सा है। रीजन भी बताना होगा, ठीक है ना, आंसर बता रहे हो रीजन बताना पड़ेगा, और सही एकदम सही रीजन बताना पड़ेगा तुमको, एकदम सही रीजन बताना पड़ेगा, ऐसा नहीं कोई बताओगे तुम। क्या बात है, धाड़ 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 धाड़। <laughs> चलो सिद्धांत पवार, श्रेयांश प्रधान, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, राजू जाधव, चलो सुदर्शन भाई, तेजस, फटाफट बताओ, वैशाली इंगड़े, हाँ शैलेश शेंडे, हाँ, फटाफट बताना है। चलो हाँ अब देखते हैं। तो सही जो आंसर है इसका डी है। अब देखते हैं हंड्रेड परसेंट आना चाहिए भाई, हंड्रेड परसेंट। अरे कैसी क्या मेरे को ये बात समझ, नाइनटी पॉइंट नाइन वन कैसे आया वो, हंड्रेड परसेंट आया क्यों? मतलब तुम अलग तुम लिखते हो कुछ ना कुछ, तुमका ये बात मेरे को समझ में नहीं आती। मेरे को, मैंने कभी पोल में ऐसा नहीं देखा कि हंड्रेड परसेंट बच्चों ने राइट आंसर दिया है, ऐसा क्यों करते हो तुम, है ना। सही आंसर है ना जनरेटर लास्ट वाला, बाकी सब तो कैसा है, करंट के फ्लो को स्टॉप करने के लिए बाकी लोग बनाए गए हैं, बाकी चीजें बनाई गई, तो ये एक अकेला है जो करंट को तैयार करता है, इसमें गलत करते हो। <laughs> सुजल सोमनाथ जी ने ए, सोमनाथ किधर है, सोमनाथ सर किधर है अपने? अरे यार ऐसा मत किया करो सर, ऐसा गलत आंसर। चलो दूसरा वाला बताओ, वोल्ट मीटर, एमीटर, गैल्वेनोमीटर, थर्मोमीटर, बताओ। पोल लगाया है, ये देखो पोल तुम्हारे लिए स्टार्ट हो गया, बताओ ये ए है, ये बी है, ये सी है, ये डी है, बताओ अभी कौन सा। अब ये हंड्रेड परसेंट सही आना चाहिए, हंड्रेड परसेंट सही आना चाहिए वो, उसमें भी गलत करते हो। नाइन्टी परसेंट बच्चों ने सही आंसर दिया, फिर भी टेन परसेंट है उसके अंदर, कैसा होगा तुम्हारा? हाँ अरे उसमें भी टेन परसेंट <laughs> उसमें टेन परसेंट गलत हो गए, मतलब यहाँ पे गलत कैसे हो सकता है तुम्हारा, ये गलत आंसर बताते हो, है ना। गलती से मिस्टेक मत करो तुम, इतना इतना तुम्हारी पढ़ाई हो चुकी है, मतलब ये सिंपल तुमको गलत कर दोगे और वहाँ पे तुम्हारे मार्क्स चले जाएँगे और तुम्हारी सीट भी चली जाएगी उसके साथ में।
हाँ हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट आएगा, हंड्रेड, ठीक है ना। ये टाइम आप कैसा बराबर आया, मतलब तुम्हारी ऐसी बात है, जब तक तुमको कोई डांटेगा नहीं ना तब तक तुम सही काम करोगे नहीं, ऐसी तुम्हारी बात है। गलती तुम करोगे, ठीक है ना, फिर से गलती करेगा, ऐसी तुम्हारी बात है। पहले गलती करेगा फिर सॉरी बोलेगा, ऐसी तुम्हारी बात है वो। मयूर उकरडे, नेम पहा, फॉर फास्टेस्ट सुजल, हाँ हाँ ओके नाम, okay leader board. Prashant sir का है 4.77, Mayur Ukarde second number, Sujal third number पे, तेजस 6.7 में, वैशाली 7.47, रेहान शेख 8.35, मनीष, अ, पासवान, मनीष पासवान यस, शैलेश शेंडे, सोमनाथ वाघमोड़े, ओके अच्छा है अच्छा है। चलो भाग्यश्री मैडम पीछे बढ़ गई अभी इस बार, आगे देखते हैं। हाँ loud speaker, microphone, electric motor, magnet, बताओ कौन सा? Loud speaker, microphone, electric motor <clears throat> और मैग्नेट कौन सा अलग है ये बताओ। पोल लगाता हूं मैं, चलो पोल लगाया, स्टार्ट करो। नहीं ना, अलग है वो, थोड़ा सा अलग है उसका answer. <clears throat> Loud speaker electromagnet use किया जाएगा, राइट, माइक्रोफोन में इलेक्ट्रोमैग्नेट यूज किया जाएगा, इलेक्ट्रिक मोटर में भी हम वही बात हो गई, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक, और मैग्नेट मैग्नेट रहेगा। आंसर बताया मैंने, ठीक है ना। हो गया क्या कंप्लीट? हाँ हंड्रेड परसेंट होगा नहीं है, मैंने बोला हंड्रेड परसेंट नहीं होगा ना अपना, कुछ ना कुछ अपन ज्यादा दिमाग लगाएंगे, पूरा हंड्रेड परसेंट अपन सोचेंगे नहीं, है ना। और सब लोग नाइन्टी टू, मतलब ये एट परसेंट, ये बाकी लोग किधर गए, थ्री परसेंट किधर, ये सेवन परसेंट किधर गए, सेवन टू एट परसेंट। हाँ लीडर, हाँ भाई लीडर बोर्ड देखो, लीडर बोर्ड ठीक है ना। सुजल, सुजल आए भाई इस बार, क्या बात है सुजल। पहले ये था ना पहला, दूसरा, पहले इसमें कौन था, पहले इसमें कौन था टॉपर, वो लीडर बोर्ड में पहले कौन था, ठीक है ना।
नहीं दूसरा।
सुदर्शन, प्रशांत, शैलेश, मयूर, देन मयूर दो नंबर पे था, वैशाली, देन सोमनाथ, वाघमोड़े, भाग्यश्री। लेकिन ये सही है, मतलब कुछ लोग है ना थोड़ा सोच के आंसर देते हैं, मतलब वो भी है, कुछ लोग फास्ट भी है, कुछ लोग करेक्ट भी है, लेकिन, अ, वो भी होना चाहिए कि मतलब क्वेश्चन सिंपल भी है तो सही और फास्ट, वो दोनों चीजें आपके अंदर होनी चाहिए। चलो ये हो गया, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखो कौन सा है, तो अगला क्वेश्चन देखो, explain the construction working of the following, following and draw a neat diagram, ठीक है ना। ये थोड़ा सा यहाँ पे शायद देखो ये है basic principle on which the electric motor works.
तो ये देखिए, ये है आपका क्या है, इलेक्ट्रिक मोटर। क्या लिखना है आपको? <clears throat> यहाँ प्रिंसिपल आपको दिया गया है। प्रिंसिपल क्या है इसका? मोटर का प्रिंसिपल क्या है बताओ? इलेक्ट्रिक मोटर का प्रिंसिपल क्या है बताओ? प्रिंसिपल क्या है बताओ? इलेक्ट्रिक मोटर प्रिंसिपल क्या है? प्रिंसिपल ये है, the electric motor works is the magnetic effect of current. जो कॉइल में करंट फ्लो होता है ना, उसको जैसे उसके अंदर मैग्नेटिक फील्ड तैयार हो जाता है। ओके, तो ये मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट, इस प्रिंसिपल पे ये पूरी इलेक्ट्रिक मोटर काम करती है। प्रिंसिपल आपको पूछा जाता है एग्जाम में। ये जो है ना मैंने मार्क किया, इसको मार्क करके रखो, इसको ध्यान में रखो। Magnetic effect of electric current के ऊपर ये इलेक्ट्रिक मोटर जो है काम करती है। ओके, इलेक्ट्रिक मोटर काम करती है, ऐसा इसका मतलब ये इसका प्रिंसिपल है, ये पूछा जाता है एग्जाम में। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। उसके बाद में current carrying rectangular coil start rotating when place in a magnetic field. <clears throat> ये क्या हुआ? ये जो आपका एक मोटर का स्ट्रक्चर है, यहाँ पे मैग्नेट, उसके बीच में कॉइल, मैग्नेट उसके बीच में कॉइल आपने ली है, उसके अंदर से आप करंट को पास करोगे, पास करने के बाद में मैग्नेटिक फील्ड तो है ही, लेकिन जो करंट कैरिंग कंडक्टर है उसका भी एक मैग्नेटिक फील्ड तैयार होगा और वो दोनों एक दूसरे के ऊपर एक परपेंडिकुलर फोर्स एक्सर्ट करेंगे और ये जो कॉइल है वो रोटेट होने वाली है। That is the thing, that is the principle, that magnetic effect of current is the principle of this electric motor. Okay, अब यहाँ पे कुछ आपको चीजें बतानी है। एबीसीडी क्या है इसके अंदर? रेक्टेंगुलर कॉइल है एबीसीडी। ओके, उसके बाद मुझे बताओ एक्स एंड वाई क्या है, बताओ जरा इसमें, इसको देख के बताओ एक्स और एक्स एंड वाई इसके अंदर क्या है बताओ। X and Y and P and Q. देखो पी एंड क्यू कहाँ पे है, देखो पी एंड क्यू कहाँ पे, यहाँ पे पी है और यहाँ पे क्यू है, ये यहाँ पे एक, यहाँ पे, तो यहाँ पे एक्स और वाई, यहाँ पे एक चीज है, यहाँ पे एक चीज है, यहाँ पे एक्स है, यहाँ पे वाई है। जरा बताओ मुझे एक्स एंड वाई क्या है बताओ इसमें, एक्स एंड वाई क्या है बेटा? कनिका पुरोहित, एकदम सही बात है, कनिका पुरोहित का एकदम सही आंसर दिया है कनिका पुरोहित ने। नहीं सुजल तेरा बेटा भाई गलत हो गया यहाँ पे, जो एक्स एंड वाई जो है वो ब्रशेस है, जो एक्स एंड वाई क्या है ब्रशेस है, एक्स एंड वाई क्या है यहाँ पे ब्रशेस है, ब्रशेस। तो ये कार्बन ब्रशेस, कार, कार्बन मतलब ग्रेफाइट से बने हुए ब्रशेस रहते हो, कार्बन ब्रशेस, ब्रशेस वो कार्बन ब्रशेस है। Yes very good, carbon brushes. उसके बाद में पी एंड क्यू, यहाँ पे पी, यहाँ पे पी और क्यू, पी एंड क्यू क्या है बताओ अभी, पी एंड क्यू क्या है बेटा सुजल अभी बताओ। Shreyansh, Shreyansh Pradhan, split ring, yes. Rakshu sir, Rakshu, okay है ना। अरे मैं तुमको डायग्राम बताता हूँ, पी एंड क्यू क्या है यहाँ पे स्प्लिट रिंग्स है, ठीक है ना, स्प्लिट रिंग्स, कम्यूटेटर, कम्यूटेटर इसको कम्यूटेटर बोला जाता है, स्प्लिट रिंग्स है वो। डायग्राम को बताता हूं मैं, डायग्राम देखो ऐसी है वो डायग्राम, देखो ये है आपका ये ऐसा, और ये है आपकी कॉइल, ऐसा रहता है। ये पूरा स्ट्रक्चर है उसका, ये उसका पूरा स्ट्रक्चर है, ये ऐसा ऐसा उसका पूरा स्ट्रक्चर है, ये, ये ऐसा ऐसा उसका पूरा स्ट्रक्चर। और यहाँ पे हम क्या करते हैं, सप्लाई देते हैं इलेक्ट्रिक करंट का। ओके, तो यहाँ पे एक्स एंड वाई देखो क्या है, जो एक्स एंड वाई यहाँ पे है, तो जो एक्स है, एक्स एंड वाई ये आपके ब्रशेस है, आपकी क्या है, ब्रशेस। हाँ, ये एक्स एंड वाई क्या है, आपके ब्रशेस। और ये जो है व्हाइट कलर का जो आपको यहाँ पे व्हाइट जो दिख रहा है वो आपके क्या है, जो आपके व्हाइट है, तो ये है आपके स्प्लिट रिंग्स। ये पी, इसको अगर मैं पी एंड क्यू बोलूँ तो पी एंड क्यू, तो ये हो जाएंगे आपके ब्रशेस, सॉरी ये आपके पी एंड क्यू क्या है, आपके स्प्लिट रिंग्स है। पी एंड क्यू क्या है, आपके स्प्लिट रिंग्स, सेपरेटली लिखा जाएगा उसको। डायग्राम देखो, पी एंड क्यू क्या है, आपके स्प्लिट रिंग्स है, और एक्स एंड वाई आपके ब्रशेस है, राइट, ब्रशेस, ऐसा है पूरा स्ट्रक्चर उसका, ऐसा तो स्ट्रक्चर है। चलो आगे बढ़ते हैं। ये है आपका नॉर्थ पोल, ये है आपका साउथ पोल, ये आपका मैग्नेटिक फील्ड, और करंट जा रहा है ऐसा, करंट ऐसा एंटर कर रहा है इसके अंदर, करंट जो है इस प्रकार से एंटर कर रहा है और यहाँ से बाहर आ रहा है। इस प्रकार से जो सर्किट है कंप्लीट होता है। ओके, ऐसी बात हो, तो ऐसा वो स्ट्रक्चर रहता है। ओके, तो आप प्रिंसिपल क्या है, magnetic effect of electric current, किसका, इलेक्ट्रिक मोटर का। उसके बाद में एक्स और एक्स एंड वाई क्या है, कार्बन ब्रशेस है, और पी एंड क्यू क्या है, स्प्लिट रिंग्स है। पी एंड क्यू क्या है, स्प्लिट रिंग्स है। हाँ, लाइक फॉर भूषण सर, हाँ चलो भाई फायर इमोजी लगा दो मेरे लिए, थोड़ा सा मुझे भी थोड़ा सा अच्छा लगेगा, है ना। आज का सेशन बहुत आपका UNIT TEST का पूरा समरी हम रिवाइज कर रहे हैं, फटाफट फटाफट बता दो। हाँ Vaishali, Fleming left hand rule is use here, बहुत बढ़िया। वर्किंग में कंस्ट्रक्शन लिखने वाला था मैं। <clears throat> चलो thank you, thank you so much Kanika Purohit, Prashant, Tejas, Lucky, हाँ तेजस, चलो ठीक है, बहुत बढ़िया, थैंक यू सो मच। चलो आगे बढ़ते हैं। Coil moves in anti clockwise sense, हाँ चलो ये, ये पहला पार्ट हो गया, इसका दूसरा पार्ट भी है। देखो अभी क्या बोला गया है कि वर्किंग, इसका कंस्ट्रक्शन एंड वर्किंग अपने को लिखना है। इसका यहाँ पे क्या हो गया, ये पार्ट, इसका यार एक कंस्ट्रक्शन का भी चाहिए था वैसे, आ, इलेक्ट्रिक जनरेटर। उसके बाद में ये वर्किंग इसका बता देता हूं मैं आपको, इसको दो पार्ट में डिवाइड करो। एक काम करो, वर्किंग है ना, तो यहाँ पे लिखो तुम कंस्ट्रक्शन, यहाँ पे लिखो कंस्ट्रक्शन, यहाँ पे कंस्ट्रक्शन लिखो, और दूसरे पार्ट में लिखो इसका वर्किंग, दूसरे पार्ट में इसका वर्किंग लिखो।
इसमें लिखो इसका वर्किंग, इसका वर्किंग लिखो। चलो क्या आएगा देखो जरा, कंस्ट्रक्शन और वर्किंग देखना है इसका। हाँ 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 ठीक है, चलो देखो अभी पहले ये देख लो भाई। हाँ ठीक है <laughs> ठीक है ठीक है, बस यहाँ पे इधर देख लो पहले कि कंस्ट्रक्शन देखो, कंस्ट्रक्शन क्या है। पॉइंट नंबर वन, कॉइल, मैं दिख रहा हूँ क्या आपको? हाँ, यहाँ पे coil, coil ABCD, coil ABCD is place, place in a magnetic field, in a magnetic field, in a magnetic field. ये तुम पहले लिख लो क्योंकि मैं इसको मिटाने वाला हूँ, ये तुम पहले लिख लो, इसको मिटाने वाला हूँ मैं। कॉइल इज, एक काम करता हूँ ना, फिर मैं इस पेज पे मैं वर्किंग लिखता ही नहीं हूँ, मैं इसके ऊपर कंस्ट्रक्शन ही लिखता हूँ। इसके मैं सॉरी हाँ थोड़ा सा रुक जाओ, इसके ऊपर मैं कंस्ट्रक्शन लिखता हूँ और नेक्स्ट पेज कॉपी करके उसके ऊपर मैं नेक्स्ट पेज कॉपी करता हूँ इसका, इसको कॉपी कर लेते हैं हम, कॉपी करो इसको और कॉपी हो गया। उसके बाद में यहाँ पे हम लिखेंगे उसका वर्किंग। चलो यहाँ पे कंस्ट्रक्शन लिखो, इसको हटा दो। अरे यार ऐसा क्यों होता है, है ना, ऐसा मत करो। हम्म हम्म ओके ओके, हाँ ठीक है ना, ठीक है, ठीक है ना, हो जाएगा। हाँ यार ऐसा नहीं होना चाहिए ना, ऐसा नहीं होना चाहिए। हम्म जाने दो, यहाँ से फिर से कॉपी करते हैं इसको, इसको उड़ा देते हैं, इसको उड़ा देते हैं हम। हम्म इसको कॉपी कर लेते हैं। चलो हो गया। देखो यहाँ ये टेक्निकल चीज़ें थोड़ी सी दिक्कत देती है अपने को। हाँ हाँ तीन बार हो गया शायद इलेक्ट्रिक मोटर।
हाँ आप कैसा हो गया बराबर। यहाँ पे देखो, यहाँ पे लिखो कंस्ट्रक्शन, पहले पॉइंट से लिख के देता हूँ अभी, कंस्ट्रक्शन फटाफट लिखो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। चलो पॉइंट नंबर वन लिखो। पॉइंट नंबर वन क्या बोलता है आपको? पॉइंट नंबर वन ये बोलता है कॉइल, ठीक है ना, कॉपर लिखो यहाँ पे, insulated copper coil, insulated, insulated copper coil, insulated copper coil is place, insulated copper coil is placed in a magnetic field, magnetic field, magnetic field, okay, magnetic field ऐसा लिखा। और इसमें आपको कंटिन्यू करना है, इसमें आपको कंटिन्यू करना है कि side, side A B, side A B, side A B and C D, side A B and C D are perpendicular, are perpendicular to the magnetic field. Side A B and C D are perpendicular to the magnetic field, ठीक है, side A B and C D are perpendicular to the Buldhana district, okay, ठीक है, हाँ हाँ, okay okay. Is place in magnetic field, side AB and CD are perpendicular to the magnetic field, perpendicular magnetic field को, साइड AB और CD perpendicular है मैग्नेटिक फील्ड को, देखो ऐसा। और जो स्प्लिट रिंग्स है, देखो आगे, आगे देखो कि जो स्प्लिट रिंग्स, अब देखो यहाँ पे coil ABCD, coil ABCD, coil ABCD is connected to, is connected to, is connected to the, to the split rings, to the split rings, to the split rings P and Q. P and Q जो स्प्लिट रिंग्स है इसको ये जुड़ा हुआ है, इसको ये जुड़ा हुआ है, right. Split rings P and Q को ये कॉइल जो है एबीसीडी जुड़ी हुई है। और पॉइंट नंबर नेक्स्ट जो है, पॉइंट नंबर नेक्स्ट ये है, पॉइंट नंबर नेक्स्ट जो है कि P and Q are connected to the, P and Q are connected to, P and Q are connected to, are connected to the carbon brushes, carbon brushes, carbon brushes X and Y, carbon brushes X and Y, X and Y को जुड़ा हुआ है, carbon brushes X and Y को ये जुड़ा हुआ है। स्प्लिट नहीं, हाँ स्प्लिट है ना, चलो यहाँ पे स्प्लिट, सही बात है, स्प्लिट, स्प्लिट रिंग्स, ऐसा पूरा है ये। और आप लिख सकते हो कि carbon brushes are, carbon brushes are connected to the external circuit. जो कार्बन ब्रशेस है वो एक्सटर्नल सर्किट को जुड़े हुए हैं। चलो पवन कावरे, हेलो बेटा, हाँ चलो इतना हो गया। सोलापुर, अरे बाप रे बाप, कमाल ही हो गया भाई तुम्हारा, है ना। ये कंस्ट्रक्शन हो गया तुम्हारा, एकदम सिंपल लैंग्वेज में कंस्ट्रक्शन हो गया। उसके बाद तुम क्या लिख सकते हो, उसके बाद नेक्स्ट जो टॉपिक है उसमें तुमको लिखना है कि आ, उसका वर्किंग कैसे होता है। वर्किंग लिखो, वर्किंग आपको लिखना है। हम्म, वर्किंग लिखो फटाफट, वर्किंग लिखो। Point number one, when current, when current passes through, लिखो when current, when current pass, लिखना है कि नहीं, लिख रहा है कि नहीं? When current passes through, passes through side, side A B, side A B, side A B, side A B according to, according to, according to Fleming's, आपके साथ, आपको मेरे साथ में लिखना है, according to Fleming's left hand rule, left hand rule, ठीक है ना, लेफ्ट हैंड रूल लगाओ, ठीक है ना। करंट किधर जा रहा है, अंदर की तरफ, मैग्नेटिक फील्ड कैसा है इधर, डिफ्लेक्शन होगा नीचे की तरफ। हाँ already written, written in Yashasvi class, okay ठीक है, कोई बात नहीं। When current passes through side AB according to Fleming's left hand rule, the downward force, downward force, force acts on it, acts on it. उसके ऊपर एक डाउनवर्ड फोर्स एक्ट होगा, उसके ऊपर क्या होगा, एक डाउनवर्ड फोर्स एक्ट होगा। ओके, हाँ हाँ। When current passes through side AB according to Fleming's left hand rule, uh, the downward force, downward force acts on it. इसके ऊपर AB के ऊपर एक डाउनवर्ड फोर्स एक्ट होगा और जो CD होगा उसके ऊपर अपवर्ड। तो दूसरा पॉइंट लिखो, पॉइंट नंबर टू लिखो कि हाँ तुम लिख सकते हो current, current comes out, Current comes out from side from side C D C D में से करंट बाहर आएगा। जब सी डी में से करंट बाहर आएगा तो सी डी में से अगर current comes out from side C D C D में से करंट बाहर आएगा तो सी डी में से करंट अगर बाहर आएगा तो according to according to Fleming's Fleming's left hand rule according to Fleming's left hand rule ठीक है ना? फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल लगाओ। करंट किधर जा रहा है? बाहर। मैग्नेटिक फील्ड कैसा है? इधर। तो डिफ्लेक्शन कैसा होगा? ऊपर की तरफ। तो hand left hand rule upward force upward force acts on it acts on it उसके ऊपर एक अपवर्ड फोर्स एक्ट होगा। उसके ऊपर एक अपवर्ड फोर्स एक्ट होगा। ठीक है ना? Insta ID Insta ID educator Bhushan Ujjainkar तुम कनेक्ट कर सकते हो। ठीक है ना? एजुकेटर भूषण उज्जैनकर के है, तुम उसको कनेक्ट कर सकते हो इंस्टा पे। ओके तुमको कुछ पूछना अगर होगा तो। Current comes out from side C D according to the Fleming left hand rule upward force acts on it okay और वैसे पीडब्ल्यू का भी है बहुत सारे चैनल उसको भी तुम uh, जा करके देख सकते हो क्योंकि जो लेटेस्ट न्यूज आते हैं तो उसके ऊपर भी आते हैं वो। ओके तो ये दूसरा पॉइंट हो गया। बाकी तो कुछ नहीं रोटेट करेगा। तो आप लिख सकते हो कि ये पॉइंट नंबर टू हो गया था अपना। ये हो गया अपना पॉइंट नंबर टू और पॉइंट नंबर थ्री क्या होगा? Coil rotates in coil rotate rotates in anti clockwise sense कैसा घूमेगा? एंटी क्लॉकवाइज सेंस में घूमेगा। In anti clockwise sense anti clockwise sense anti clockwise sense में घूमेगा ही। राइट हाँ। यस हाँ भाग्यश्री सही बात है आपका ठीक है ना? सही बात है। कांटेक्ट में है कनेक्टेड नहीं है। ये हमने बहुत बार इसमें बताया था। आ, शायद मैंने गलत लिखा था लेकिन आप उसको करेक्ट कर सकते हो। इतना आपको है उतना नॉलेज है आपको। यस यस भाग्यश्री का सही है। Connected in contact not connected yes तो आप उसको कर सकते हैं ना उतना तो आप चेक कर सकते हो उसको आप लिख सकते हैं। चलो चलो ठीक है कोई बात नहीं। चलो भाग्यश्री बहुत बढ़िया। इतना हो गया? बाकी देखो सब कुछ हो गया अभी प्रिंसिपल भी हो गया कंस्ट्रक्शन भी हो गया वर्किंग भी हो गया सब कुछ हो गया इसका इलेक्ट्रिक मोटर का। ठीक है ना? इसको हम हटा देते हैं फिर यहाँ पे इसको हटा देते हैं। ये हो गया अपना इलेक्ट्रिक मोटर का। चलो अब जनरेटर की बात हो रही है जनरेटर देखो। प्रिंसिपल क्या है जनरेटर का? प्रिंसिपल का जनरेटर देखो।
हाँ हाँ ठीक, कोई बात नहीं, ठीक है ना। जनरेटर का प्रिंसिपल क्या है? Electromagnetic induction, electromagnetic induction. Sir you told that to us in one of your class. Yes yes, कोई बात नहीं। चलो प्रिंसिपल क्या बोलता है इसका? जो फैराडे का इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन है वही, वही इसका प्रिंसिपल है कि when you place a conductor in a variable magnetic field, current produce in it. Okay, तो आप इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, इसका प्रिंसिपल है ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन ऐसा है। When you place a conductor, पूरा लिख के देता हूं, when you place a conductor, when you place a conductor, a conductor, when you place a conductor in a variable, in a variable magnetic field, in a variable magnetic field, variable magnetic field, EMF, electromotive force, produces in it, produces in it, produces in it. चलो ये इसका प्रिंसिपल है, ठीक है ना। चलो इसका प्रिंसिपल हो गया। अगला पार्ट देखते हैं, अगला पार्ट देखते हैं। चलो ये हो गया था। आ, चलो उसके बाद में कंस्ट्रक्शन एक और कॉपी कर लेते हैं ताकि एक जगह पे लिखेंगे कंस्ट्रक्शन, एक जगह पे लिखेंगे वर्किंग। चलो कॉपी कर लो इसको। चलो हाँ कंस्ट्रक्शन करो, यहाँ पे कंस्ट्रक्शन, कंस्ट्रक्शन करो। थोड़ा सा डिफिकल्ट, थोड़ा सा यहाँ पे आपको बोरिंग लग सकता है, लेकिन ये लिखना पड़ेगा थोड़ा सा। यहाँ पे इसको पॉइंट्स है तो ये थोड़ा सा आपको मैटर लिखना तो पड़ेगा ही। हाँ चलो थोड़ा सा लिखो कि क्या है कंस्ट्रक्शन में, कि coil is place in, coil is placed, coil is placed है ना, इंसुलेटेड कॉपर कॉइल है वो, insulated copper coil is placed in magnetic field, magnetic field, magnetic field, magnetic field such that, such that side, side AB and CD are perpendicular, are perpendicular, are perpendicular to the direction of magnetic field, direction of magnetic field, direction of magnetic field, direction of magnetic field. ऐसी बात है। दूसरा पॉइंट कैसा है, Direction of magnetic field. दूसरा पॉइंट क्या है, coil, coil is connected, अब यहाँ पे कनेक्टेड आएगा, coil is connected, sorry connected, yes yes, coil is connected, coil is connected, coil is connected to the complete ring, to the complete ring, complete rings called, क्या बोला जाता है इनको, स्लिप रिंग्स, क्या बोला जाता है, स्लिप रिंग्स बोला जाता है, स्लिप रिंग्स। स्लिप, स्लिप रिंग कौन से है, R one and R two, R one and R two को जोड़े हुए है पूरा। प्रशांत लिख रहा है भाई, such that side A B C D are perpendicular direction of magnetic field, और जो है coil is connected to the complete rings called slip rings R one and R two, and then R one and R two are in contact with the brushes B one and B two, है ना, समझ में आया, कॉन्टैक्ट बोला अभी मैंने। हाँ एग्जाम में ये आता है, ये बहुत सबसे मतलब physics में सबसे डिफिकल्ट अगर कोई चीज़ है तो ये electric motor and electric generator, ये मैं हर साल बहुत बार पढ़ाता हूँ इसको। सर मैंने जाना क्या, सर आंसर लर्न करना है, लर्न, लर्न है ना इसको, अब लर्न काय को करना पड़ता है, देखो ये डायग्राम आपके सामने है, इसको देख के लिखना है ना, लर्न करना कुछ काम ही नहीं है, लर्न करना कुछ काम ही नहीं, इसको देख के लिखो ना, है कि नहीं। एग्जाम में आता है, एग्जाम में आता है, एग्जाम में आता है, है, मतलब कभी कंस्ट्रक्शन आएगा, कभी प्रिंसिपल आएगा, कभी उसका ये आएगा, कभी कंस्ट्रक्शन आएगा, कभी वर्किंग आएगा, कभी प्रिंसिपल आएगा, तो डिपेंड करता है कि किस, कितने मार्क का क्वेश्चन है। अगला बार देखो, ये हो गया, अगला बार अगला क्वेश्चन देखो, अगला पॉइंट देखो इसके अंदर का कि R one R two and R one and R two are connected to the, are connected to, are connected, R one R two are connected to the rings, connected to the brushes, brushes B one and B two, B one and B two, B one and B two को जुड़ा हुआ है, ठीक है ना। कनेक्टेड, फिर से कनेक्टेड नहीं, are in contact with, are in contact, are in contact with, with the brushes B one and B two, ये भी होता है। ओके चलो आगे बढ़ते हैं, इतना हो गया। अब वर्किंग दे, इसका वर्किंग देखो, अभी कंस्ट्रक्शन हो गया, वर्किंग देखो, वर्किंग कैसे करता है ये।
ठीक है ना। ये टरबाइन होता है एक्चुअली, इसको यहाँ पे टरबाइन होता है, यहाँ पे दिखाया नहीं गया है, यहाँ पे टरबाइन टरबाइन जोड़ा जाता है। ओके, तो यहाँ पे लगेगा फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल लगेगा, Fleming's right hand rule induction के लिए फ्लेमिंग का राइट हैंड रूल लगेगा। तो पॉइंट नंबर वन कैसा है, समझो ए बी, ए बी जो है, ए बी को कहाँ पे करेंगे हम, ए बी जा रहा है, करंट जा रहा है उधर की तरफ, है ना, राइट हैंड, मतलब ये इसका डिफ्लेक्शन अगर ऊपर होगा, ए बी को ऊपर घुमाएँगे ऐसा, इसको नीचे घुमाएँगे, है ना, राइट, इधर करंट अंदर की तरफ, मैग्नेटिक फील्ड इधर, डिफ्लेक्शन ऊपर। ओके, फ्लेमिंग का राइट हैंड रूल, सीडी में से करंट बाहर आएगा। चलो तो लिखो, when, when side, when side A B, when side A B, है ना, करंट अंदर की तरफ, when side A B moves upward, moves upward, when side A B moves upward, हाँ, according to, according to Fleming's, according to Fleming's right hand rule, according to Fleming's right hand rule, according to Fleming's right hand rule, current, current passes inward, ठीक है ना, अंदर की तरफ जाएगा करंट। और इसके अपोजिट दूसरा तुम पॉइंट लिख सकते हो, दूसरा, दूसरा पॉइंट क्या आएगा कि नहीं ये क्लॉकवाइज घूम रहा है, जैसे यहाँ पे जो डायग्राम दी गई है उसके अकॉर्डिंग वो क्लॉक, क्लॉकवाइज घूम रहा है। ओके, अब side A B moves upward according to Fleming right hand rule, current passes inward, current, current है जा रहा है ए टू बी जा रहा है। और सी टू डी अगर आप देखते हो तो वहाँ पे क्या होगा, सी टू डी में अगर आप देखते हो वहाँ पे क्या होगा कि हाँ C D is moving downward, C D अगर मूविंग डाउनवर्ड अगर होता है तो मैग्नेटिक फील्ड उधर है तो ये करंट बाहर की तरफ आएगा, सी डी में से करंट बाहर की तरफ आने वाला है। ओके, इंड्यूस करंट है ना, Fleming right hand rule, yes बच्चों ने बहुत डिटेल में पढ़ा है सब कुछ ऐप के ऊपर। हाँ, जो सी डी, तो इसके अपोजिट तुम लिख सकते हो कि when side C D moves, यहाँ पे अपवर्ड है तो ये डाउनवर्ड आएगा, तुम इसका अपोजिट तुम लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं, यहाँ पे तुमको आ जाएगा वो। ओके, अब ये आ गया तो फिर ठीक है, करंट यहाँ से ए बी से अंदर जा रहा है और सी डी से बाहर आ रहा है। तो पहले केस में क्या होगा, तो देखो सी डी जो है तो सी डी कहाँ पे जुड़ा हुआ है, यहाँ पे, तो यहाँ पे करंट जाएगा ऐसा, और ब्रश बी वन, उसके बाद उसके बाद स्लिप रिंग आर वन, इसके अंदर से करंट अंदर जाएगा, ठीक है ना। अब जब हाफ रोटेशन कंप्लीट होगा तो ये जो डायरेक्शन है वो बदल जाएगी, ठीक है ना। After 180 degree the direction will different, direction will be different because the slip rings are in continuous contact with the coil. जो स्लिप रिंग्स होती है वो कंटिन्यूअस कांटेक्ट में रहती है, ओके, कंटिन्यूस कांटेक्ट में रहती है वो ब्रशेस के, टूटता नहीं है कांटेक्ट, ऐसा होता है, कांटेक्ट टूटता नहीं है, ठीक है ना। तो यही पार्ट पहले 180 डिग्री के लिए और यही पार्ट दूसरे 180 डिग्री के लिए, तो इतना तुम लिख सकते हो। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, अगला हम क्वेश्चन देखते हैं। चलो बताओ, हाँ देखो भाई, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, पोल लगाते हैं आपके लिए, पोल लगाओ, पोल लगाओ, हाँ पोल लगा दिया, बताओ आंसर कौन सा है इसका। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, सबको आंसर बताना है, फटाफट बताओ, फटाफट बताना है सब लोगों को। सोमेश वाघमोड़े, विनीत यादव, सोमेश वाघमोड़े, प्रशांत, देन तेजस, पोल लगा, फटाफट पोल लगा दिया है, आंसर बताओ कौन सा सही है इसके अंदर का। सबको आंसर यहाँ पे बताना है, फटाफट बताओ। सुषमा पवार, देन यस, ये मैं हट जाता हूँ बीच में से, आंसर बताइए फटाफट। मनीष पासवान, सुषमा पवार, श्रेयांश प्रधान, बहुत बढ़िया। हंड्रेड परसेंट सभी क्वेश्चन, सभी लोगों के आंसर जो है राइट आने चाहिए, हंड्रेड परसेंट अपने को चाहिए, सक्सेस रेट हंड्रेड परसेंट। तो इसका जो सही आंसर है वो सी रहेगा। सही आंसर क्या है? सी रहेगा। तो देखो, अरे तुम ऐसा क्यों करते हो भाई, थर्टी थ्री मतलब ए, सी और डी सब थर्टी थ्री परसेंट है, कितना गलत हो गया वो, सक्सेस रेट थर्टी थ्री परसेंट हो गया ना। देखो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का मतलब क्या है कि generation of current in a coil due to relative motion, ठीक है, ऐसा generation of current in a coil due to relative motion between the coil and the magnet, current का तैयार होना ही इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन होता है, ठीक है ना। वेरिएबल मैग्नेटिक फील्ड की वजह से करंट का तैयार होना ही इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन होता है। हाँ तुमने गलत कर दिया वो, अरे यार हमने, मुझे लगता है लीडर बोर्ड, हाँ लीडर बोर्ड देखो, सबसे पहले मयूर उकरडे ने आंसर दिया है इस बार, मयूर उकरडे, देन भाग्यश्री जगताप, शैलेश शेंडे, वैशाली। चलो अगला, शायद अगला भी क्वेश्चन लेंगे हम, तो इसका सही आंसर रहेगा सी। ये थोड़ा सा गलत, ये सी जो है वो सही answer, generation of electric current in a coil due to relative motion between the coil and the magnet, ये आएगा इसका। फर्स्ट UNIT TEST खत्म भी हो गई, हाँ अब कुछ, कुछ लोगों की बाकी है, कुछ लोगों की हो चुकी है, तो कोई बात नहीं, रिवीजन तो अपने करनी है, वैसे रिवीजन करना कोई गलत बात है क्या? नहीं। चलो अगला क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है देखो, फटाफट बताओ। यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक बताने, यहाँ पे मुझे आंसर सबके दिखने चाहिए। अभी क्या लिया है, explain the difference AC generator and DC generator, is it produces, क्या लिखना है यहाँ जल्दी बताओ। यहाँ पे क्या आएगा, फिल इन द ब्लैंक में बताओ क्या क्या आएगा।
पूनम शॉ, सबको आंसर बताना है। यहाँ पे क्या आएगा? It produces, यहाँ पे जो नंबर आने वाला है यहाँ पे आंसर बताओ इसका कौन सा है तो। भाग्यश्री, देन तेजस, अरे बाकी लोग किधर गए? मयूर किधर गया है? मयूर उकरडे, मयूर उकरडे बताओ, बाकी लोग को भी बताना है। श्रेयांश प्रधान, अरे यहाँ पे बताओ, यहाँ पे क्या है आंसर? यहाँ पे एसी जनरेटर में क्या आएगा वो बताओ पहले। हाँ क्या आएगा? अल्टरनेट करंट। यहाँ पे क्या आएगा? अल्टरनेट करंट आएगा, सही बात है। यहाँ पे आएगा अल्टरनेट करंट, यहाँ पे आएगा अल्टरनेट करंट। इधर बताओ क्या लिखना है, इसके अपोजिट क्या लिखना है? इट प्रोड्यूसेस, क्या लिखूं यहाँ पे? यहाँ पे क्या लिखूं? इधर बताओ, इधर का इधर मत बताया करो, एक टाइम पे एक ही बताया करो। बाकी लोग को लिखना है बड़ा बड़ा बताओ आंसर उसका क्या है तो। बाकी लोग किधर है, सबको बताना है, फास्ट बताना है क्या है इधर। दूसरे का आंसर क्या आएगा? डीसी, डायरेक्ट करंट आएगा, यहाँ पे आएगा डायरेक्ट करंट। चलो अब ये बताओ, it has two, it has two blank ring type commutator, generator में क्या है? यहाँ पे लिखना है, यहाँ पे तुम बताओ, यहाँ पे थोड़ा सा तुमको दिमाग खर्च करना पड़ेगा। यहाँ पे सेकंड वाले में बताओ और यहाँ पे इट हैज अ सिंगल। पहले ये बताओ तुम, पहले मुझे ये आंसर बताओ क्या लिखना पड़ेगा यहाँ पे बताओ जरा मुझे क्या लिखना पड़ेगा बताओ। It has two blank ring type commutator, बताओ। स्प्लिट रिंग, अरे भाई तेजस, तेजस देखना ऊपर क्या है, जनरेटर है, एसी जनरेटर। गलती करते हो तुम, ऐसी सिंपल क्वेश्चन में गलती करते हो तेजस। मयूर उकरडे भी गलत हो गया। अरे भाई एसी जनरेटर है वो, एसी जनरेटर। भाग्यश्री मैडम की भी गलती हो गई यहाँ पे। Bhavesh Shinde not split, not split उसके लिए वर्ड है, उसके लिए वर्ड है। अब देखो सब गलत आंसर बता रहे, क्योंकि तुमने जो पहले चालू था तब तुम्हारा ध्यान नहीं था, गलत आंसर बताते हो, सिंपल क्वेश्चन को गलत करते हो, डिफिकल्ट क्वेश्चन का आंसर देते हो। हे भगवान, नॉट स्प्लिट, इसके लिए नाम है स्प्लिश, उसका नाम है ना, नाम कुछ है उसका। It has a blank two ring type structure. Ring कैसी है, स्प्लिट है क्या वहां पे? श्रेयांश प्रधान स्लिप, अरे स्प्लिट नहीं है उधर। मयूर उकरडे, भाग्यश्री का भी गलत हो गया, श्रेयांश का भी गलत हो गया, भावेश शिंदे का भी गलत हो गया। यहाँ पे लिखो, लिखो यहाँ पे, है ना, सिंपल क्वेश्चन में गलती करते हो, थोड़ा सा अलग क्वेश्चन आ गया तो अपने को जमता नहीं वो। देखो it has two complete ring लिखो, या फिर स्लिप रिंग लिखो ना, स्लिप रिंग, स्लिप रिंग आएगा वहां पे, है सब लोग स्प्लिट रिंग है, कैसा होगा तुम्हारा, है ना। सिंपल क्वेश्चन में अगर कोई पूछेगा तो आप बोलोगे सर किससे पढ़ा तुमने, अब आप मेरा नाम बताओगे, हाँ भूषण सर ने पढ़ा है हमको। अरे स्लिप रिंग आएगा वहां पे, सबको समझ में आया?
सबको समझ में आया कि नहीं? हैंड रेस करके बताओ मुझे, स्लिप रिंग आएगा उधर। सब लोग स्लिप रिंग टाइप करो फटाफट, सब लोग स्लिप रिंग टाइप करो उधर। इधर सिंपल वाले में गलती कर, तेजस, तेजस के मम्मी से बात करनी पड़ेंगी आज मुझे क्लास होने के बाद। सब लोगों को टाइप करना है वहां पे, स्लिप रिंग टाइप करो। भाग्यश्री की तरह, भाग्यश्री, प्रशांत, मयूर, अपना श्रेयांश, सब लोग वहां पे टाइप करो, स्लिप रिंग वहां पे टाइप करो, वहां पे एग्जाम में गलती करोगे। यहाँ पे स्लिप रिंग रखो, हाँ, सबको लिखना है, सबको लिखना है उधर, उसके बाद आगे बढ़ूंगा नहीं मैं। तो स्लिप रिंग लिखना है या फिर कंप्लीट रिंग लिखना है वहां पे एसी जनरेटर में। हाँ ऐसे करो तुम, फिर आउट ऑफ मार्क्स मिलने हैं वहां पे तुमको 95 मिलेंगे, क्योंकि तुम्हारी जो तुम्हारा डिजायर है वो 95 का है। 95 को सोच के जाओगे तो 90 मिलेंगे, 90 को सोच के जाओगे तो 85 मिलने वाले हैं, ठीक है ना। तो डिजायर को, बर्निंग डिजायर को वैसे ही जलाते रहो तुम, थोड़ा सा उसको हवा देते रहो, है ना। तो इंथुजियाज्म खत्म नहीं होना चाहिए। इधर स्लिप रिंग आएगा, अब देखो it has a single, बोलो कम्यूटेटर, उसी को कम्यूटेटर बोला जाता है, वो जो रिंग्स होते हैं उसी को कम्यूटेटर बोला जाता है। यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे स्लिप आएगा, तो यहाँ पे क्या आएगा बताओ, क्या आएगा, इधर क्या आएगा, ये छोड़ दो, यहाँ पे बताओ, यहाँ पे स्लिप कम्यूटेटर है और यहाँ पे कौन सा आएगा अभी, डीसी जनरेटर है, तो इसमें बताओ अभी। हाँ अब प्रशांत का स्पेलिंग भी गलत हो गया, स्प्लिट का, प्रशांत का स्प्लिट भी, स्पेलिंग भी ये मतलब ये भी तुम गलती कर सकते हो, है ना, मतलब तुम्हारा आंसर सही है और वहां पे लिखते टाइम पे स्पेलिंग गलत हो गया तुम्हारा। अरे भाई किधर है वो, स्पे, स्पेलिंग मिस्टेक होनी नहीं चाहिए ना, सिंपल सी बात है, स्प्लिट रिंग आना चाहिए इधर अभी। हाँ आप कैसा आ गया बराबर, अब आ गया बराबर तुमको, है ना। तुमको जब तक तुमको कोई डांटता नहीं तब तक तुम सही आंसर बताओगे नहीं, ऐसी तुम्हारी बात है। हाँ देखो अगला क्वेश्चन, बहुत टाइम लगा दिया तुमने इसमें। हाँ पोल, पोल लगाना है ना, हाँ बताओ, which device is used to produce electricity, describe with a neat diagram. Pole लगाऊ, ये लग गया पोल भाई तुम्हारा, पोल बताओ, आंसर बताओ अभी। हंड्रेड परसेंट सही आंसर आना चाहिए, सबका आंसर सही आना चाहिए इधर अभी इसमें। हाँ नहीं तो उसमें thirty three, thirty three, thirty three, मतलब तीन, मतलब तीन ए बी सी, सी का भी, ए का भी थर्टी थ्री, बी का भी थर्टी थ्री और इसका भी थर्टी थ्री, सबका थ्री आता है। हाँ टाइप किया करो बड़ा है ना, बहुत टाइम लगाते हो उतने टाइम में ना जेडब्ल्यू का क्वेश्चन निकल जाएगा तुम्हारे हाथ से, जेडब्ल्यू इतना टाइम लगाओगे तो, बहुत टाइम लगाते हो, सोचते बहुत ज्यादा हो, है ना। और, और कुछ ऐसे भी है अपने पास में महारथी, फास्ट टाइप करेंगे गलत कर देंगे टाइप उसमें। हाँ तो device use to produce electricity कौन सा आएगा, electric motor, galvanometer, generator, volt meter, तो इसका आंसर आएगा सी। देखते हैं हंड्रेड परसेंट आना चाहिए। अरे अब अरे मोटर में हम करंट देते हैं बाहर से भाई, हम इलेक्ट्रिक मोटर में हम बाहर से करंट देते हैं, जनरेटर में हम करंट तैयार करते हैं। क्या बोला है? Device use to produce electricity. ये कैसे आएगा? देखो कितना है, sixty six point, sixteen point sixty seven, सत्रह परसेंट बच्चों ने गलत आंसर दिया है, बाकी लोगों ने 83% लोगों ने सही आंसर दिया। ये कभी 100 जाएगा ही नहीं मुझे लगता है तुम्हारे क्लास में, ठीक है ना। किधर है सुजल? हाँ, प्रशांत और विनीत सेठ। प्रशांत, प्रशांत के मम्मी से बात करनी पड़ेगी क्लास होने के बाद। मम्मी को बोलो क्लास होने के बाद में सर ने बुलाया है, ऑनलाइन आ जाओ, बुलाओ उनको। तुम्हारी बताता हूं मैं हरकत है इधर। हाँ, सुषमा पवार, तेजस, सुजल, भाग्यश्री, श्रेयांश प्रधान, मयूर उकरडे, सोमनाथ वाघमोडे, इंस्पायर इंडीड, भावेश शिंदे, मनीष पासवान। बहुत बढ़िया, आज कुछ बच्चे एकदम फायर पे एकदम खतरनाक आंसर दे रहे हैं। इसका सही आंसर आएगा इलेक्ट्रिक जनरेटर ही आएगा डीसी। डीसी हो या एसी हो तो करंट तो तैयार करेगा ना वो। अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन क्या है? How does the short circuit form, what is its effect. Short circuit कैसे तैयार होता है, ठीक है ना। एक लाइव वायर होती है, न्यूट्रल वायर होती है, एक अर्थिंग की वायर होती है। लाइव न्यूट्रल अर्थिंग। अब कभी-कभी क्या हो जाता है कि लाइव और जो न्यूट्रल होती है उसके ऊपर का कोटिंग निकल जाता है, तो जो दो वायर है कांटेक्ट में आ जाते हैं, लाइव और न्यूट्रल, और एक शॉर्टकट पाथ तैयार हो जाता है करंट के फ्लो के लिए। अब शॉर्टकट पाथ तैयार हो गया तो करंट का फ्लो बढ़ जाता है, मतलब करंट ज्यादा फ्लो होने लगता है, करंट ज्यादा फ्लो होने लगता है तो हीट बढ़ती है, और हीट की वजह से क्या होता है फिर बाकी सारी डिवाइस जो खराब हो सकता है, उसी को बोला जाता है short circuit. Okay, short circuit occur when neck live and neutral wire touch each other. In such situation the resistance of the circuit becomes very less. Now according to the Ohm's law current is inversely proportional to the resistance. क्या हो गया कि उसमें से बहुत सारा जो पाथ, जैसे ऐसा करंट को देखिए, ऐसी वायर थी और इतना घूम के आना था, अब हुआ क्या कि इसका इंसुलेशन इसका इंसुलेशन निकल गया तो ये डायरेक्ट कांटेक्ट में आ गए, तो करंट इधर से फ्लो होगा ही नहीं, करंट डायरेक्ट इधर से इधर फ्लो होगा, मतलब रेजिस्टेंस कम हो गया ना, और अगर रेजिस्टेंस कम होगा तो करंट बढ़ेगा, करंट अगर बढ़ेगा तो हीट भी बढ़ेगी। स्क्रीनशॉट किसका लेना है? हाँ ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लो, स्क्रीनशॉट ले लो इसका, स्क्रीनशॉट ले लो सब लोग। हाँ बाकी और बताओ, अगर कोई रह गया होगा तो उसका भी स्क्रीनशॉट, वो मोटर का लिया है कि नहीं, मोटर का जनरेटर का वो लिया है कि नहीं तुमने स्क्रीनशॉट? वैसे ऐप पर है अवेलेबल सब कुछ। हो गया स्क्रीनशॉट? चलो हो गया ना, थम बताओ हो गया कि नहीं हो गया क्या भाई? कहां पे छोड़ना है तेरे को? प्रशांत को कहां पे छोड़ना है? छोड़ दो भाई, जहां पे छोड़ना है प्रशांत को। हाँ प्रशांत को छोड़ दो, कहां पे छोड़ना है उसको पूछ लो एक बार, कहां पे छोड़ना है प्रशांत को, वहां पे जाके छोड़ देंगे उसको। <laughs> तो देखो यहाँ पे, हाँ तो क्या हुआ है कि एक शॉर्टकट पाथ मिल गया है लाइव वायर से न्यूट्रल वायर तक जाने का। तो एक एक शॉर्टकट तरीके से करंट फ्लो हो रहा है, राइट, शॉर्टकट तरीके से करंट फ्लो हो रहा है, तो ज्यादा करंट फ्लो होता है रेजिस्टेंस कम होने की वजह से, thus decreases the value of resistance of circuit rises the current the significant amount. As a result the wire becomes hot and sparks, sparks are caused by the Joule's heating effect of current. तो ठीक है ना, करंट के ज्यादा फ्लो होने की वजह से हीटिंग इफेक्ट तैयार होता है, जूल्स इफेक्ट, ठीक है ना। ये हमने पढ़ा है अपना जो एकदम स्टार्टिंग का जो पार्ट था उसमें हमने पढ़ा है कि ये हीटिंग, हीट हमने फॉर्मूला लिखा था कि H is equal to heat produce in a circuit is equal to I square R T, ठीक है ना, जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग, ये हमने डिराइव भी किया है ऐप के ऊपर जब पढ़ाया था उसको। चलो ये हो गया। नेक्स्ट फटाफट बताओ, tungsten metal is use to make solenoid coil, solenoid type coil in an electric bulb because, because it's melting point. बताओ यहाँ पे क्या आएगा, टाइप करो फटाफट, टाइप करो फटाफट। Why bird not die after he sit on wire. अरे हाँ वो बताता हूँ एक मिनट, ये क्वेश्चन बहुत बढ़िया प्रशांत का, ये तुमको यहाँ पे क्या बताओ, यहाँ पे ये बताओ वर्ड क्या लिखना है। बाकी सब लोग सुजल उसके ऊपर इंसुलेटर की कवरिंग होती है, हाँ देखो सुजल का अलग ही चल रहा है भाई कुछ। यहाँ पे बताओ हाई लिखना है, वेरी गुड प्रशांत, हाँ इधर, इधर हाई लिखना है, मेल्टिंग पॉइंट हाई लिखना है उसका, बहुत बढ़िया। यहाँ पे लिखो, यहाँ पे हाई लिखना है, ठीक है ना, वो, वो वाला हाई नहीं, व्हाट्सअप वाला एच आई नहीं है, वो H I ji H. Okay 3400। ये, ये लड़की बहुत पढ़ाई करती है, मेरे को बहुत अच्छा लगता है ये भाग्यश्री जगताप। और एक अपने ऐप के ऊपर बहुत सारे बच्चे बहुत डिफिकल्ट डिफिकल्ट क्वेश्चन पूछते हैं, मजा आता है उनके क्वेश्चन देख करके। हाँ उसके बाद में देखो यहाँ पे हाई आएगा 10, when a high amount of current is pass through it, it becomes red hot and emits light without getting. यहाँ पे बताओ यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे बताओ अभी क्या आएगा, तो माधव मुरुमकार। यहाँ पे बताओ, यहाँ पे इधर क्या आएगा बताओ, क्या आएगा इधर, हाँ सही बात है। बाकी लोग, बाकी लोग मतलब अपना ऐसे ही काम है भाई, है ना, लेट लतीफ काम है अपना, धीरे धीरे चलते रहेंगे। हाँ जम गया तो जम गया, नहीं जम गया तो नहीं जम गया, कोई बात नहीं। हाँ मेल्ट, मेल्ट का स्पेलिंग भी गलत कर दो भाई, विनीत यादव मेल्ट का स्पेलिंग भी गलत कर दो आप, ऐसी जरा सा मतलब सोचते नहीं, ठीक है ना, है ना, इसलिए टीम इंडिया हारती है उधर फिर, है ना, इसलिए टीम इंडिया हार जाती है भाई उधर, है ना, बिना देखी ही बल्ला घुमाते हैं ना, लाइन देखी ना लेंथ देखी, बल्ला घुमा दिया और मेल्ट का स्पेलिंग भी गलत कर दिया वहां पे, एम ए एल टी कर दिया भाई। हाँ विनीत यादव समझ में आ गया आपको? चलो मेल्ट आएगा इधर, मेल्ट आएगा।
विदाउट मेल्टिंग यहाँ पे हाई आएगा, इधर मेल्ट आएगा। टंगस्टन का जो मेल्टिंग पॉइंट है बहुत कैसा होता है, हाई होता है, तो जल्दी वो मेल्ट नहीं होगा, रेड हॉट रहेगा और उसके, उससे लाइट भी ग्लो होने वाली है। हाँ, डायरेक्ट टीम इंडिया। हाँ, प्रशांत का एक क्वेश्चन था कि अगर कोई बर्ड किसी वायर के ऊपर बैठता है तो करंट क्यों नहीं लगता? एक्चुअली होता क्या है, देखो ये एक, एक वायर है, ये एक वायर है। अब होता क्या है कि अगर वो बर्ड की बॉडी का जो अपना ये होता है, त्याला काय म्हणतो आपण, वटवाघूळ, बॅट है ना, बॅट जो असतं ना, बॅट, बॅट तुम्ही पाहिलं असेल तर बॅट असं त्याला असं त्याची एक लेंथ जास्त असते आणि तो जेव्हा त्याला असं चिटकतो तेव्हा असा चिटकतो तो त्याला, राईट। तर काय होतं माहिती आहे का, दोन वायर असतात, दोन वायर त्यामध्ये असतात, एक लाईव्ह आणि न्यूट्रल। तर त्या दोघांच्या जर कॉन्टॅक्टमध्ये आला तो तर त्यामधनं करंट फ्लो होतो। तर तुम्ही पाहिलं असेल बरेचदा जे बॅट असतात त्यांची त्यामध्ये डेथ होते। ओके, हाँ ठीक है, मैमल है वो, लेकिन उड़ सकता है, ठीक है, सॉरी मेरा बायोलॉजी इतना अच्छा नहीं है। तो यहाँ पे आएगा तो ये करंट फ्लो होगा उसके बॉडी के अंदर से, तो उसको करंट लगेगा। लेकिन बर्ड जो होता है, बाकी जो बर्ड है वो कैसा रहते हैं, यहाँ पे ही है ना, यहीं पे ऐसा, यहीं पे ऐसा बैठते हैं वो बर्ड, तो यहाँ पे बैठ रहे हैं, यहाँ पे बैठ रहे हो, तो होता क्या है कि ये इसके कांटेक्ट में नहीं आया ना, तो इसलिए करंट का फ्लो नहीं होगा। दो वायर के बीच में अगर आएगा ना और उसके बॉडी से करंट पास होगा, फिर ऐसा होता है वो। प्रशांत समझ में आया तेरे को? प्रशांत आपको समझ में आया? प्रशांत सर मैं क्या बोल रहा, Prashant sir, hello Prashant sir, अरे बताओ, यस नो थम कुछ बताओ, अरे बताओ जल्दी, फिर आगे बढ़ते हैं ना तो मैं आगे नहीं बढ़ूँगा। थम बताओ जरा सा, बाकी लोग थोड़ा सा इंतुजियाज्म खत्म हो गया, बैठे बैठे ही तुम खत, यार तुम्हारा कैसा होगा मेरे को समझ में नहीं आता, बैठे बैठे थक जाते हो तुम, है ना। हम देखो भाई इतने देर से अभी खड़े हैं। अब कैसा है, अपने घर में लाइव वायर जो होता है ना उसके अंदर ही करंट होता है। अपने घर में जो लाइव वायर होता है उसके अंदर ही करंट होता है। अगर आप देखो, अब कैसा हो गया, यहाँ पे फ्लोर है तो आपने वायर को हाथ लगाया लाइव को, तो कैसा हो गया, एक ऊपर हायर पोटेंशियल पे तुम आ गए। प्रशांत सुनो, ये वायर है तो उसको आपने हाथ लगाया और जमीन को, है ना, बेयर फुट अगर आप हो, है ना, सॉरी बेयर अगर फुट आप हो तो आपने हाथ लगाया तो एकदम से आपकी बॉडी के अंदर से करंट पास हो गया, अर्थिंग हो गया उसका डायरेक्ट, समझ में आ रहा है, अर्थिंग हो गया उसका डायरेक्ट, तो ऐसी एकदम बॉडी के अंदर से करंट, उसको शॉक लगेगा क्योंकि फ्लो मिल गया ना पास होने के लिए, higher potential to lower potential. Earth का कैसा होता है, अर्थ का पोटेंशियल कम है, वहाँ पे वायर का ज्यादा, एकदम से करंट का फ्लो हो गया वहाँ पे, तो करंट लगेगा। तो आप मीडियम बन गए ना, तो आपके जो ब्लड है, ब्लड में प्लाज्मा है, प्लाज्मा में आयंस है, आयंस है तो करंट फ्लो जाए, आपकी बॉडी कंडक्टर है, आपकी बॉडी कंडक्टर है, हाँ है ना। अब जैसे ब्लड 50% उसमें पानी होता है, प्लाज्मा होता है, प्लाज्मा में आयंस होते हैं, तो आयंस के अंदर से करंट फ्लो होता है। तो हमें, हम क्या कर रहे हैं, उसको डायरेक्ट पाथ अवेलेबल करवा के दे रहे हैं, इसलिए हमें करंट लगेगा।
समझ में आ रहा है? अब बर्ड अगर वायर के ऊपर बैठा हुआ है तो बर्ड का मतलब और के साथ में कांटेक्ट नहीं है ना, और तो अगर ये बर्ड अगर यहाँ पे बैठा तो यहाँ पे कोई चीज है क्या दूसरी की जो लोअर पोटेंशियल पे नहीं, तो करंट इसके अंदर से पास होगा नहीं। हाँ <laughs> श्रेयांश प्रधान, प्रशांत, क्या ये, ये, ये इमोजी कहाँ से लाते हो तुम? ये प्रशांत ने डाला वो इमोजी कहाँ से लाते हो? चलो अगला देखते क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखते हैं, इसके भी न्यूमेरिकल्स है फिर बाद में। चलो हो गए न्यूमेरिकल शुरू, एक ही क्वेश्चन है। In electric equipment producing heat such as iron, electric heater, boiler, toaster, etc., and alloy such as nichrome is used. Nichrome है ना, निकेल एंड क्रोमियम को यूज किया जाता है, not pure metals because of the following reason. अब देखो रेजिस्टिविटी ऑफ निक्रोम इज कैसी होती है, रेजिस्टिविटी कैसी होती है लिखो यहाँ पे, बताओ यहाँ पे, यहाँ पे लिखो क्या लिखना है, कंपेयर टू प्योर मेटल, बताओ यहाँ पे क्या लिखो, क्या लिखो मैं यहाँ पे बताओ जरा। हाँ राजा भाऊ जार, हाय बेटा हाय, ओए ठाकुर, निक्रोम वायर रेजिस्टिविटी, रेजिस्टेंस पूछा है उसका, और कहाँ पे यूज किया है, हीटर में यूज किया जा रहा है वो, गलत मत बताओ, ठीक है ना। सिंपल क्वेश्चन में गलती करते हो, पर ये गलती करते हो फिर सॉरी बोलते हो। हाँ है हर्षित माड़ी, अरे कैसा होगा तुम्हारा, इधर हाई आएगा ना बेटा, हाई इधर आएगा, मेल्टिंग हाई रहेगा ना रेजिस्टेंस, तभी तो हीट बढ़ेगी ना, नहीं तो क्या हीट बढ़ेगी कंपेयर टू प्योर मेटल। उसके बाद में blank point of nichrome is high as compare to pure metal, बताओ इधर क्या रहेगा, दूसरा वाला पॉइंट बताओ, जल्दी बताना है, इतना लेट लतीफ काम नहीं चाहिए, फटाफट बताओ इधर क्या आएगा, दूसरा वाला इधर क्या आएगा, पॉइंट नंबर टू में क्या लिखना है बताओ, पॉइंट नंबर टू में क्या लिखना है, मेल्टिंग पॉइंट। हाँ सुजल, सुजल ही है कि अभी बाकी लोग तो एकदम धीरे धीरे टाइप करते हैं, टाइप करना भी नहीं ना, लिखना जान पे आता है, टाइप करना भी जान पे आता है, लिखते नहीं है, टाइप भी नहीं करते, सुनते भी नहीं है ज्यादा, भाग जाते हैं बीच में ही। हाँ तो यहाँ पे आएगा melting point, melting point of nichrome is high as compare to pure metal, nichrome does not get oxidise when heated in air whereas metal does, है ना। जैसे तुम मैग्नीशियम की रिबन को जलाओगे तो ना फुलझड़ी रहती है ना, फुलझड़ी, तो एकदम से ऑक्सीडाइज, उसका मैग्नीशियम का ऑक्साइड बन जाता है एकदम से, और वो फायर निकलती है उसके अंदर से, है ना, शाइनी एकदम फायर निकलती है। तो ऐसा निक्रोम में नहीं होगा कि एकदम से ऑक्सीडाइज हो जाए, ऑक्सीडाइज हो गया बहुत इजीली, ऐसा नहीं होता उसमें निक्रोम के अंदर, ऐसी बात होती है। चलो ये हो गया, अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो ये पॉइंट, ये क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में, तीन पॉइंट आने चाहिए, नहीं तो लिखेंगे नहीं उसके अंदर। हाँ ये लिखने हैं, तीनों पॉइंट आने चाहिए, समझ में आया तेजस तेरे को? तेजस थर्ड में कोई ब्लैंक नहीं है, ये दोनों में ब्लैंक था, ठीक है। पोल लेना है, अब देखते भाई पोल है कि नहीं अवेलेबल इधर अभी, ये कौन सा क्वेश्चन है इधर? हाँ अभी कितने क्वेश्चन है, एक दो, चलो दो क्वेश्चन ले लेते हैं उसके बाद में। देखो, heat energy is being produce in a resistance in a circuit at the rate of 100 watt. 100 watt की रेट से एनर्जी क्या हो रही है, तैयार हो रही है। The current of 3 ampere is flowing in the circuit. Current कितना है, हाँ पावर कितनी है, देखो पावर कितनी है बेटा, पावर है 100 वैट। लिखो फटाफट, गिवन लिखना है इधर, गिवन लिखते ही धड़ाधड़ धड़ाधड़ टाइप करना है इसको। पावर का है, क्या है, पावर किती आहे बेटा, शंभर, हंड्रेड वॅट आहे पावर, राईट। आणि नंतर करंट किती आहे, करंट लिहा इथे, करंट किती आहे आपला, 3 एम्पियर हा आपला करंट आहे। Is flowing through the circuit, what must be the value of the resistance. रेजिस्टन्सची value तुम्हाला सांगायची आहे, रेजिस्टन्सची व्हॅल्यू तुम्हाला सांगायची आहे। ओके, पटापट सांगा आता, वेळ घालवू नका, पटापट सांगायचं आहे। तर आता इथे तुम्हाला मी काय लिहितो, power, power is equal to I V into I. Okay, पॉवरचा फॉर्म्युला काय, व्ही इंटू आई है ना। हाँ क्या लिखना है, P, P is equal to V into I लिखा है ना। चलो आगे देखते हैं, आगे देखो पावर कितनी है, 100, करंट कितना है, करंट कितना है रे ओए शक्तिमान लिखो, वैट वी, और करंट कितना है 3, देयरफॉर वोल्टेज की वैल्यू कितनी आएगी, 100 बाय 3 कितना होगा फिर, तैतीस पॉइंट तैतीस, थर्टी थ्री पॉइंट थर्टी थ्री आएगा उसका। ओके, वोल्टेज आ गया, वोल्टेज आ गया तो रेजिस्टेंस निकालना है, करंट तो है आपके पास में, दूसरा फॉर्मूला यूज करो, दूसरा फॉर्मूला आएगा V is equal to I R आएगा, V is equal to I R, therefore R is equal to V by I, R is equal to V by, तो V कितना है 33.33 है, और करंट की वैल्यू कितनी है, करंट कितना है 3 एम्पियर, कितना आएगा 11.11, R is equal to 11.11 ohm, ये आएगा आपका आंसर। आ गया समझ में सबका आ गया? भावेश शिंदे, ये भावेश ये इसका न्यूमेरिकल में बहुत अच्छा है ये लड़का, न्यूमेरिकल में उसके बाद में कैलकुलेशन में बहुत बढ़िया परफॉर्म करता है भावेश शिंदे, है ना भावेश। उसके बाद में भाग्यश्री का थियरी बहुत अच्छा है, भाग्यश्री का थियरी भी बहुत अच्छा है। बाकी तेजस, तेजस को थोड़ा सा, तेजस बहुत अच्छा कर सकता है, ठीक है ना, वो ऋषभ पंत के जैसा काम नहीं चाहिए अपने को। तेजस किधर है, तेजस, वैशाली इंगड़े, ठीक है ना, तेजस वैशाली इंगड़े। उसके बाद में ये तुम्हारा ऋषभ पंत की तरह, ऋषभ पंत की तरह काम मत करो, टीम में रहना है तो परफॉर्म करो तुम अच्छा, समझ में आ रहा तुमको। तेजस किधर है, ठीक है ना, अंदर बाहर, टीम के अंदर टीम के बाहर, टीम के अंदर टीम के बाहर, ऐसा नहीं चाहिए अपने को। अपना एक ऐसा एकदम परफेक्ट। भावेश तू याच्यामध्ये आहे का, ॲप, ॲपवर आहे का रे तू? सोमनाथ वाघमोडे, हा सोमनाथ वाघमोडे पण चांगला आहे, पण ते कसं परफॉर्मन्स एकसारखा परफॉर्म पाहिजे, ठीक है ना। कंटिन्यू। तेजस भाई तेरे को समझ में आया मैंने क्या बोला तो?
भावेश शिंदे, भावेश ऐप पर नहीं है ना? क्यों भाई ऐप पे क्यों नहीं हो तुम, है ना? ऐसा थोड़ी है कि तुमको बहुत, अरे इतना क्या पीडब्ल्यू में इतना सिंपल से रेट में आपको सब कुछ <laughs> अवेलेबल होता है। ओके ओके, रहो ऐप के ऊपर भी रहो, सब कुछ है ऐप के ऊपर। हाँ ठाकुर जी, ठाकुर जी का अभी अभी शुरुआत हुई है ना, अभी बहुत कुछ बाकी है ठाकुर जी, है ना, बहुत कुछ कर सकते हैं आप। राजा भाऊ, हाँ तो तेजस किधर, तेजस को समझ में आएगा ना, ऋषभ पंत ने बनना है तेरे को, कभी आंसर सही देता कभी गलत देता, और एकदम से मतलब कभी कभी बहुत अच्छा करता कभी भी कुछ करता ही नहीं है, ऐसा नहीं चाहिए, एकदम से परफॉर्मेंस अच्छा रखो। किधर है भाई सुजल? हाँ सुजल, सुजल है एकदम गौतम गंभीर है ना, हर बार पचास रन, हर बार पचास रन। <laughs> सुषमा पवार, सुषमा पवार सही बात है, सुषमा पवार हमेशा अभी आया करो, ठीक है ना, जो भी हमारी सीरीज रहेगी उसके ऊपर कमेंट किया करो। मैं देखो तुम्हारा जो प्रॉब्लम है सुषमा पवार, प्रशांत और <laughs> वो तेजस को मैंने बहुत अच्छा नहीं बोला, तेजस को मैंने बोला ऋषभ पंत है वो, ऐसा बोला मैंने उसको, ऋषभ पंत बोला मैंने उसको, ठीक है ना। तुम ऐसा टेंशन मत लो कि तुम्हारा नाम ले लिया, उसको बहुत अच्छा भी नहीं बोला है, उसको ऋषभ पंत बोला है, टीम में आता जाता रहता है वो, ऐसी बात है। सुषमा पवार, उसके बाद में सुजल, सुजल भाई बहुत, आ, सुजल को बहुत बुरा लगा शायद, सुजल को टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। <laughs> एक पुष्पा क्वेश्चन लो, है ना, पुष्पा क्वेश्चन, ये कौन सा क्वेश्चन होता है भाई? सुजल टेंशन लेना है, सुजल ने तो रो देगा घर पे कि सर ने मेरा नाम नहीं लिया। श्रेयस प्रधान, अरे हाँ भाई सब ठीक है ना, मेरे सब जो स्टूडेंट है बहुत अच्छे हैं, ठीक है ना। जो और मैं अभी देखो नेक्स्ट जो स्ट्रेटेजी आएगी तो आ, देखो श्रेया <laughs> श्रेयांश, श्रेयांश प्रधान, उसके बाद में सुषमा पवार, आ, और कौन कौन है, तेज, ये आ, सुषमा पवार, उसके बाद में तुम कमेंट करना बंद मत करो, ठीक है, मुझे नाम नहीं दिख रहे, फिर कमेंट भी करते रहो थोड़ा सा, हमें नहीं बुरा लगा सुजल। हाँ तो नेक्स्ट भाई स्ट्रेटेजी, ठीक है ना। और मैं अब तुम एक काम करता हूं, मैं देखो तुम क्या करो, तुम कमेंट करो जो भी तुमको एक कंटेंट चाहिए स्ट्रेटेजी का, जो तुमको कोई फॉर्मूला चाहिए, जो तुमको एक क्वेश्चन चाहिए नहीं आ रहा है, तो मैं डायरेक्ट यूट्यूब के ऊपर उसके ऊपर क्वेश्चन का आंसर तुमको दूंगा स्ट्रेटेजी बना के। वैशाली मैम, वैशाली इंगळे, तुझं नाम आदित्य है, ओके ठीक है। प्रशांत, प्रशांत हाँ, तो तुम क्या करो, <laughs> कोई किसी को ये टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, तुम जो भी तुमको चीज नहीं आ रही मेरे को बताओ, क्योंकि मुझे कोई सब्जेक्ट बताओ ताकि मैं आपके क्वेश्चन का आंसर दे सकूं। तो आप सब लोग आपका इंडिविजुअल नाम लेकर के मैं आपकी जो अभी आपने क्वेश्चन पूछा है उसके ऊपर स्ट्रेटेजी बना के दूंगा आपको, ठीक है। लेकिन मैं नाम सही लिखो, नहीं तो कैसा कि तुम लिखोगे भाई के नाम के आईडी से ज्वाइन हो करके कमेंट करोगे तो मुझे पता नहीं चलेगा कि किसने बोला हुआ है, ठीक है ना।
ओके सोमनाथ वाघमोडे आपका नाम वर्षल है, ठीक है। तर तुम्ही काय करा, तुम्ही या हा जो एक व्हिडिओ आता अपलोड होईल त्यामध्ये तुम्ही कमेंट करा तुम्हाला कोणतं पाहिजे, तर तुम्हाला काय पाहिजे ते तुम्ही कमेंट करा। तुम्हाला Prashant just kidding for taking, अरे नहीं ऐसा नहीं, तो तुम है ना तुम्हारा जेन्युइन प्रॉब्लम है स्कूल में आने वाला physics का जो भी है प्रॉब्लम, तुम मुझे मेरे को बताओ कमेंट करके, मैं उसके ऊपर वीडियो बनाऊंगा आपके लिए स्पेशल, आपका नाम लेके वहां पे वीडियो बनाऊंगा आपका, ठीक है। जो भी आपका कंटेंट जो आपको चाहिए कि आपको ये नहीं आ रहा, फॉर्मूला बनाओ सर, ओके ठीक है, फॉर्मूला के ऊपर एक वीडियो मैं लाने वाला हूँ। मुझे, अ, समझे मैं नहीं आया सर, प्लीज रिपीट ले लो ना। किसका क्या रिपीट लेना है इसका, ये क्वेश्चन का देखो सिंपल सी बात है, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे अपने को पावर दी गई है, सर्किट में कितनी पावर तैयार हो रही है अपने दी गई है, और करंट भी अपने को दिया गया है, और क्या पूछा गया है आपको, रेजिस्टेंस पूछा गया है। अब रेजिस्टेंस निकालना है। अब देखो हाँ बेटा राजा भाऊ जार आपका देखा जो भी आपका नाम है, तर आपण काय घेतलं, V is equal to I R घेतलं। आता आपल्याला माहिती आहे की रेजिस्टन्स काढायचं असेल तर व्ही पण पाहिजे आय पण पाहिजे। तर आपल्याकडे कसं आय होता पण व्ही नव्हता, मग आपण व्ही काढायचं होतं आपल्याला, मग आपण काय केलं पॉवर घेतलं हंड्रेड आणि करंट घेतला आपण थ्री एम्पियर, रेजिस्टन्स आपल्याला काढायचा आहे। मग आपण काय केलं पॉवरचा फॉर्म्युला यूज केला, power is equal to V into I. मग याच्यावरून आपण पहिले व्होल्टेज काढून घेतलं, मग या व्होल्टेजची व्हॅल्यू आपण यामध्ये ठेवून दिली, या व्होल्टेजची व्हॅल्यू आपण यामध्ये ठेवली, मग आपल्याला काय मिळालं आर मिळाला, कारण की आपल्याकडे व्ही पण होता आपल्याकडे आय पण होता, दोन्ही व्हॅल्यू आपल्याकडे होत्या, मग आपल्याला मिळालं R. Srushti from Yashasvi batch, okay Srushti, okay very good very good. सृष्टीचा कोणता क्वेश्चन दिसला नाही मला, ऐसे म्हणजे मी जेव्हा डाऊट सॉल्व्ह केले त्यामध्ये सृष्टीचा कोणता क्वेश्चन दिसला नाही। हाँ, you need content then tell how we prepare for NEET exam from ten. Okay ठीक है भाई प्रशांत, आपके लिए मैं नीट के ऊपर वीडियो कल ही बना दूंगा और शायद दो तीन दिन में वो अपलोड हो जाएगा ऐप के ऊपर, राइट। प्रशांत, प्र-, प्रशांत बेटा आपका पूरा नाम बता दो, क्योंकि मैं आपका नाम लेकर के वहां पे आपके लिए वीडियो बना आपको अपलोड कर दूंगा, जो आपकी स्पेशल डिमांड पे कि दसवीं का बच्चा टेंथ का प्रे-, नीट का प्रिपरेशन कैसे कर सकता है, तो उसके ऊपर मैं वीडियो बनाऊंगा आपके नाम के साथ में, वहां पे कंटेंट आपको बता के दूंगा मैं। से लेक्चर पाहत असतो भावेश शिंदे। तो भावेश तुला कसा वाटला मग जे कंटेंट आहे युट्यूबवर तुला चांगला वाटला कसा वाटला? हा, अ, वैशाली, पण वैशाली तर काहीतरी वेगळं नाव आहे। अरे अभी तो समझा है भाई, ऐसा क्यों करता है। एक लास्ट क्वेश्चन आपके सामने। हाँ, two tungsten bulbs of weight, uh, wattage hundred watt and sixty watt. दो यहाँ पे बल्ब है, एक हंड्रेड वैट का है, सिक्सटी वैट का है। Power work on volt two twenty volt, potential difference, if they are connected in parallel how much current will flow in the main conductor. तो देखो डायग्राम निकालो, ऐसी डायग्राम निकालनी है, पैरेलल कनेक्टेड है। तो यहाँ पे एक बल्ब है, यहाँ पे एक बल्ब लगा हुआ है, उसके बाद में यहाँ पे एक बल्ब लगा हुआ है, अब देखो यहाँ पे करंट आया, यहाँ पे डिवाइड हुआ, तो यहाँ पे I one हो गया, यहाँ पे आई टू हो गया और यहाँ पे आई था वो, तो इधर से करंट गया और इधर से करंट गया और बाद में I one और आई टू कंबाइन होकर के फिर से आई बन गया। ओके, फिर से आई बन गया वो, दिख रहा है ना, दिख रहा है, इतना बन गया। अब तुमको पता है कि पैरेलल कनेक्शन में जो वोल्टेज होता है वो कैसा रहता है, सेम रहता है, वर्क डन जो होता है वो सेम होता है पैरेलल में, तो V की वैल्यू सेम होगी। ओके, V की वैल्यू क्या होगी, सेम। तो पावर, तो पावर कितनी, 220 वोल्ट, तो दोनों को वही अप्लाई होने वाला है, 220 वोल्ट। तो पावर जो है, तो पावर कितनी है, पावर है 100 वैट, तो वोल्टेज कितना है, 220 वोल्ट। तो क्या निकालना है, करंट निकालना है। तो आपको फॉर्मूला पता है, फॉर्मूला क्या है आपका, तो power is equal to V into I, therefore I की वैल्यू कितनी है, पावर अपॉन वोल्टेज। तो पावर कितनी है, 100, वोल्टेज कितना है, 220। ओके, ये हो गया पहला वाला करंट, ये I one की वैल्यू हो गई 220। समझो ये जो है वो 100 का था, इसके अंदर से करंट जो पास होगा वो कितना होगा, 100 बाय 220, है ना, आ, है ना, वन टेन बाय ट्वेंटी टू बोलो, टेन बाय ट्वेंटी टू बोलो, कोई बात नहीं। दूसरा वाला देखो, तो आई टू की वैल्यू निकालनी है, तो आई टू की वैल्यू क्या रहेगी, आई टू की, आई टू की वैल्यू क्या रहेगी, आई टू की वैल्यू रहेगी power upon, P two upon voltage. तो पी टू कितना है बेटा, सिक्सटी, सिक्सटी बाय टू ट्वेंटी, ऐसा सिक्सटी बाय टू ट्वेंटी ऐसा आएगा। ऐसे दो चीजें आने वाली, ये हंड्रेड बाय टू ट्वेंटी, ये सिक्सटी बाय टू ट्वेंटी, ये आई टू आ गया। अब दोनों का एडिशन करो तो आपको आई मिलेगा। तो आई की वैल्यू क्या रहेगी, देखो जरा कि आई की वैल्यू रहेगी I one plus I two, ये रहेगा। तो ये देखो यहाँ पे, यहाँ पे रहेगा कि यहाँ पे रहेगा, देखो ten by twenty two plus six by twenty two ऐसा रहेगा। तो यहाँ पे ट्वेंटी टू और यहाँ पे आएगा सोलह, ऐसा। तो इसका जो भी आंसर रहेगा, इसका डिवीजन जो भी आएगा, that will be the answer. यहाँ पे आठ, यहाँ पे ग्यारह, ओके, एट, एट बाय इलेवन। और सिंप्लीफाई इसको कर सकते, कोई बात नहीं। Bhavesh Shinde zero point seven two seven. Bhavesh तुला मला विचारायचं होतं, जे आपलं यूट्यूबवर कंटेंट आहे तर तुला कसा वाटला कंटेंट?
अच्छा है कंटेंट जो भी तुमको, क्योंकि तुम डिमांड कर सकते हो, तुम क्वेश्चन कर सकते हो, तुम पूछ सकते हो कि तुमको और क्या चाहिए। ओके, जो भी न्यूमेरिकल्स वगैरह जो भी आप चाहते हो, तो मैं और मैं चाहता हूँ कि मैं जैसे अभी न्यूमेरिकल स्किप कर सकते हैं क्या? नहीं ना भाई, न्यूमेरिकल्स तो रहेगा तुमको, ऐसा मत करो तुम। टाइम टेबल के बारे में वीडियो बनाओ, अगस्त से पढ़कर 99% लेने हैं, अगस्त से पढ़कर, ठीक है ना। तो अपन टाइम टेबल बनाएंगे अगस्त, ठीक है ना, अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर, तो अपन दिसंबर तक का टाइम टेबल बना के तुमको रिसर्च करके तुमको देता हूँ मैं, कोई बात नहीं। लेकिन ये, ये वीडियो के कमेंट के नीचे डालो तुम, क्योंकि मैं, मेरे को, मैं नाम भूल जाऊंगा फिर तुम्हारा। न्यूमेरिकल्स देखो, मैं न्यूमेरिकल्स भी लेना चाहता हूँ बहुत एडवांस लेवल के तुम्हारे लिए, लेकिन, अ, मैं जब <laughs> पढ़ाता हूँ ऐप के ऊपर तो बच्चे बोर हो जाते हैं उससे। हाँ, choose become ISRO after 10। ISRO में तुमको जाना है तो तुमको कैसा करना पड़ेगा, तुमको कोई भी ग्रेजुएशन लेकर के तुमको देखो सी एस आई आर किंवा गेट की एग्जाम तुमको देनी पड़ेगी, गेट की एग्जाम के तुम दे करके तुम जागे, आगे जा सकते हो। एम एस सी तुमको करना पड़ेगा, या तुम बी, या तुम बी करो या फिर तुम एम एस सी करो, किसी एक सब्जेक्ट में तुमने अगर प्रॉपर ये कर लिया तो एक, अ, जेस्ट की एग्जाम भी होती है साइंटिस्ट बनने के लिए, जेस्ट की एग्जाम होती है, एक C S I R NET होती है, वो भी तुम कर सकते हो, गेट की एग्जाम भी तुम कर सकते हो। ओके, हाँ, वैशाली इंगळे <laughs> नाही, व- असं मी पर्टिक्युलर नाव नाही घेतो आहे, पण काही जण हे होतात टेन्शनमध्ये येतात। ठीक आहे, तुमच्या न्यूमरिकल तुमच्यासाठी मी स्पेशल पूर्ण सिरीज घेऊन येतो न्यूमरिकलची, त्यामुळे तुम्हाला खूप सारे न्यूमरिकल मी शिकवणार। फक्त तुम्ही रिस्पॉन्स जसा दिल, जसा तुम्ही तुमचा जसा रिस्पॉन्स असेल तसा आपण तुम्हाला शिकवणार आहे, ठीक है ना। सर एक इंस्पिरेशनल शायरी बोल लो ना, इंस्पिरेशन यार अभी हो गया था, अभी मैंने बताया था तुमको कि, कि, अ, पर्वत से शिखर, पर्वत के शिखर से समुद्र की लहर तक, पर्वत के शिखर से समुद्र की लहर तक, हर जगह पे हमारे स्टूडेंट की बात होगी, ठीक है ना। जब बिना सोए हमारी सुबह होगी, बिना सोए हमारी सुबह होगी, सुबह होगी तो पर्वत के शिखर से लेकर के समुद्र की लहर तक हमारे स्टूडेंट की बात होगी, ठीक है। <laughs> ओके, हाँ वैशाली इंगड़े, अरे टेंशन मत लो तुम, देखो जो भी तुमको टेंशन है तुम मेरे को बताओ, ये वीडियो के नीचे तुमको जो चाहिए स्ट्रेटेजी मैं आपको, देखो मैं प्रॉमिस करता हूँ आपसे, मैं 10 दिन के अंदर सारे वीडियो बना के अगले, मतलब ये हफ्ते में बना करके अगले हफ्ते में तुम्हारे सारे जो यहाँ पे तुम डाउट बोल रहे हो उसके सारे वीडियो मैं अपलोड करूंगा। मैं आपको ये, ये वर्ड्स देता हूँ, रिसर्च करके मैं आपको अपलोड वीडियो करूंगा, लेकिन जैसा आपको भी रिस्पॉन्स वैसे देना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे इसको खत्म करते हैं। हाँ <laughs> बिना सोए, बिना सोए हमारी सुबह होगी, मतलब रात भर जाग के तुम, मतलब इतना तुम रात को जाके काम कर गए कि सुबह हो गई तुमको पता नहीं चला, ऐसा मैं बोलना चाहता था। <laughs> हाँ बिल्कुल, ऐसा बहुत अच्छा लगता है तुमसे बात करके। मैं तो घर पे भी नहीं जाने वाला, मेरी इच्छा भी नहीं घर पे जाने की आज <laughs> तो लेकिन जाना पड़ेगा, ठीक है ना, खाना खाना पड़ेगा, बाकी सारी चीजें, तो ठीक है। अरे हाँ, वो सबके पेरेंट्स को बुलाओ, सब लोग, सब सबके पेरेंट्स को बुलाओ, सबको बुलाओ, मैं बात करना चाहता हूँ उनसे, सबके पेरेंट्स को बुलाओ, बुलाओ सब लोग आ गए। और आने के बाद मेरे को थंब बताओ, सब सबके पेरेंट्स आने के बाद मेरे को थंब बताओ, सब लोग थंब बताओ, सब लोग, सब लोग, सब लोग जो भी ऑनलाइन है, सब लोग अपने पेरेंट्स को आवाज दो, मेरे को थंब बताओ, आएगी नहीं वो, ऐसा मजाक नहीं करना है। हाँ, सबको बुलाना है उनको, मैं यूट्यूब पे भी लाइव हूँ। <laughs> हाँ सब लोग, तेजस, अरे बाकी लोग किधर है भाई, बाकी लोग तो बताओ ना फटाफट फटाफट। हाँ बाकी लोग दो ही लोग हैं क्या, बाकी लोग किधर गायब हो गए, बाकी लोग बताओ। हाँ कोई हैंड अभी तो बता ही नहीं रहा, दो तीन लोग ही बता रहे है ना, बाकी लोग ब-, जल्दी जल्दी। सुजल, हाँ बाकी लोग फटाफट बताओ, सब लोग अपने पेरेंट्स को बुलाओ, सब लोग फटाफट फटाफट, सबको बुलाना है। आधी लोग गायब, आधी जनता गायब हो गई है ना, मम्मी का नाम लिया, पापा का नाम लिया, बाकी लोग गायब हो जाते हैं, उनको थोड़ा पता चलने दो। तो देखिए सभी जो पेरेंट्स है, अ, यहाँ पे अवेलेबल <laughs> पूर्ण टाइम मम्मी माझ्यासोबत होती, ठीक है। तो ठीक है, तो मैं ये कहना चाहता हूँ आपसे सभी पेरेंट्स को, तुम्हाला मी सर्वांना सांगू इच्छितो, UNIT TEST आलेली आहे 10th बोर्डमध्ये जे मुलं आहेत त्यांच्यासाठी, नाईनची पण येणार आहे। तर UNIT TESTमध्ये सर्व चॅप्टर शिकवून झालेले आहेत। तर माझं एवढंच अपेक्षा आहे की जे 15 मार्क्सचं physics आहे आणि केमिस्ट्री सायन्स वनचा आपली UNIT TEST आता होणार आहे, तर सर्वांना आउट ऑफ मार्क्स मिळाले पाहिजे, कारण की हे जे मार्क्स आहेत तुमचे इंटरनल मार्क्स त्यामधनं काउंट होतात, ठीक आहे ना। मग तुम्हाला जे स्कूलमधनं मार्क्स जातील त्यामुळे तुम्हाला कमी जर मार्क्स मिळाले तुमचा ओव्हरऑल पर्सेंटेज कमी होईल। तर त्यामुळे सर्व पालकांना विनंती आहे त्यांच्याकडे लक्ष द्या, त्यांच्याकडून काम करून घ्या, त्यांच्याकडून अभ्यास करून घ्या आणि त्यांना एक्झाममध्ये आउट ऑफ मार्क्स मिळालेच पाहिजे, हा माझा हट्ट आहे, तुम्ही असे म्हणू शकता। तर सर्वांना मार्क्स चांगले मिळाले पाहिजे आणि नाही जर भेटले है ना, अगर इनको मार्क्स अच्छे नहीं मिले है ना, इनको करेले की सब्जी खिलाओ तुम, इनको शेपू की सब्जी खिलाओ तुम 8 दिन, इनको पता चलना चाहिए कि नहीं भाई <laughs> इनको, इनको पता चलना चाहिए कि अगर पढ़ाई नहीं की तो क्या हो सकता है ना, मम्मी के हाथ में किचन होता है। तो थोड़ा सा पेरेंट्स को ये मेरी रिक्वेस्ट थी, ठीक है। तो इसी के साथ इस, अ, सेशन को हम समाप्त करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आपका, आप हमारे साथ में जुड़े रहे पूरे सेशन में। रिवीजन, <laughs> रिवीजन अभी कुछ, अ, यही रिवीजन पूरा सेशन ही रिवीजन का सेशन था। ओके, होमवर्क क्या है आपको, होमवर्क, अ, न्यूमेरिकल सॉल्व कीजिए, जो भी है, ये जो पूरा जो कंटेंट है थोड़ा स्क्रीनशॉट आपने ले लिया, उसको बार बार रिवाइज कीजिए।
करली की सब्जी, हाँ भाई सुजल तेरे को अगर आउट ऑफ मार्क्स नहीं मिले तो मम्मी को बोलना है, मम्मी को मैंने बोला है कि करली की सब्जी खिलाओ इसको, ठीक है ना। थैंक यू सो मच। ऐसी हम मिलते रहेंगे, ऐसी बात करते रहेंगे। आप मुझे कंटेंट, आप मुझे बताओ कि करना क्या है, इसके ऊपर मैं आपको ये आपका भी बहुत धन्यवाद, thank you, thank you so much. ठीक है बेटा, इसी के साथ इसको समाप्त करते हैं और मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में। बाय बेटा, bye, thank you, thank you so much.